सुनिये श्रीमद भगवद गीता, कृष्ण और अर्जुन का अध्भुत समवाद, संपूर्ण अठारा अथ्याई, हरिश भिमानी, कृष्ण भुटानी, विश्नु शर्मा, और अर्विन महरा की मधुर आवाजों में, श्रीमद भगवद गीता, विश्व का सबसे उच्च हर समस्या का बस एक समाधान रह रहकर अपने वीरोचित समवेत उद्गोश के निनाज से गगन मंडल को कमपित कर रहे थे। परीक्षा की उस भड़ी में, अर्जुन के मन में युद्ध की विरक्ति से भरे, नजाने कौन से भाव उद्पन्न हुए, कि उन्होंने श्री कृष्ण के समक्ष, शमा याचना करते हुए, ये कहकर आत्म समर्पन कर दिया, कि वे अपने ही स्वजनों, बंदु-बांधों से युद्ध करने में असमर्थ हैं, बलप्रधान क्षात्र धर्म से अर्जुन सीधे कारपण्य भाव कायरता दोश में पहुँच गये थे, उनका क्षात्र भाव लुप्त हो गया था, असमंजस के उन पलों में अर्जुन को सूझ ही नहीं रहा था, कि वो युद्ध करें अथवा वईराग्य ले ले, अर्जुन ने अपना धनुष और तरकश भूमी पर डाल दिया, अंतर्यामी श्री कृष्ण जान चुके थे, कि आचारे द्रोण के प्रतापी शिष्य तथा धरा के सर्वश्ष्ट धनुर्धारी का मनोबन खंडित हो चुका है, ऐसे में विश्व के समक्ष एक कर्तव आखळा हुआ, गुरु का, अतयेव, तरक, बुद्धि, ज्यान और कर्म की चर्चा से, तथा विश्व के स्वभाव की जानकारी देकर, और अंत में, सर्वो परी परमसत्तावान ब्रह्म के विराट स्वरूप का साक्षाद दर्शन कराकर, क योगी कृष्ण का एक मात्र लक्ष था, कुरुक्षेत्र के रण प्रांगन में, श्री कृष्ण ने अर्जुन को जो उप्तेश दिया था, वही श्रीमत भगवत गीता के नाम से प्रसिद्ध है, तत्व ज्यान के वर्णन की भव्व और मुग्धकारी का विशैली, गीता का निजी सवरभ है, इसी लिए इसका नाम पड़ा भगवत गीता, अर्थात भगवान का गाया हुआ ज्यान, ये महा भारत के भीश्म पर्व का अंग है, इसमें अठारा अध्याय और लगभग साथ सौश लोग है, गीता, विचारों की ग्यान की सतत प्रवाहमती मंदा कि जो हमारी संस्कृति को युगों युगों से अपने पावन जल से सिंचित करती आ रही है, गीता का ग्यान सिंधु इतना विराट और गहरा है, कि जितना ही हम गहरे उतरेंगे, ग्यान के उतने ही अनमोल मोती हमें प्राप्त होंगे, केवल भारत ही नहीं, बलके समस्त संसा के दार्शनिकों, चिंतकों, धर्माचारीों और साहित्तकारों को गीता की विचार संपदा ने प्रभावित किया है। दुनिया की अंगिनत भाशाओं में अनुबात हुआ है श्रीमत भगबद गीता का। हमारे समय के अनेक सुविख्यात कलाकारों और दार्शनिकों के ज एलन्ड के प्रसिद्ध कवी एई ए रिशितुल्य इमसन की गीता के प्रति ऐसी अगाद श्रद्धा थी कि वे हर समय अपनी मेज पर गीता की एक प्रति रखते थे उन्होंने गीता का विचार सामराज्य कहकर अविनंदन किया है श्लेगल ने इसे इश्वरीय कहा है काउंट काईजर लिंग के अनुसार विश्व साहित्य में इस से बढ़कर कोई दूसरी दाशनिक कविता शायद नहीं है विदेशी विचारकों में सर्ज चार्ल्ज, विल्कंस, श्लेगल, डब्लिव फॉन हमबोल्ट, गेलेनोस तथा एडविन आरनल्ड का नाम उलेखनी है डॉक्टर एनी बेसंट का लय युक्त अंग्रेजी अनुवार अठारा सब पचानदे में प्रकाशित हुआ था विच्छात विद्वान डॉक्टर भंडारकर ने भी गीता पर अपने विचार प्रकट किये हैं महर्शी औरोबिंदो गोश ने एसेज और गीता नामक कृति की रशना की तो लोक माने तिलक ने कारा ग्रेह में लिखी सुप्रिसिप्ध कृति गीता रहस महात्मा गांधी तथा विश्व विख्यात विद्वान और दाशनिक डॉक्टर सर्वपल्ली राधा कृष्णन का टिपणी युक्त अनुबाद भी प्रिसिप्ध है अन्तह साक्षातार पाने के कई मार्ग हैं जैसे ध्यान, ज्यान, कर्म, प्रेम और भग्ति अक्सर ये देखा गया है कि कोई भी ग्रंद या महात्मा अपने ही मार्ग को श्रेष्ट बताकर उसका ही अनुसरन करने की प्रेरणा देते हैं गीता इसलिए भी विशिष्ट है क्योंकि इसमें क्रिष्ण ने सभी मार्गों का उलेख किया है ताके हर मनुष्य अपनी समझ और स्वभाव के अनुसार अपने पत का चैन कर सके और अन्त में वो प्रतेक मार्ग की अच्छाईयों और उनकी उपलब्धियों की निधी पा जाए क्रिष्ण ने कुरुक्षेत्र के युद्ध स्थल में अर्जुन को नई द्रिष्ट देकर करतव विबोध कराया क्रिष्ण द्वारा प्रदक्त नई द्रिष्टि पाकर अर्जुन का मोहच्छादित अंदकार समाप्थ हो गया जीवन और प्रेम के उस प्रणेता के समक्ष न कोई छूटा था न कोई बड़ा चाहे वो विशेश अधिकार संपन्द व्यक्ति हो अत्वा पद दलित मानव सब के लिए उसका एक ही संदेश है तुम ईश्वर की संतान हो उसी का अंच हो और अंत में उसी में विलीन भी हो जाओगे फिर तुम प्रेम के मार्ग से क्यों भटक जाते हो एक बार एक गणिका श्री कृष्ण के पास गई उसकी आँखों से अविरल अश्रुधारा प्रवाहित हो रही थी उसने उनके चरण कमल को चूम लिया राज दरबार में उपस्थित बड़े बड़े राजा महराजा ये द्रिश देख कर क्रोधित हो उठे और श्री कृष्ण से प्रश्ण किया कि उन्होंने इस पतिता को अपना ये अपमान करने क्यों दिया श्री कृष्ण ने मुस्करा कर उत्तर दिया इसे कुछ मत कहो ये तुमसे अधिक जानती है क्योंकि इसके पास प्रेम और श्रद्धा है गीता की शिक्षा के अनुसार सच्चा व्यक्तिव वही है जो सदाचार का जीवन व्यतीत करता है जो प्रतेक कार आत्मा में लीन होकर करता है तथा आत्मा का अनुसरन करता है न के वो जो केवल मंत्रों का जाप या शलोकों का पाठ करता है गीता एक ऐसे धर्म की प्रान प्रतिष्ठा करती है जिसमें पूर और पश्चम की सीमाएं नहीं है उसमें धर्म, रंग और जाति का भेदभाव नहीं है ये सत्य और आत्म ज्यान का धर्म है ये आत्मा को समर्थित किये हुए कर्मों का धर्म है ये प्रेम का धर्म है गीता मनुष्य को परम पुरुष के समान पुन्यता प्राप्त करना सिखाती है गीता हमें सिखाती है कि किस प्रकार समस्त अहंकार और समस्त भेदभाव पर विजय प्राप्त की जा सकती है गीता वास्तव में समस्त विश्व का धर्मकंद है इसका संलेश सभी जातियों और धर्मों के नरनारियों के लिए है श्री कृष्ण के अनुसार मनुष्य को शांति तब तक नहीं मिलती जब तक वो इश्वर जैसा न बन जाए या कहें इश्वर ही न हो जाए इस उद्देश को प्राप्त करने के प्रैतन ही मनुष्य के आत्मसाक्षाकार के साधन बन जाते हैं और ये आत्मसाक्षाकार ही गीता का मुख्य विचार है गीता का उद्देश है मनुष्य को आत्मसाक्षाकार का सबसे उक्तम मार्ग बतलाना श्री कृष्ण के अनुसार जैसे एक ही आकाश पूरे संसार को धरण किये हुए है ठीक वैसे एक ही आत्मा इस पूरे संसार में प्याप्त है जो प्रतेक मनुष्य के भीतर विराजमान है इस आत्मा से साक्षाकार होना ही धर्म है श्री कृष्ण कहते हैं धर्म का कोई भी संबंध बाहरी आडमबरों से नहीं है शायद यही कारण है कि गीता में श्री कृष्ण ने जिस जिस स्थान पर मैं मेरे अत्वा मुझ वसुदेव या मेरी पूजा करें ऐसा कहा है उसे पढ़कर लोग श्री कृष्ण को अहंकारी म मानने लगे सच तो यह है कि श्री कृष्ण को अहंकारी मानने वाले गीता का पूरा मर्म नहीं समझ पाते और जाने समझे बगार गीता की उप्योगिता पर प्रश्ण चिहन लगा देते हैं दूसरे प्रकार के व्यक्ति कृष्ण की पूजा में ही लीन हो जाते हैं वे कृ करने लग जाते हैं दोनों ही तरह के व्यक्ति गीता का सार समझने में तुरुटि कर जाते हैं श्री कृष्ण जब मैं कहते हैं तो उसका तात्पर्य उस आत्मा से है जो पूरे जगत को धरन किये हुए है तथा जो प्रत्येक मनुष्ण में विराजमान है उस आत्मा की खो भक्ति में लीन होने को कहते हैं मेरी भक्ति में लीन होना वस्तुतह कृष्ण ने आत्मा को तक्त्व से जाना है और उसे जानकर ही वो परम आत्मा है इसी कारण कुछ लोग गीता को परमात्मा का कथन मानते हैं भगवान की वानी मानते हैं क्योंकि जिसने भी अपने भीतर उस्धित आत्मा को तक्त्व से जान लिया, वही ईश्वर हो गया और उसकी वाणी परमात्मा की वाणी, गीता इसी लिए ईश्वर की वाणी है। लीन होने के लिए उस आत्मा की भक्ति में लीन होने के लिए जो प्रत्तेक मनुझ के भीतर उपस्थित है और जिसे तक्व की सहायता से जानकर हम स्वयम परमात्मा श्री कृष्ण को अपने भीतर विराजित कर सकते हैं उसके पूर्व किसी तरहा के मुक्ष की संभावना नह ही है श्री कृष्ण की ये गीता वास्तव में मनुष्य के परमात्मा इश्वर या सच्चिदानन बनने की राह में आने वाली बाधाओं की चर्चा है जिन्हें दूर कर मनुष्य अपनी आत्मा को पहचान सकता है श्री कृष्ण ने इस उद्देश की प्राप्ति के लिए अनेक ग्रांतिकारी वचन कहे हैं जो समस्त प्राचीन माननिताओं तथा व्याक्ष्याओं का भ्रहम तोड़ देते हैं इसी प्रकार श्री कृष्ण जब कहते हैं कि जब जब वृत्वी पर पाप पढ़ेगा तब तब उसका नाश करने मैं जनम लेता हूँ इस मैं का भी यही अर्थ है कि तब कोई ऐसा व्यक्ति पैदा होता है जो आत्मा को तत्व से जान कर अपनी इश्वरिय वानी से लोगों का उद्धार करता है श्री कृष्ण के मैं में बुद्ध महवीर राम इसा मसीह नानक और कबीर सब समाहित हैं और कृष्ण की इच्छा हमको और आपको भी उसमें शामिल करने की है श्री कृष्ण ने आत्मसाक्षातकार को सरल और स्पष्ट शब्दों में बतला दिया है आत्मसाक्षातकार का एक अद्भत मार्ग है कार के फल की इच्छा का त्याग इसी धुरी पर घूमते हैं गीता के सारे उद्धेश कार के फल की इच्छा का त्याग ही वो सूर है जिसके चारों और भग्ति, ज्यान और कर्म रूपी ग्रह उपग्रह परिक्रमा करते हैं जहां शरीर है वहां कर्म होना आवश्चक है कोई भी देह दहरी बिना कर्म किये नहीं रह सकता है गीता का अर्थ यही है कि बिना फल की इच्छा किये कर्म करो अपने समस्त कारियों को परमात्मा को समर्पित कर दो मन तथा बुद्धि से उसी की शरण में चले जाओ ये निशकाम त्याग प्रवित्ति केवल बातूं से ही नहीं आ जाती और नहीं ये पंडिताओ वितंडा से ही आ सकती है वैसे पढ़े लिखे और पंडित लोगों में एक प्रकार का ज्यान होता है वे शास्त्रों को मौखिक रूप से सुना सकते हैं क्योंकि इस ज्यान के होने पर भी वे आत्म प्रशंसा आदि से घिरे हुए हैं ज्यान का दुरुप योग न किया जा सके इसी के लिए गीता के ज्यान के साथ भक्ति की आवशक्ता पर जोर दिया गया है यही नहीं भक्ति को महत्व भी अधिक दिया गया है भक्ति का अर्थ प्रेम और करुना से भरा ऐसा रिदय है जो सबसे डूब कर प्रेम कर सके ना के भजन आदे बाहरी कृत्तियों को करने वाला मनुश्य बिना प्रेम वाले रिदय के ज्ञान अनुपयोगी है इसलिए गीता में कहा गया है कि भक्ति करो प्रेम करो ज्ञान अपने आप उपलब्ध हो जाएगा भक्ति पूजा का बाह्य आडमबर नहीं है गीता में जिस भक्ति को आवश्यक बताया गया है वो कोमल रिदय की कोरी भावुकता मात्र नहीं है और उसे अंद विश्वास मानना बुद्ध की दरिद्रता होगी गीता द्वारा प्रतिपादित भक्ति का बाह्य आडंबर से कोई संबंध नहीं है एक भक्त चाहे तो अपनी इच्छा से माला तिलक आदिधरन कर सकता है लेकिन ये वस्तुएं सक्ची भक्ति का प्रमान नहीं है जो सरल्ता और दया का भंडार है लेकिन फिर भी जिसमें अहंकार नहीं है जो निहस्वार्थी है जिसके लिए शीत और ग्रीश्म समान है जो हर्ष, विशाद और भै से विचलित नहीं होता जो शत्रु और मित्रों के लिए समद्रिष्टी रखता है जिसे मान अपमान प्रभावित नहीं कर सकते जो उनसे अविचलित रहता है जिसे शान्ति और एकांत प्रिय है जिसकी बुद्धि, निर्मल और निश्पक्ष है ऐसी सच्ची भक्ति ही आत्मसाक्षा कार करवा सकती है यही गीता की द्रुव की तरहा अटल सत्यशिक्षा है वो जो कर्म को त्याग देता है गिरता है वो जो केवल फल का त्याग करता है उन्नत होता है लेकिन फल त्याग का अर्थ ये नहीं है कि पनिनाम के बारे में उदासीन हो जाएं प्रत्यकार के संबंद में व्यक्ति को ये अवश्य जानना चाहिए कि उससे क्या पनिनाम अपेक्षित किया जा सकता है किन साधनों से उसे प्राप्त किया जा सकता है और उसे प्राप्त करने का सामर्थ्य उसमें है या नहीं वो जिसके पास पहले से इतनी जानकारी है उसे फल के बारे में रत्ती भर मोह न करते हुए कार की पूर्ति के लिए संपून रीति से उसमें तलीन होना चाहिए सच तो ये है कि जो फल का मोह त्याग करता है वो कार को पूर्ण रूप से करता है इस कारण उसे कर्म फल सहस्र गुना अधिक प्राप्त होता है ये साधरन विश्वास है कि धर्म भहुतिक हितों से विमुख है कोई भी व्यक्ति व्यापार में राजनीति में धर्मिक रीति से व्यभार नहीं कर सकता इस प्रकार की गतविधियों में धर्म का कोई स्थान नहीं है दर्वतो केवल मोक्ष की प्राप्ति में सहायक है इस प्रकार की बातें कई दुनियादार, बुद्धिमान और अज्ञानी पंडित व्यक्त किया करते है श्री कृष्ण ने गीता में इस ब्रहम का पूर्ण रूप से निवारन कर दिया है गीता में भवतिक सुखों की प्राप्ति और आध्यात्मिक सुखों की प्राप्ति में कोई भेद नहीं रखा गया है गीता हमें ये सिखाती है कि दिन प्रतिदिन के कारियों में जिसका व्यभार न किया जा सके वो धर्म नहीं है इस प्रकार गीता के अनुसार जो भी कार निशकाम भाव से नहीं किये जा सके वो त्याज्य हैं गीता ये करो ये न करो का कोश नहीं है जो बात एक व्यक्ति के लिए न्याय संगत है वही बात दूसरे के लिए न्याय संगत हो ये आवश्यक नहीं जो वस्तु एक समय अत्वा एक स्थान पर वांचनिय है वही वस्तु दूसरे स्थान और समय पर वर्जित भी हो सकती है श्री कृष्ण किसी भी कारे को अच्छा या बुरा नहीं मानते बलके उस कारे को करने के पीछे छिपे हुए भाव को महत्त देते हैं गीता में ग्यान की प्रशंसा के गीत काये गए हैं परन्तु ये ग्यान मात्र ही बुद्धी नहीं है ये रिदय को संबोधित करता है और रिदयत्वारा ही समझा जा सकता है मनुष्य के कर्म ही उसके भागे का निर्मान करते हैं जो उसके ललाट पर अंकित रहते हैं और अपने किये अनुसार ही उसे जन्म जन्मानतरों तक फल मिलते रहते हैं आपने हजारों कहानिया सुनी और पढ़ी हूंगी लेकिन बेस्सेलर्स मैं मन हूँ और मैं कृष्ण हूँ के लेखक दीप त्रिवेदी अपनी नए किताब 101 सदा बाहर कहानिया में सिर्वकाल इन सिर्वश्रिष्ट कहानियों और चिटकुनों को और भी रोचकता प्रदान करते हुए उनके गहरे साइकलोजिकल और फिलोसोफिकल पहलों को सार के रूप में अपने ही अनोखी अंदाज में समझाते हैं इस किताब में वर्नित कहानिया आपको महापुर्शों, दारसुनिकों एवं वैग्यानिकों की रोमांचिक दुनिया की सैर पर ले जाती हैं जिने पढ़कर आपको ना सिर्फ मज़ा आएगा बलकि इससे आपके जीवन में आवश्चक सकारात्मत परिवर्तन भी आएगा यह किताब अंग्रेजी, हिंदी, मराची तथा गुजराती में आत्मनेस्टोर.com और सभी प्रमुख बुक्स्टोर्स तथा इकॉमर्स साइट्स पर उपलब्द है जैसे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवश्चता होती है वैसे ही मन को स्वस्थ रखने के लिए भी अच्छी मानसी खुराकों की आवश्चता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूंगा रोज सुबह 10-20 मिनिट आख बंद करके शानती से किता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बगल जाएगा प्रथम अध्याए अर्जुन विशाद योग कृष्ण अर्जुन समवाद धृत राष्ट बोले हे संजय धर्म भूमे कुरक्षेत्र में एकत्रत युद्ध की इच्छा वाले मेरे और पांडू के पुत्रों ने क्या किया संजय बोली उस समय राजा तुर्योधन ने विउरचना युप्त पांडू की सेना को देखकर और दुरूनाचारे के पास जाकर ये वचन कहा हे आचारे आग के बुद्धिमान शिश्य, दुरुपत पुत्र, धृष्ट द्यूम्न द्वारा, विवाकार खड़ी की हुई पांडू पुत्रों की इस बड़ी भारी सेना को देखे इस सेना में बड़े बड़े धनुशों वाले तथा युद्ध में भीन और अर्जुन के समान शूरवीर, साथ्यकी और विराठ तथा महारती राजा, दुरुपत, धृष्ट केतू और चेकितान तथा बलवान काशिराज, पुरुजित, कुंति भोज और मनुश्यों में श्रेष्ट, शैव्य, पराक्रमी युधा मन्यू, तथा बलवान, उत्त, माउजा, सुभद्रा पुत्र अभिमन्यू, एवं द्रौपदी के पांचों पुत्र, ये सभी महारती है हे ब्राह्मा श्रेष्ट, अपने पक्ष में भी जो प्रधान है, उनको आप समझ लीजिए, आपकी जानकारी के लिए मेरी सेना के जो जो सेना पती हैं, उनको बतलाता हूँ आप दुरौणाचारी और पितामा भीश्म, तथा कर्ण और संग्राम विजई कृपाचारी, तथा वैसे ही अश्वत्थामा, विकर्ण और सोंगत्त का कुत्र भुरिश्रवा, और भी मेरे लिए जीवन की आशा त्याग देने वाले बहुत से शूर्वी, अनेक प्रकार क शस्त्रास्त्रों से सुसजित, और सब के सब युद्ध में चतुर है, भीश्म पितामा द्वारा रक्षित हमारी वो सेना सब प्रकार से अजे है, और भीम द्वारा रक्षित इन लोगों की ये सेना जीतने में सुगम है, इसलिए सब मोर्चों पर अपनी अपनी जगह संदेर भीश्म पितामा की ही सब और से रक्षा करें, कवरवों में वृद्ध बड़े प्रतापी पितामा भीश्म ने उस दुर्योधन के रिदय में हर्श उत्पन्न करते हुए, उच्छ स्वर से सिंग की दहार के समान गरच कर शंक बजाया, इसके पश्चाथ शंक और न समरत में बैठे हुए श्री कृष्ण महराज और अर्जुन ने भी अलहुकिक शंक बजाया, श्री कृष्ण महराज ने पांच जन्य नामक, अर्जुन ने देवदत्य नामक और भयानक कर्मवाले भीम सैन ने पौंडर नामक महा शंक बजाया, कुंति पुत्र राजा यु खंडी एवं ध्रिष्ट द्युम्न तथा राजा विराट और अजे सात्य की, राजा दुरुपद एवं दुरुपदी के पाँचों पुत्र और बड़ी भुजा वाले सुभद्रा पुत्र अभिमन्यु इन सभी ने हे राजन सब और से अलग-अलग शंख बजाए और उस भ अबिध्वज अर्जुन ने मोर्चा बांद कर डटे हुए धृत्राश्ट्र संबंधियों को देखकर उस शस्त्र चलने की तैयारी के समय धनुश उठाकर रिशिकेश श्री कृष्ण महराज से ये वचन कहा हे अच्च युद्ध मेरे रत को दोनों से नाओं के बीच में खड़ा कीजिए और जब तक कि मैं युद्ध क्षित्र में टटे हुए युद्ध के अगिलाशी इन विपक्षी युद्धाओं को भली प्रकार देख लूँ कि इस युद्ध व्यापार में मुझे किम-किम क साथ युद्ध करना योग्या है तब तक उसे खणा रखिए दुर्बुद्ध दुर्योधं का युद्ध में हित चाहने वाले जो जो ये राजा लोग इस सेना में आये हैं इन युद्ध करने वानों को मैं देखूंगा संजे बोली दादों परदादों को, गुरुओं को, मामाओं को, भाईयों को, पुत्रों को, पौत्रों को तथा मित्रों को, ससरों को और सुर्धों को भी देखा उन उपस्थित संपूर्ण बंधुओं को देखकर वेकुंती पुत्र अर्जुन अत्यन्त करणा से युक्त होकर शोक करते हुए ये वचली होई हे केशम युद्ध क्षित्र में डटे हुई युद्ध के अभिलाशी इस स्वजन समुदाय को देखकर मेरे अंग शिधिल हुई जा रही है और मुक सूखा जा रहा है तथा मेरे शरीर में कम एवं रुमांच हो रहा है हाथ से कांडी धनुष गिर रहा है और तुचा भी बहुत जल रही है तथा मेरा मन द्रमित सा हो रहा है इसलिए मैं खड़ा रहने को भी समत नहीं हे केशम मैं लक्षियों को भी विपरीथी देख रहा हूं तथा युद्ध में स्वजन समुदाय को मार कर कल्यों भी नहीं देखता है एक रिष्ण मैं न तो विजय चाहता हूं और न राजितता सुखों को ही हे गोविंद हमें ऐसे राज से क्या प्रयोजन है अत्वा ऐसे भोगों से और जीवन से भी क्या लाव है हमें जिन के लिए राज भोग और सुखाद अभीष्ट है वे ही सब धन और अचे लड़के और उसी प्रकार दादे मामे ससोर पाउत्र साले तथा और भी संबंदी लोग है हे मधुसूदन मुझे मारने पर भी अत्वा तीनों लोगों के राज के लिए भी मैं इन सब को मारना नहीं चाहता फिर प्रिथ्वी के लिए तो कहना ही क्या है हे जिनार्द द्रितराष्ट के पुत्रों को मार कर हमें क्या प्रसंदता होगी इन आततायों को मार कर तो हमें पाथ ही लगेगा अतेवे माधव अपने ही बांधव दितराष्ट के पुत्रों को मारने के लिए हम यूग्य नहीं है क्योंकि अपने ही कुटुम्ब को मार कर हम कैसे सुखी होगे यद्यपिलोब से भरष्ट चित्ध हुए ये लोग कुल के नाश से उत्पन्न दोश को और मित्रों से विरोध करने में पाप को नहीं देखते तो भी ये जनारदन कुल के नाश से उत्पन्न दोश को जानने वाले हम लोगों को इस पाप से हटने के लिए क्यों नहीं विचार करना चाहिए कुल के नाश से सनातन कुल धर्म नश्ट हो जाते धर्म के नाश हो जाने पर संपूर कुल में पाप भी बहुत भेल जाता है ए क्रिश्ण पाप के अधिक बढ़ जाने से कुल की स्त्रीया अत्यंत दूशित हो जाती है और ही वाशने स्त्रीयों के दूशित हो जाने पर वर्ण संकर उत्पन्न होता है वर्ण संकर कुल घातियों को और कुल को नरत में ले जाने के लिए ही होता है लुप्त हुई पिंट और जल की क्रिया वाले अर्थात शाथ और तरपण से बंचित इनके पितर लोग भी अधोगति को प्राप्त होते हैं इन वर्ण संकर कारक दोशों से कुल घातियों के सनातन कुल धर्म और जाति धर्म नश्ट हो जाते हैं हे जनार्दन जिनका कुल धर्म नश्ट हो गया है ऐसे मनुश्यों का अनिश्चित काल तक नरक में वास होता है ऐसा हम सुनते आए हाँ शोक हम लोग बुद्धिमान होकर भी महानपाप करने को तयार हो गए है जो राज और सुक के लोब से स्वजनों को मारने के लिए उद्यत हो गए है यदि मुझे शस्त्र रहित एवं सामना न करने वाले को शस्त्र हात में लिए हुए धृतराश्टर के पुत्र रण में मार डाले तो वो मारना भी मेरे लिए अधिक कल्यान कारक होगा संजे बोली रण भूमी में शोक से उद्विग्न मनवाले अरजुन इस प्रकार कहकर बान सहित धनुष को त्याग कर रत के पिछले भाग में बैठ कई मैं कृष्ण हूँ विश्व की ऐसी पहली किताब है जिसमें कृष्ण के संपूर्ण जीवन को गहरे रिसर्च के बाद एक सलसिले वार कहानी के रूप में लिखा गया है दीट्रिवेदी द्वारा लिखित इस किताब में कृष्ण स्वेम अपने जीवन की कहानी को बतलाते हैं और अपने हर कर्म के पीछे के मुख्य कार्णों पर चर्चा करते हैं ये किताब अंग्रेशी हिंदी तथा गुचराती में सभी प्रमुक बुक स्टोर्स और ई-कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध हैं जैसे शरीर को स्वस्त रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवशक्ता होती है वैसे ही मन को स्वस्त रखने के लिए भी अच्छी मानसी खुराकों की आवशक्ता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूंगा रोज सुबह 10-20 मिनिट आख बंद करके शानती से किता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बदल जाएगा द्रिती अध्याय सांख्य योग कृष्ण अर्जुन संवाद संजे बोली उस प्रकार करणा से व्याप्त और आसों से पून तथा व्याकुल नेत्रों वाले शोक युक्त उस अर्जुन के प्रती भगवान मदू सुदन ने ये वचन कहा हे अर्जुन तुझे इस असमाई ये मोह किस हेतु से प्राप्त हुआ क्योंकि न तो ये श्रेष्ट पुरुशो द्वारा आचरित है न स्वर्ग को देने वाला है और न कीर्थी को करने वाला ही है इसलिए हे अर्जुन न पुल सक्टा को मद प्राप्त हो तुझ में ये उचित नहीं जान पड़ती हे परंतक रिदय की तुझ दुर्बलता को त्याग कर युद्ध के लिए खड़ा हो जा हे मद सूदन मैं रणभूई में किस प्रकार बाणों से भीश्म पितामय और दुर्णाचारे के विरुध लणूगा क्योंकि हे अरिसूदन वे दोनों ही पूझनी है इसलिए इन महानुभाव गुरुजनों को न मार कर मैं इस लोक में भिक्षा का अंडभी खाना कल्यान कारत समझता हूँ क्योंकि गुरुजनों को मार कर भी इस लोक में रुधिर से सने हुई अर्थ और काम रूप भोगों को ही तो भोगूंगा हम ये भी नहीं जानते कि हमारे लिए युद्ध करना और न करना इन दोनों में से कौन सा श्रिष्ट है अत्वा ये भी नहीं जानते कि उन्हें हम जीतेंगे या हमको वे जीतेंगे और जिन को मार कर हम जीना भी नहीं चाहते वे ही हमारे आत्मिय धृतराष्ट के पुत्र हमारे मुकाबले में खड़ेंगे इसलिए कायरता रूप दोश से उपाथ हुए सभावाला तथा धर्म के विशे के मोहचित हुआ मैं आप से पूछता हूँ कि जो साधन निश्चित कल्यान कारक हो वो मेरे लिए कही क्योंकि मैं आपका शिष्च हूँ इसलिए आपके शरण हुए मुझको शिक्षा दीजिए क्योंकि भूमी में निश्कंटक धन धाने संपन्य राज्चि को और देरताओं के स्वामी बने को प्राप्थ होकर भी मैं उस उपाए को नहीं देखता हूँ जो मेरी इंद्रियों के सुखने वाले शोक को दूर कर सके संजे बोली हे राजन निद्रा को जीतने वाले अरजुन अंतर्यामी श्रीकृष्ण महराज के प्रती इस प्रकार कहकर फिर श्री गोविंद भुगवान से युद्ध नहीं करूँगा ये स्पष्ट कहकर चुप हो गए हे भरतवन्शी धुत्राष्ट अंतर्यामी श्रीकृष्ण महराज दोनों सेनाओं के बीच में शोक करते हुए उस अरजुन को हसते हुए से ये वचन भोले हे अरजुन तु न शोक करने योग्य मनुश्यों के लिए शोक करता है और न पंडितों के से वचनों को कहता है परन्तो जिनके प्राण चले गए है उनके लिए और जिनके प्राण नहीं गए है उनके लिए भी पंडित जन शोक नहीं करते न तो ऐसा ही है कि मैं किसी काल में नहीं था तू नहीं था अत्वा ये राजा लोग नहीं थे और न ऐसा ही है कि इसके आगे हम सब नहीं रहेंगे जैसे जीवात्मा की इस देह में बालकपन जवानी और व्रिधावस्था होती है वैसे ही अन्य शरीर की प्राप्ती होती है उस विशय में धीर पुरुष मोहित नहीं होता है कुंती पुत्र सर्दी गर्मी और सुख दुख को देने वाले इंद्री और विशयों के सैयोग तो उत्पत्ती विनाश शील और अनित्य है इसलिए हे भारत उनको तु सहन कर क्योंके हे पुरुष रेष्ट दुख सुख को समान समझने वाले जिस धीर पुरुष को ये इंद्री और विशयों के सैयोग व्याकुल नहीं करते वो मोक्ष के योग्यों होता है असत वस्तुकी तो सत्ता नहीं है और सत्का अभाव नहीं है इस प्रकार इन दोनों का ही तत्व तत्व ज्यानी बुरुषों द्वारा देखा गया है नाश रहित तो तू उसको जान जिससे ये संपूर जगत द्रिश वर्ग व्यापत है इस अविनाशी का विनाश करने में कोई भी समर्थ नहीं है इस नाश रहित अप्रमेय नित्य स्वरूप जीवात्मा के ये सब शरीर नाशवान कहे गए हैं इसलिए है भरत्वंशी अर्जुन तू युद्ध कर जो इस आत्मा को मारने वाला समझता है तथा जो इसको मरा मानता है वे दोनों ही नहीं जानते क्योंके ये आत्मा वास्तव में न तो किसी को मारता है और न किसी के द्वारा मारा जाता है ये आत्मा किसी काल में भी न तो जन्ता है और न मरता ही है तथा न ये उत्पन्ल होकर फिर होने वाला ही है क्योंकि ये अजन्मा, मित्य, सनातन और खुरातन है शरीर के मारे जाने पर भी ये नहीं मारा जाता हे प्रिथा पुत्र अर्जुन, जो पुरुष इस आत्मा को नाश रहित, नित्य, अजन्मा और अव्याय जानता है वो पुरुष कैसे किसको मरवाता है और कैसे किसको मारता है जैसे मनुष्य पुराने वस्त्रों को त्याग कर दूसरे नए वस्त्रों को ग्रहन करता है वैसे ही जीवात्मा पुराने शरीरों को त्याग कर दूसरे नए शरीरों को प्राप्त होता है इस सात्मा को शस्त्र नहीं काट सकते इसको आग नहीं जला सकती इसको जल नहीं गला सकता और वायू नहीं सुखा सकता क्योंकि ये आत्मा अच्छे द्य है ये आत्मा अदाहिय, अकलेत्य और निस्संदे अशूश्य है तथा ये आत्मा मित्य, सर्वव्यादी, अचल, स्थिर रहने वाला और सनातन है ये आत्मा अव्यक्त है, ये आत्मा अच्छिंत्य है और ये आत्मा विकार रहित कहा जाता है इस से है अर्जुन, इस आत्मा को उपर्युक्त प्रकार से जानकर तु शोग करने के योग नहीं है, अर्थात तुझे शोग करना उचित नहीं है किन्तु यदि तु इस आत्मा को सदा जन्मने वाला और सदा मरने वाला मानता हो तो भी है महबाहो तु इस प्रकार शोग करने के योग्य नहीं है क्योंकि इस मान्निता के अनुसार जन्मे हुए की मृत्यु निश्चित है और मरे हुए का जन्म निश्चित है इस से भी इस बिना उपाय वाले विशे में तू शोग करने के योग ये नहीं है हे अर्जुन संपूर्ण प्राणी जन्म से पहले अप्रकट थे और मरने के बाद भी अप्रकट हो जाने वाले है केवल बीच में ही प्रकट है फिर ऐसी स्थिति में क्या शोग करना है कोई एक महापुरुष ही इस आत्मा को आश्चर्य की भादी देखता है और वैसे ही दूसरा कोई महापुरुष ही इसके तत्व का आश्चर्य की भादी वरणन करता है तथा दूसरा कोई अधिकारी पुरुष ही इसे आश्चर्य की भाती सुनता है और कोई-कोई तो सुनकर भी इसको नहीं जानता हे अर्जुन ये आत्मा सबके शरीरों में सदा ही अवध्य है इस कारण संपूर प्राणियों के लिए तू शोग करने के योग्य नहीं है तथा अपने धर्म को देखकर भी तू भय करने योग्य नहीं है अर्थात तुझे भय नहीं करना चाहिए क्योंके क्षत्रिय के लिए धर्म युक्त युद्ध से बढ़कर दूसरा कोई कल्यानकारी करतव्य नहीं है हे पार्थ अपने आप प्राप्त हुए और खुले हुए स्वर्ग के द्वार रूप इस प्रकार के युद्ध को भग्यवान क्षत्रिय लोग ही पाते हैं किन्त यदि तु इस धर्म युक्त युद्ध को नहीं करेगा तो स्वधर्म और कीर्टी को खोकर पाप को प्राप्त होगा तथा सब लोग तेरी बहुत काल तक रहने वाली अब कीर्टी का भी कथन करेंगे और माननीय पुरुष के लिए अब कीर्टी मरण से भी बढ़कर है और जिनकी दृष्टी में तु पहले बहुत सम्मानित होकर अब लगुता को प्राप्त होगा वे महारती लोग तुझे भय के कारण युद्ध से हटा हुआ मानेंगे तेरे वैरी लोग तेरे सामर्थ की निंदा करते हुए तुझे बहुत से न कहने योग्य वचन भी कहेंगे उससे अधिक दुख और क्या होगा या तो तु युद्ध में मारा जाकर स्वर्ग को प्राप्त होगा अथ्वा संग्राम में जीत कर प्रित्वी का राज्य भोगेगा इस कारण है अर्जुम तु युद्ध के लिए निश्चय करके खड़ा हो जा जय पराजय लावहान और सुख दुख को समान समझ कर उसके बाद युद्ध के लिए तयार हो जा इस प्रकार युद्ध करने से तु पाप को नहीं प्राप्त होगा हे पार्थ ये बुद्धी तेरे लिए ज्यान योग के विशे में कही गई और अब तु इसको कर्म योग के विशे में सुन जिस बुद्धी से युक्त हुआ तु कर्मों के बंधन को भली भाती त्याग देगा अर्थात सर्वता नश्ट कर डालेगा इस कर्म योग में आरंभ का अर्थात बीज का नाश नहीं है और उल्टा फल रूप दोश भी नहीं है बलके इस कर्म योग रूप धर्म का थोड़ा सा भी साधन जन्म मृत्य रूप महान भय से रक्षा कर लेता है हे अर्जुन इस कर्म योग में निश्चयात्मिका बुद्धी एक ही होती है किन्तु अस्थिर विचार वाले विवेक ही सकाम मनुष्यों की बुद्धियां निश्चय ही बहुत भेदों वाली और अनंत होती है हे अर्जुन जो भोगों में तन्मय हो रहे है जो कर्म फल के प्रशंसक वेद वाक्यों में ही प्रीती रखते है जिनकी बुद्धी में स्वर्ग ही परमप्राप्य वस्तु है और जो स्वर्ग से बढ़कर दूसरी कोई वस्तु ही नहीं है ऐसा कहने वाले है वे अविवेकी जन्म इस प्रकार की जिस पुष्पित अर्थात दिखाऊ शोभा युक्त वाणी को कहा करते हैं जो के जन्म रूप कर्म फल देने वाली एवं भोग तथा आश्वर्य की प्राप्ति के लिए नाना प्रकार की बहुत सी क्रियाओं का वरणन करने वाली है उस वाणी द्वारा जिनका चिप्त हर लिया गया है जो भोग और अश्वर्य में अत्यम्त आसक्त हैं उन पुरुषों की परमात्मा में निश्चयात्मिका बुद्धि नहीं होती हे अर्जुन वेद उपर युक्त प्रकार से तीनों गुणों के कारे रूप समस्त भोगों एवम उनके साधनों का प्रतिपादन करने वाले है इसलिए तू उन भोगों एवं उनके साधनों में आसकती ही हर्ष शोकादी द्वन्दों से रहित नित्य वस्तु परमात्मा में स्थित योगक्षेन को नचाहने वाला और स्वाधीन अन्ताकरण वाला हो सब और से परिपूर जलाशय के प्राप्त हो जाने पर छूटे जलाशय में मनुष्य का जितना प्रयोजन रहता है ब्रह्म को तत्व से जानने वाले ब्राहमर का समस्त वेदों में उतना ही प्रयोजन रह जाता है तेरा कर्म करने में ही अधिकार है उसके फलों में कभी नहीं इसलिए तू कर्मों के फल का हे तो मत हो तथा तेरी कर्म न करने में भी आसक्ति न हो हे धनन्जय तू आसक्ति को त्याग कर तथा सिध्धी और असिध्धी में समान बुद्धी वाला होकर योग में स्थित हुआ कर्तव्य कर्मों को कर समत्व ही योग कहलाता है इस समत्व रूप बुद्धी योग से सकाम कर्म अत्यंत ही निम्नश्रेनी का है इसलिए हे धनन्जय तू सम्बुध्धि में ही रक्षा का उपायट हूँ अठात बुध्धि योग का ही आश्रे ग्रहं कर क्योंके फल के हे तू बनने वाले अत्यन्त दीन है सम्बुध्धि युक्त पुरुष, पुर्णे और पाप दोनों को इसी लोग में त्याग देता है अठात उनसे मुक्त हो जाता है इससे तू समत्व रूप योग में लग जा ये समत्व रूप योग ही कर्मों में कुशलता है अठात कर्म बन्धन से छूटने का उपाय है क्योंके सम बुद्धि से युक्त ज्यानी जन कर्मों से उत्पन्न होने वाले फल को त्याग कर जन्म रूप बंधन से मुक्त हो निर्विकार परंपद को प्राप्त हो जाते हैं जिस काल में तेरी बुद्धि मोह रूप दलदल को भली भाती पार कर जाएगी उस समय तू सुने हुए और सुनने में आने वाले इस लोक और परलोक सम्मंधी सभी भोगों से वैराग्य को प्राप्त हो जाएगा भाती भाती के वचलों को सुनने से विचलित हुई तेरी बुद्धि जब परमात्मा में अचल और स्थिर ठहर जाएगी तब तू योग को प्राप्त हो जाएगा अर्थार तेरा परमात्मा से नित्य संयोग हो जाएगा अर्चुन बोली हे केशव समाध्य में स्थित परमात्मा को प्राप्त हुए स्थिर बुद्धि पुरुष का क्यालक्षण है वो स्थिर बुद्धि पुरुष कैसे बोलता है कैसे बैठता है और कैसे चलता है श्री कृष्न बोली हे अरजुन, जिस काल में ये पुरुष, मन में स्थित सम्पूर कामनाओं को भली भाती त्याग देता है और आक्मा से आक्मा में ही संतुष्ट रहता है उस काल में वो स्थित प्रग्य कहा जाता है दुखों की प्राप्ती होने पर जिसके मन में उद्वेग नहीं होता सुखों की प्राप्ती में जो सर्वता निहस्प्रिह है तथा जिसके राग, भय और क्रोध नश्च हो गए है ऐसा मुनी स्थिर बुद्धी कहा जाता है जो पुरुष सर्वत्र स्नेह रहित हुआ उस उस शुभ या अशुभ वस्तु को प्राप्त होकर न प्रसन्न होता है और न द्वेश करता है उसकी बुद्धी स्थिर है और कच्वा सब और से अपने अंगों को जैसे समेट लेता है वैसे ही जब ये पुरुष इंद्रियों के विशयों से इंद्रियों को सब प्रकार से हटा लेता है तब उसकी बुद्धी स्थिर है इंद्रियों के द्वारा विशयों को गहन न करने वाले पुरुष के भी केवल विशय तो निव्रित हो जाते है परंतून में रहने वाली आसक्ति निवृत नहीं होती इस्थित प्रग्य पुरुष की तो आसक्ति भी परमात्मा का साक्षात कार करके निवृत हो जाती है हे अर्चुन आसक्ति का नाश नहोने के कारण ये प्रमथन स्वभाव वाली इंद्रिया यत्म करते हुए बुद्धिमान पुरुष के मन को भी बलाकार से हर लेती है इसलिए साधक को चाहिए कि वो उन संपूर्ण इंद्रियों को वश में करके समाहित चित्त हुआ मेरे परायन होकर ध्यान में बैठे क्योंकि जिस पुरुष की इंद्रिया वश में होती है उसी की बुद्धि स्थिर हो जाती है विशयों का चिंतन करने वाले पुरुष की उन विशयों में आसक्ती हो जाती है आसक्ती से उन विशयों की कामना उत्पन्न होती है और कामना में विग्न पढ़ने से क्रोध उत्पन्न होता है क्रोध से अत्यंत मूर्भाव उत्पन्न हो जाता है मूर्भाव से स्मृति में ब्रह्म हो जाता है स्मृति में ब्रह्म हो जाने से बुद्धी अर्थात ज्यान शक्ति का नाश हो जाता है और बुद्धि का नाश हो जाने से ये पुरुष अपनी स्थिती से गिर जाता है परन्तु अपने अधीन किये हुए अंतहकरण वाला साधक अपने वश में की हुई राग द्वेश से रहित इंद्रियों द्वारा विशेयों में विचरण करता हुआ अंतहकरण की प्रसंदता को प्राप्त होता है अंतहकरण की प्रसंदता होने पर इसके संपूर्ण दुखों का अभाव हो जाता है और उस प्रसंद्चित वाले कर्म योगी की बुद्धी शीग रही सब और से हटकर एक परमात्मा में ही भली भाती स्थिर हो जाती है न जीते हुए मन और इंद्रियों वाले पुरुष में निश्चयात्मिका बुद्धी नहीं होती और उस अयुक्त मनुष्य के अंताकरण में भावना भी नहीं होती तथा भावना ही मनुष्य को शांती नहीं मिलती आज शांती रहित मनुष्य को सुख कैसे मिल सकता है क्योंकि जैसे जल में चलने वाली नाव को वायू हर लेती है वैसे ही विश्यों में विचरती हुई इंद्रियों में से मन जिस इंद्रिय के साथ रहता है वो एक ही इंद्रिय इस अयुक्त पुरुष की बुद्धि को हर लेती है इसलिए हे महाबाहो जिस पुरुष की इंद्रियां इंद्रियों के विशेयों से सब प्रकार निग्रह की हुई है उसी की बुद्धि स्थिर है संपूर्ण प्राणियों के लिए जो रात्री के समान है उस नित्य ज्यान स्वरूप पर्मानंद की प्राप्ती में स्थित प्रग्य योगी जागता है और जिस नाशवान सांसारिक सुख की प्राप्ती में सब प्राणी जागते हैं पर मात्मा के तत्व को जानने वाले मुनी के लिए वो रात्री के समान है जैसे नाना नदियों के जल सब और से परिपूर अचल प्रतिष्ठा वाले समुद्र में उसको विचलित न करते हुए समा ही जाते हैं वैसे ही सब भोग जिस ठित प्रग्य पुरुष में किसी प्रकार का विकार उत्पन्न किये बिना ही समा जाते हैं वही पुरुष परम शांती को प्राप्त होता है, भोगों को चाहने वाला नहीं। जो पुरुष सम्पूर कामनाओं को त्याग कर ममता रहित, अहुकार रहित और स्प्रिहा रहित हुआ विचरता है, वही शांती को प्राप्त होता है, अर्थात वो शांती को प्राप्त है। हे अर्जुन ये ब्रह्म को प्राप्त हुए पुरुष्की स्थिती है इसको प्राप्त होकर योगी कभी मोहित नहीं होता और अंतकाल में भी इस ब्रह्मी स्थिती में स्थित होकर ब्रह्मानंद को प्राप्त हो जाता है कैसे अनपढ़ एडिसिन एक हजार से उपर पेटिंट्स रिजिस्टर करवाने वाले वे ज्यानिक हो गए कैसे पेट्रोल पंपर पेट्रोल भर रहे दीरू भाई इतने बड़े विवसाई हो गए कम पड़े लिखे वस्कूली शेतान कैसे स्टीर जॉब्स हो गए सफलता के पैमाने अनेक कारण सिर्फ एक मन की शक्तियां मन की शक्तियों को जगाने तथा एक सुखी और सफल जीवन जीने के लिए पढ़िये दीप्तिरवेदी की बेस सेलिंग किताब मैं मन हूँ जैसे शरीर को स्वस्त रखने के लिए अच्छी खुराक और एक साइस की आवशक्ता होती है वैसे ही मन को स्वस्त रखने के लिए भी अच्छी मानसिक खुराकों की आवशक्ता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूंगा रोज सुबह दस बीस मिनीट आख बंद करके शानती से गीता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बदल जाएगा अध्याय तीन कर्म योग अर्जुन बोली हे जेनारदन ये आपको कर्म की अपेक्षा ज्यान श्रिष्ठ मान्य है तो फिर हे के शब मुझे भहेंकर कर्म में क्यों लगाते हैं आप मिले हुए से बच्चनों से मेरी बुद्धि को मानो मोहित कर रहे हैं इसलिए उसे एक बात को निश्चित करके कहिए जिससे मैं कल्यान को प्राप्त हो जाऊ हे निश्पाप इस लोक में दो प्रकार की निश्ठाएं मेरे द्वारा पहले कही गई है उन में से सांख्य योगियों की निश्ठा तो ग्यान योग से और योगियों की निश्ठा कर्म योग से होती है मनुष्य न तो कर्मों का आरंभ किये बिना निश्कर्मता को यानि योग निश्ठा को प्राप्त होता है और न कर्मों के केवल त्याग मात्र से सिध्धी यानि सांख्य निश्ठा को ही प्राप्त होता है निसन देह कोई भी मनुष्य किसी भी काल में ख्षण मात्र भी बिना कर्म किये नहीं रहता क्योंकि सारा मनुष्य समुदाय प्रकृती जनित गुनों द्वारा परवश हुआ कर्म करने के लिए बाध्य किया जाता है जो मूर भुद्धी मनुष्य समस्त इंद्रियों को हट पूर्वक उपर से रोप कर मन से उन इंद्रियों के विशयों का चिंतन करता रहता है वो मिथ्याचारी अर्थात दम भी कहा जाता है किन्तु है अर्चुन जो पुरुष मन से इंद्रियों को वश में करके अना सक्त हुआ समस्त इंद्रियों द्वारा कर्म योग का आचरण करता है वही श्रेष्ठ है तू शास्त्र विहित कर्तव्य कर्म कर क्योंके कर्म न करने की अपेक्षा कर्म करना श्रेष्ठ है तथा कर्म न करने से तेरा शरीर निर्वाह भी नहीं सिद्ध होगा यग्य के निमित किये जाने वाले कर्मों से अतिरिक्त दूसरे कर्मों में लगा हुआ ही ये मनुष्य समुदाय कर्मों से बनता है इसलिए है अर्जुन तू आसक्ति से रहित होकर उस यग्य के निमित्त ही भली भाती करतव्य कर्म कर प्रजापती ब्रह्मा ने कल्प के आदि में यग्य सहित प्रजाओं को रच कर उनसे कहा कि तुम लोग इस यग्य के द्वारा वृद्धी को प्राप्त हो ये यग्य तुम लोगों को इच्छित भोग प्रदान करने वाला हो तुम लोग इस यग्य के द्वारा देवताओं को उन्नत करो और वे देवता तुम लोगों को उन्नत करें इस प्रकार निस्वार्त भाव से एक दूसरे को उन्नत करते हुए तुम लोग परम कल्यान को प्राप्त हो जाओगे यग्य के द्वारा बढ़ाये हुए देवता तुम लोगों को बिना मांगे ही इच्छित भोग निश्चे ही देते रहेंगे इस प्रकार उन देवताओं के द्वारा दिये हुए भोगों को जो पुरुष उनको बिना दिये स्वयम भोगता है वो चोर ही है यग्य से बचे हुए अन्न को खाने वाले श्रेष्ट पुरुष सब पापों से मुक्त हो जाते हैं और जो पापी लोग अपना शरीर पोशन करने के लिए ही अन्न को पकाते हैं वे तो पाप को ही खाते हैं सम्पूल प्राणी अन्न से उत्पन होते है अन्न की उत्पत्ती वृष्टी से होती है वृष्टी यग्य से होती है और यग्य वहित कर्मों से उत्पन होने वाला है कर्म समुदाय को तू वेद से उत्पन और वेद को अविनाशी परमात्मा से उत्पन हुआ जान इससे सिद्ध होता है कि सर्वव्यापी परमक्षर परमात्मा सदाही यग्यमे प्रतिष्चित है हे पार्थ जो पुरुष इस लोग में इस प्रकार परंपरा से प्रचलित स्रिष्टी चक्र के अनुकूल नहीं बरतता अर्थात अपने कर्तव्य का पालन नहीं करता वो इंद्रियों के द्वारा भोगों में रमन करने वाला पापायू पुरुष व्यर्थी ही जीता है परंथ जो मनुष्य आत्मा में ही रमन करने वाला और आत्मा में ही त्रिप्त तथा आत्मा में ही संतुष्ट हो उसके लिए कोई करतव्य नहीं है उस महापुरुष का इस विश्व में न तो कर्म करने से कोई प्रयोजन रहता है और न कर्मों के न करने से ही कोई प्रयोजन रहता है तथा संपूर प्राणियों में भी इसका किंचित मात्र भी स्वार्थ का सम्मंद नहीं रहता इसलिए तु निरंतर आसक्ति से रहित होकर सदा कर्तव्य कर्म को भली भांती करता रहे क्योंकि आसक्ति से रहित होकर कर्म करता हुआ मनुष्य परमात्मा को प्राप्त हो जाता है जनकादि ज्यानी जन भी आसकती रहित कर्म द्वारा ही परम सिध्धी को प्राप्थ हुए थे इसलिए तथा लोक संग्रह को देखते हुए भी तु कर्म करने के ही योक्य है अर्थात तुझे कर्म करना ही उचित है श्रेश्ट पुरुष जो जो आचरण करता है अन्य पुरुष भी वैसा वैसा ही आचरण करते है वो जो कुछ प्रमान कर देता है समस्त मनुष्य समुदाय उसी के अनुसार बरतने लग जाता है हे अर्जुन मुझे इन तीनों लोकों में न तो कुछ करताव्य है और न कोई भी प्राप्त करने योग्य वस्तू अप्राप्त है तो भी मैं कर्म में ही बरतता हूँ क्योंके हे पार्थ यदि कधाचित मैं सावधान होकर कर्मों में न बरतूं तो बड़ी हानी हो जाए क्योंकि मनुष्य सब प्रकार से मेरे ही मार्ग का अनुसरण करते है इसलिए यदि मैं कर्म न करूँ तो ये सब मनुष्य नश्ट भ्रष्ट हो जाए और मैं संकर्ता का करने वाला हो जाओं तथा इस समस्त प्रजा को नश्ट करने वाला बनू। हे भारत कर्म में आसक्त हुए अज्ञानी जन जिस प्रकार कर्म करते हैं आसक्ती रहित विद्वान भी लोक संग्रह करना चाहता हुआ उसी प्रकार कर्म करे। परमात्मा के स्वरूप में अठल स्थित हुए ज्ञानी पुरुष को चाहिए कि वो शास्त्र विहित कर्मों में आसक्ती वाले अज्ञानियों की बुद्धी में भ्रम अर्थात कर्मों में अश्रधा उत्पन्न न करे। किन्तु स्वयम शास्त्र विहित समस्त कर्म भली भाती करता हुआ उनसे भी वैसा ही करवाए वास्तव में संपूर्ण कर्म सब प्रकार से प्रकृती के गुनों द्वारा किये जाते है तो भी जिसका अंतहकरण अहुंकार से मोहित हो रहा है ऐसा अज्ञानी मैं करता हूँ ऐसा मानता है परंतु हे महाबाहु गुण विभाग और कर्म विभाग के तत्व को जानने वाला ज्ञान योगी संपूर्ण गुण ही गुणों में बरत रहे है ऐसा समझ कर उनमें आसक्त नहीं होता प्रकृती के गुणों से अत्यंत मोहित हुए मनुष्य गुणों में और कर्मों में आसक्त रहते हैं उन पूर्ण तया नसमझने वाले मंद बुद्धी अज्ञानियों को पूर्ण तया जानने वाला ज्ञानी विचलित न करे मुझ अंतर्यामी पर मात्मा में लगे हुए चित्त द्वारा संपून कर्मों को मुझ में अरपण करके आशा रहित ममता रहित और संताप रहित होकर युद्ध कर जो कोई मनुष्य दोश द्रिष्टी से रहित और शधा युक्त होकर मेरे इस मत का सदा अनुसरन करते हैं वे भी संपून कर्मों से चूट जाते हैं परन्तु जो मनुष्य मुझ में दोशारोपन करते हुए मेरे इस मत के अनुसार नहीं चलते हैं। उन मूर्खों को तु संपूर्ण ग्यानु में मोहित और नश्ट हुए ही समझ। सभी प्राणी प्रकृती को प्राप्त होते हैं। अर्थात अपने स्वभाव के परवश हुए कर्म करते हैं। ज्यानवान भी अपनी प्रकृती के अनुसार चेश्टा करता है। फिर इसमें किसी का हट क्या करेगा। इंद्रिय इंद्रिय के अर्थ में अर्थात प्रत्येक इंद्रिय के विशय में राग और द्वेश छिपे हुए स्थित हैं। मनुष्य को उन दोनों के वश में नहीं होना चाहिए। क्योंकि वे दोनों ही इसके कल्यान मार्ग में विग्न करने वाले महान शत्रु हैं। अच्छी प्रकार आचरण में लाए हुए दूसरों के धर्म से गुण रहित भी अपना धर्म अतियुत्तम है। अपने धर्म में तो मरना भी कल्यान कारक है और दूसरे का धर्म भय को देने वाला है। अर्जन बोली एकृष्ण तो फिर ये मनोश्य स्वयमन चाहता हुआ भी बलातकार से लगाए हुए की भात किससे प्रेरे धोकर पाप का आचरण करता है। श्री कृष्ण बोली रजोगुन से उत्पन हुआ ये काम ही क्रोध है। ये बहुत खाने वाला अर्थात भोगों से कभी न अगाने वाला और बड़ा पापी है। इसको ही तु इस विश्य में बैरी जान। जिस प्रकार धुएं से अगनी और मैल से दरपन धक जाता है तथा जिस प्रकार जेर से गर्ब धका रहता है। वैसे ही उस काम के द्वारा ये ज्ञान धका रहता है। और हे अरजुन इस अगनी के समान कभी नपूर होने वाले काम रूप ज्ञानियों के नित्यवैरी के द्वारा मनुष्य का ज्ञान धका हुआ है। इंद्रियां, मन और बुद्धी ये सब इसके वासस्थान कहे जाते हैं। ये काम इन मन, बुद्धी और इंद्रियों के द्वारा ही ज्ञान को आच्छादित करके जीवात्मा को मोहित करता है। इसलिए है अर्जुन, तु पहले इंद्रियों को वश में करके इस ज्ञान और विज्ञान का नाश करने वाले महान पापी काम को अवश्य ही बलपूर्वक मार डाल। इंद्रियों को स्थूल शरीर से पर यानि श्रेष्ट, बलवान और सूक्ष्म कहते हैं। इंद्रियों से पर मन है, मन से भी पर बुद्धी है और जो बुद्धी से भी अत्यंत पर है वो आत्मा है। इस प्रकार बुद्धी से पर अर्थात, सूक्ष्म बलवान और अत्यंत श्रेष्ट आत्मा को जान कर और बुद्धी के द्वारा मन को वश में करके हे महाबाहु तू इस काम रूप दुर्जय शत्रु को माड़ा की अंदाज में समझाते हैं इस किताब में वर्नित कहानिया आपको महापुर्शों दार्सुनिकों एवं वैग्यानिकों की रोमांचिक दुनिया की सैर पर ले जाती हैं जिने पढ़कर आपको ना सिर्थ मज़ा आएगा बलकि इससे आपके जीवन में आवश्चक सकारात्मक परिवर्तन की आएगा यह किताब अंग्रेजी, हिंदी, मराची तथा गुजराती में आत्मनिस्टोर.com और सभी प्रमुख बुक्स्टोर्स तथा इकॉमर्स साइट्स पर उपलब्द है जैसे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवश्चकता होती है वैसे ही मन को स्वस्थ रखने के लिए भी अच्छी मानसिक खुराकों की आवश्चकता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूँगा रोज सुबह दस बीस मिनीट आख बंद करके शानती से गीता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बदल जाएगा अध्याए चार ग्यान कर्म सन्यास योग श्री कृष्ण ने बोली मैंने इस सविनाशी योग को सूर्य से कहा था सूर्य ने अपने पुत्र वैवस्वत मनु से कहा और मनु ने अपने पुत्र राजा एक्ष्वाकू से कहा हे परंता परजुन इस प्रकार परंपरा से प्राप्त इस योग को राजरशियों ने जाना किन्तू उसके बाद वो योग बहुत काल से इस प्रित्वी लोग में लुप्त पाय हो गया तू मेरा भक्त और प्रिय सखा है इसलिए वही ये पुरातन योग आज मैंने तुझ को कहा है क्योंकि ये बड़ा ही उत्तम रहस्य है अर्थात गुप्त रखने योग्य विशर है अर्जिन बोले ही आपका जन्म तो अर्वाचीन अभी हालका है और सूरी का जन्म बहुत पुराना है अर्थात कल्प के आदि में हो जुगा था तब मैं इस बात को कैसे समझू कि आप ही ने कल्प के आदि में सूरी से ही योग कहा था श्री कृष्न बोले हे परम्त परजुन मेरे और तेरे बहुत से जन्म हो चुके है उन सब को तू नहीं जानता किन्तो मैं जानता हूँ मैं अजन्मा और अभिनाशी स्वरूप होते हुए भी तथा समस्त प्राणियों का ईश्वर होते हुए भी अपनी प्रकृती को अधीन करके अपनी योग माया से प्रकट होता हूँ हे भारत जब जब धर्म की हान और अधर्म की प्रिद्धी होती है तब तब ही मैं अपने रूप को रज़ता हूँ अर्थात साकार रूप से लोगों के सम्मुक प्रकट होता हूँ साधु पुरुशों का उद्धार करने के लिए पाप कर्म करने वालों का विनाश करने के लिए और धर्म की अच्छी तरह से स्थापना करने के लिए मैं युग-युग में प्रकट हुआ करता हूँ हे अर्जुन मेरे जन और कर्म, दिव्व, अर्थात, निर्मल और अलाकिक है इस प्रकार जो मनुष्य तत्व से जान लेता है वो शरीर को त्याग कर फिर जन को प्राप्त नहीं होता किन्तु मुझे ये प्राप्त होता है पहले भी जिनके राग, भय और क्रोध सर्वथा नश्ट हो गए थे और जो मुझ में अनन्य प्रेम पूर्वक स्थित रहते थे ऐसे मेरे आश्रित रहने वाले बहुत से भक्त, उपर्युक्त ज्ञान रूप तब से पवित्र होकर मेरे स्वरूप को प्राप्त हो चुके है हे अर्जुन, जो भक्त मुझे जिस प्रकार भजते हैं, मैं भी उनको उसी प्रकार भजता हूँ क्योंके सभी मनुष्य सब प्रकार से मेरे ही मार्गा अनुसरण करते हैं इस मनुष्य लोग में कर्मों के फल को चाहने वाले लोग देवताओं का पूजन किया करते हैं क्योंके उनको कर्मों से उत्पन्न होने वाली सिध्धी, शीघ्र मिल जाते हैं ब्राह्मन, क्षत्री, वैश्य और शूत्र इन चार वरणों का समूः गुण और कर्मों के विभाग पूर्वक्त मेरे द्वारा रचा गया है इस प्रकार उस स्रिष्टी रचनादी कर्म का करता होने पर भी मुझह विनाशी परमेश्वर को तू वास्तम में अकरता ही जाने कर्मों के फल में मेरी स्प्रिहा नहीं है इसलिए मुझे कर्म लिप्त नहीं करते इस प्रकार जो मुझे तत्व से जान लेता है वो भी कर्मों से नहीं बनता पूर्वकाल में मुमुक्षुओं ने भी इस प्रकार जान कर ही कर्म किये है इसलिए तू भी पूर्वजों द्वारा सदा से किये जाने वाले कर्मों को ही कर्म कर्म क्या है और अकर्म क्या है इस प्रकार इसका निर्णय करने में बुद्धिमान पुरुष भी मोहित हो जाते हैं इसलिए वो कर्म तत्व मैं तुझे भलीभाती समझा कर कहूंगा जिसे जानकर तू अशुब से अर्थात कर्म बंधन से मुक्त हो जाएगा कर्म का स्वरू भी जानना चाहिए और अकर्म का स्वरू भी जानना चाहिए तथा विकर्म का स्वरू भी जानना चाहिए क्योंके कर्म की गती गहन है जो मनुष्य कर्म में अकर्म देखता है और जो अकर्म में कर्म देखता है वो मनुश्यों में बुद्धिमान है और वो योगी समस्त कर्मों को करने वाला है जिसके सम्पूँ शास्त्र सम्मत कर्म बिना कामना और संकल्प के होते हैं तथा जिसके समस्त कर्म ज्यान रूप अग्मी के द्वारा भस्म हो गए है उस महापुरुष को ज्यानी जन भी पंडित कहते हैं जो पुरुष समस्त कर्मों में और उनके फल में आसक्ति का सर्वता त्याग करके संसार के आश्रय से रहित हो गया है और परमात्मा में नित्य त्रिप्त है वो कर्मों में भली भाती परतता हुआ भी वास्तव में कुछ भी नहीं करता जिसका अंतहकरण और इंद्रियों के सहित शरीर जीता हुआ है और जिसने समस्त भोगों की सामग्री का परित्याग कर दिया है ऐसा आशारहित पुरुष केवन शरीर सम्मंधी कर्म करता हुआ भी पापों को नहीं प्राप्त होता जो बिना इच्छा के अपने आप प्राप्त हुए पदार्थ में सदा संतुष्ट रहता है जिसमें इर्श्या का सर्वता अभाव हो गया है जो हर्श शोकादी द्वंगों से सर्वता अतीत हो गया है ऐसा सिध्धी और असिध्धी में सम रहने वाला कर्म योगी कर्म करता हुआ भी उनसे नहीं बनता जिसकी आसक्ती सर्वता नश्ट हो गयी है जो देहा भिमान और ममता से रहित हो गया है जिसका चित निरंतर परमात्मा के ज्ञान में स्थित रहता है ऐसा केवल यग्य संपादन के लिए कर्म करने वाले मनुष्य के संपूर कर्म भली भादी विलीन हो जाते है जिस यग्य में अर्पन अर्थात सुरुआ आदी भी ब्रह्म है और हवन किये जाने योग्य द्रव्य भी ब्रह्म है तथा ब्रह्म रूप करता के द्वारा ब्रह्म रूप अग्नी में आहूती देना रूप क्रिया भी ब्रह्म है उस ब्रह्म कर्म में स्थित रहने वाले योगी द्वारा प्राप्त किये जाने योग्य भल भी ब्रह्म ही है दूसरे योगी जन देवताओं के पूजन रूप यग्य का ही भलिभाती अनुष्ठान किया करते हैं और अन्य योगी जन परब्रह्म परमात्मा रूप अग्नी में अभेद दर्शन रूप यग्य के द्वारा ही आत्म रूप यग्य का हवन किया करते हैं अन्य योगी जन श्रोत्र आदी समस्त इंद्रियों को संयम रूप अग्मियों में हवन किया करते हैं और दूसरे योगी लोग शब्दादी समस्त विशयों को इंद्रिय रूप अग्मियों में हवन किया करते हैं दूसरे योगी जन इंद्रियों की संपून क्रियाओं को और प्राणों की समस्त क्रियाओं को ज्ञान से प्रकाशित आत्मसयम योग रूप अगनी में हवन किया करते हैं कई पुरुष द्रव्य संबंधी यग्य करने वाले हैं, कितने ही तपस्या रूप यग्य करने वाले हैं, तथा दूसरे कितने ही योग रूप यग्य करने वाले हैं, कितने ही अहिंसादी तीक्ष्न व्रतों से युक्त यत्मशील पुरुष स्वाध्याय रूप ज्यान यग करने वाले हैं। दूसरे कितने ही योगी जन अपान वायू में प्राण वायू को हवन करते हैं। वैसे ही अन्य योगी जन प्राण वायू में अपान वायू को हवन करते हैं। तथा अन्य कितने ही नियमित आहार करने वाले प्राणायाम परायन पुरुष, प्राण और अपान की गति को रोप कर प्राणों को प्राणों में ही हवन किया करते हैं। ये सभी साधक, यग्यों द्वारा पापों का नाश कर देने वाले और यग्यों को जानने वाले हैं। हे पुरुष्रेष्ठ अर्जुन, यग्य से बचे हुए अम्रित का अनुभव करने वाले योगी जन्द, सनातन, परव्रम्न, परमात्मा को प्राप्त होते हैं। और यग्य न करने वाले पुरुष के लिए तो ये मनुष्य लोग भी सुखदायक नहीं हैं। फिर पर लोग कैसे सुखदायक हो सकता हैं। इसी प्रकार और भी बहुत तरह के यग्य वेद की वाणी में विस्तार से कहे गए। उन सब को तुम मन, इंद्री और शरीर की क्रियाद्वारा संपन्न होने वाले जान। इस प्रकार तत्व से जानकर उनके अनुष्ठान द्वारा तु कर्म बंधन से सर्वता मुक्त हो जाएगा। हे परंता पर्जुन, रव्यमय यग्य की अपेक्षा, ज्यान यग्य अत्यंत श्रीष्ठ हैं। तथा यावन मात्र संपून तर्ण ज्यान में समात्व हो जाते हैं। उस ज्यान को तु तत्वधर्शी ज्यानियों के पास जाकर समझ, उनको भली भादी दंडवत प्रणाम करने से, उनकी सेवा करने से, और कपट छोड़कर सरलता पूर्वक प्रश्न करने से, वे परमात्म तत्व को भली भादी जानने वाले ज्यानी महात्मा तुझे उस तत्व ज्यान का उपदेश करेंगे, जिसको जानकर फिर तु इस प्रकार मोह को नहीं प्राप्त होगा। तथा है अर्जुन, जिस ज्यान के द्वारा तु संपूर्ण भूतों को निश्येश भाव से पहले अपने में और पीछे मुझ सच्चिदानंद घन परमात्मा में देखेगा। यदि तु अन्य सत पापियों से भी अधिक पाप करने वाला है, तो भी तु ज्यान रूप नौका द्वारा निश्चन देह संपूर्ण पाप समुद्र से भली इभाती तर जाएगा। क्योंकि है अर्जम जैसे प्रज्वलित अगनी इंधनों को भस्म मै कर देता है, वैसे ही ज्यान रूप अगनी संपूर्ण कर्मों को भस्म मै कर देता है। इस संसार में ज्यान के समान पवित्र करने वाला निश्चन देह कुछ भी नहीं है। उस ज्यान को कितने ही काल से कर्म योग के द्वारा शुद्धांतह करण हुआ मनुष्य अपने आप ही आत्मा में पा लेता है। जितेंद्रिय, साधन परायन और श्रद्धावान मनुष्य ज्यान को प्राप्त होता है। तथा ज्यान को प्राप्त होकर वो बिना विलंब के तकाल ही भगवत प्राप्ती रूम परम शांकि को प्राप्त हो जाता है। विवेक हीन और शद्धा रहित संशय युक्त मनुष्य परमार्थ से अवश्य धरष्ट हो जाता है ऐसे संशय युक्त मनुष्य के लिए न ये लोग है न परलोग है और न सुख ही है हे धनन्जय जिसने कर्म योग की विधि से समस्त कर्मों का परमात्मा में अरपन कर दिया है और जिसने विवेक द्वारा समस्त संशयों का नाश कर दिया है ऐसे वश में किये हुए अंतहकरण वाले कुरुष को कर्म नहीं बांधते इसलिए है भरत्वन्शी अरजुन तु रिदय में स्थित इस अज्ञान जनित अपने संशय का विवेक ज्याम रूप दलवार द्वारा छेदन करके समत्व रूप कर्म योग में स्थित हो जा और युद्ध के लिए खड़ा हो जा कृष्ण ने जैश्री कृष्ण तक का सफर कैसे तै किया ये कोई साधारन सफर नहीं था लेकिन ये इतना मुश्कल भी नहीं है आप भी कृष्ण जैसा एक हसीन और सफल जीवन जी सकते हैं पढ़िये मैं सेलिंग लेखक दीप्त्रिवेदी द्वारा लिखित मैं कृष्ण हूँ ये किताब अंग्रेजी हिंदी तथा गुजराती में सभी प्रमुक बुक स्टोर्स और ई-कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध हैं जैसे शरीर को स्वस्त रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवशक्ता होती है वैसे ही मन को स्वस्त रखने के लिए भी अच्छी मानसी खुराकों की आवशक्ता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूंगा रोज सुबह 10-20 मिनिट आख बंद करके शानती से किता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बदल जाएगा अध्याए पाच कर्म सन्यास योग अर्चुन बोली हे क्रिश्न आप कर्मों के सन्यास की और फिर कर्म योग की प्रशंसा करते हैं इसलिए इन दोनों में से जो एक मेरे लिए भली भात निश्चित कल्यान का रक साधन हो उसको कहिए कर्म सन्यास और कर्म योग ये दोनों ही परम कल्यान के करने वाले हैं परंतु उन दोनों में भी कर्म सन्यास से कर्म योग साधन में सुगम होने से श्रेष्ठ है हे अर्जुन जो पुरुष न किसी से द्वेश करता है और न किसी की आकांग्षा करता है वो कर्म योगी सदा सन्यासी ही समझने योग्य है क्योंके राग द्वेशादी द्वन्दों से रहित पुरुष सुख पूर्वक संसार बंधन से मुक्त हो जाता है उपर युक्त सन्यास और कर्म योग को मुर्क लोग प्रिथक प्रिथक फल देने वाले कहते हैं न के पंडित जान क्योंकि दोनों में से एक में भी सम्यक प्रकार के स्थित पुरुष दोनों के फल रूप परमात्मा को प्राप्त होता है ग्यान योगियों द्वारा जो परमधाम प्राप्त किया जाता है कर्म योगियों द्वारा भी वही प्राप्त किया जाता है इसलिए जो पुरुष ग्यान योग और कर्म योग को फल रूप में एक देखता है वही यथार्थ देखता है परंटुहे अर्जुन कर्मयोग के बिना सन्यास, अर्थात, मन, इंद्रिय और शरीर द्वारा होने वाले संपून कर्मों में कर्तापन का त्यागप्राप्त होना कठिन है और भगवत स्वरूप को मनन करने वाला कर्म योगी परब्रम् परमात्मा को शीघ्र ही प्राप्त हो जाता है जिसका मन अपने वश में है, जो जिदेंद्रिय एवं विशुध अंताकरण वाला है और संपून प्राणियों का आत्म रूप परमात्मा ही जिसका आत्मा है ऐसा कर्म योगी कर्म करता हुआ भी लिप्त नहीं होता तत्व को जानने वाला सांख्य योगी तो देखता हुआ, सुनता हुआ, स्पर्ष करता हुआ, सुनता हुआ, भोजन करता हुआ, गमन करता हुआ, सोता हुआ, श्वास लेता हुआ, बोलता हुआ, त्यागता हुआ, गहन करता हुआ, तथा आखों को खोलता और मूनता हुआ सब बिंद्रियां अपने अर्थों में बरत रही हैं इस प्रकार समझ कर निस संदे ऐसा माने कि मैं कुछ भी नहीं करता हूँ जो पुरुष सब कर्मों को परमात्मा में अर्पन करके और आसक्ति को त्याग कर कर्म करता है वो पुरुष जल से कमल के पत्ते की भादी पाप से लिप्त नहीं होता कर्म योगी ममत्व बुद्धि रहित केवल इंद्रीय, मन, बुद्धि और शरीर द्वारा भी आसक्ति को त्याग कर अंताकरण की शुद्धी के लिए कर्म करते हैं कर्म योगी कर्मों के फल का त्याग करके भगवत प्राप्ति रूप शान्ति को प्राप्त होता है और सकाम पुरुष कामना की प्रेरणा से फल में आसक्त होकर बंधता है अंताकरण जिसके वश में है ऐसा सांख योग का आचरण करने वाला पुरुष न करता हुआ और न करवाता हुआ ही नवद्वारों वाले शरीर रूप घर में सब कर्मों को मन से त्याग कर आनंद पूर्वक सच्चिदा आनंद घन परमात्मा की स्वरूप में स्थित रहता है परमेश्वर मनुश्यों के न तो कर्तापन की न कर्मों की और न कर्म फल के सयोग की ही रचना करते है किन्तु स्वभाव ही बरत रहा है सर्वव्यापी परमेश्वर भी न किसी के पाप कर्म को और न किसी के शुभ कर्म को ही ग्रहन करता है किन्तु अज्ञान के द्वारा ज्ञान धका हुआ है उसी से सब अज्ञानी मनुष्य मोहित हो रहे है परंतु जिनका वो अज्ञान परमात्मा के तत्व ज्ञान द्वारा नश्ट कर दिया गया है उनका वो ग्यान सूर्य के सत्रिश उस सच्चिदानंद घन परमात्मा को प्रकाशित कर देता है जिनका मन तद्रूप हो रहा है जिनकी बुद्धी तद्रूप हो रही है और सच्चिदानंद घन परमात्मा में ही जिनकी निरंतर एकी भाव से स्थिती है ऐसे तक परायन पुरुष ज्यान के द्वारा पाप रहित होकर अपुनरा वृत्ति को अर्थात परमगति को प्राप्त होते हैं वे ज्यानी जन विद्या और विनय युक्त ब्राह्मन में तथा गव, हाथी, कुत्ते और चांडाल में भी समदर्शी ही होते हैं जिनका मन संभाव में स्थित है, उनके द्वारा इस जीवित अवस्था में ही संपून संसार जीत लिया गया है क्योंके सच्चिदानंद घन परमात्मा ने दोश और सम है इससे वे सच्चिदानंद घन परमात्मा में ही स्थित है जो पुरुष प्रियको प्राप्त होकर हर्शित नहीं हो और अप्रियको प्राप्त होकर उद्विग्ण नहो वो स्थिर बुद्धी, संशय रहित, ब्रह्म वेक्ता पुरुष सच्चिदानंद घन परब्रम परमात्मा में एकी भाव से नित्य स्थित है बाहर के विशयों में आसकती रहित अंताकरण वाला साधक आत्मा में स्थित जो ध्यान जनित सात्वी कानंद है उसको प्राप्त होता है तदनंतर वो सच्चिदानंद घन परब्रम परमात्मा के ध्यान रूप योग में अभिन भाव से स्थित पुरुष अक्षय आनंद का आनुभव करता है जो ये इंद्रिय तथा विशयों के सयोग से उत्पन होने वाले सब भोग है यद्यपी विशयी पुरुषों को सुखरूप भासते है तो भी दुख के ही हेतु है और आदि अन्द वाले अथात अनित्य है इसलिए हे अर्जुन बुद्धिमान विवे की पुरुष उनमें नहीं रमता जो साधक इस मनुष्य शरीर में शरीर का नाश होने से पहले पहले ही काम क्रोध से उत्पन होने वाले वेग को सहन करने में समर्थ हो जाता है वही पुरुष योगी है और वही सुखी है जो पुरुष अंतर आत्मा में ही सुख वाला है आत्मा में ही रमण करने वाला है तथा जो आत्मा में ही ज्यान वाला है वो सच्चिदानंद घन परब्रह्म परमात्मा के साथ एकी भाव को प्राप्त सांख्य योगी शांत ब्रह्म को प्राप्त होता है जिनके सब पाप नश्ट हो गए है जिनके सब संशय ज्यान के द्वारा निवृत हो गए है जो संपूर्ण प्राणियों के हित्मे रत है और जिनका जीता हुआ मन निश्चल भाव से परमात्मा में स्थित है वे ब्रह्म वेत्ता पुरुष शांत ब्रह्म को प्राप्त होते हैं काम क्रोध से रहित जीते हुए चित्त वाले परब्रह्म परमात्मा का साखशात कार किये हुए ज्यानी पुरुषों के लिए बाहर के विशय भोगों को नचिंतन करता हुआ बाहर ही निकाल कर और नेत्रों की द्रिष्टी को भ्रिकुटी के बीच में स्थित करके तथा नासिका में विचरने वाले प्राण और अपान वायु को सम करके जिसकी इंद्रिया, मन और बुध्धी जीती हुई है ऐसा जो मोक्ष परायन मुनी इच्छा, भय और क्रोध से रहित हो गया है वो सदा मुक्त ही है मेरा भक्त मुझको सब यग्य और तपों का भोगने वाला संपूर लोकों के इश्वरों का भी इश्वर तथा संपूर भूत प्राणियों का सुहरित, अर्थात, स्वार्थ रहित, दयालू और प्रेमी ऐसा तत्व से जानकर शान्ती को प्राप्त होता है मैं मन हूँ पढ़ने के बाद अब तक लाखों लोगों ने अपने भीधर सकारात्मक परिवर्तन महसूस किया है और अपने जीवन को सुख और सफलता के मार्क पर लगाया है आप भी अपने जीवन में ये परिवर्तन आसानी से ला सकते हैं पढ़िये दीप्त्रिवेदी की बेस सेलिंग किताब मैं मन हूँ जैसे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवशक्ता होती है वैसे ही मन को स्वस्थ रखने के लिए भी अच्छी मानसिक खुराकों की आवशक्ता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूँगा रोज सुबह दस बीस मिनिट आँख बंद करके शान तीसे किता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बदन जाएगा अध्याई छै द्यान जोग श्री कृष्ण बोली जो पुरुष कर्म फल का आश्रय न लेकर करने योग्य कर्म करता है वो सन्यासी तथा योगी है और केवल अगनी का त्याग करने वाला सन्यासी नहीं है तथा केवल क्रियाओं का त्याग करने वाला योगी नहीं है हे अर्जुन जिसको सन्यास ऐसा कहते हैं उसी को तु योग जान, क्योंकि संकल्पों का त्याग न करने वाला कोई भी पुरुष योगी नहीं होता योग में आरूर होने की इच्छा वाले मननशील पुरुष के लिए योग की प्राप्ति में निश्काम भाव से कर्म करना ही हेतु कहा जाता है और योगा रूर हो जाने पर उस योगा रूर पुरुष का जो सर्वसंकल्पों का अभाव है वही कल्याण में हेतु कहा जाता है जिस काल में न तो इंद्रियों के भोगों में और न कर्मों में ही आसक्त होता है उस काल में सर्वसंकल्पों का त्यागी पुरुष योगारूर कहा जाता है अपने द्वारा अपना संसार समुद्र से उधार करे और अपने को अधोगती में न डाले क्योंकि ये मनुश्य आप ही तो अपना मित्र है और आप ही अपना शत्रु है जिस जीवात्मा द्वारा मन और इंद्रियों सहित शरीर जीता हुआ है उस जीवात्मा का तो वो आप ही मित्र है और जिसके द्वारा मन तथा इंद्रियों सहित शरीर नहीं जीता गया है उसके लिए वो आप ही शत्रु के सत्रिश शत्रुता में बरतता है सर्दी गर्मी और सुख दुखादी में तथा मान और अपमान में जिसके अंताकरण की वृत्तियां भली भाती शान्त है ऐसे स्वाधीन आत्मा वाले पुरुष के ज्यान में सच्चिदानंद घन परमात्मा सम्यक प्रकार से स्थित है अर्थात उसके घ्यान में परमात्मा के सिवा अन्य कुछ है ही नहीं जिसका अंताकरण घ्यान विज्ञान से त्रिप्त है जिसके स्थिति विकार रहित है जिसकी इंद्रियां भली भाती जीती हुई है और जिसके लिए मिट्टी पत्थर और सुवर्ण समान है वो योगी युक्त, अर्थात, भगवत प्राप्त है ऐसे कहा जाता है सुहरित, मित्र, बैरी, उदासीन, मध्यस्त, द्वेश्य और बंधुगणों में धर्मात्माओं में और पापियों में भी समान भाव रखने वाला अत्यंत श्रेश्ट है मन और इंद्रियों सहित शरीर को वश में रखने वाला आशा रहित और संग्रह रहित योगी अकेला ही एकांत स्थान में स्थित होकर आत्मा को निरंतर परमात्मा में लगाए शुद्ध भूमी में जिसके ऊपर क्रमशह, कुशा, म्रिगचाला और वस्त्र बिचे हैं जो न बहुत उचा है और न बहुत नीचा ऐसे अपने आसन को स्थिर स्थापन करके उस आसन पर बैटकर चित और इंद्रियों की क्रियाओं को वश में रखते हुए मन को एकांग्र करके अंतहकरण की शुद्धी के लिए योग का भ्यास करें काया, सिर और गले को समान एवं अचल धारण करके और स्थिर होकर अपनी नासिका के अग्रभाग पर द्रिष्टी जमा कर अन्य दिशाओं को न देखता हुआ ब्रह्मचारी के व्रत में स्थित, भैरहित तथा भलीभादी, शांत अंतहकरण वाला सावधान योगी मन को रोग कर मुझ में चित वाला और मेरे परायन होकर स्थित होए वश में किये हुए मन वाला योगी इस प्रकार आत्मा को निरंतर मुझ परमेश्वर के स्वरूप में लगाता हुआ मुझ में रहने वाली परमानंद की पराकाष्ठा रूप शांती को प्राप्त होता है हे अर्जुन ये योग न तो बहुत खाने वाले का न बिलकुल न खाने वाले का न बहुत शैन करने के सभाव वाले का और न सदा जागने वाले का ही सिद्ध होता है दुखों का नाश करने वाला योग तो यथा योग्य आहार विहार करने वाले का कर्मों में यथा योग्य चेश्टा करने वाले का और यथा योग्य सोने तथा जागने वाले का ही सिध्ध होता है अत्यंत वश में किया हुआ चित जिस काल में परमात्मा में ही भली भाती स्थित हो जाता है उस काल में संपूर्ण भोगों से स्प्रिहा रहित पुरुष योग युक्त है ऐसा कहा जाता है जिस प्रकार वायु रहित स्थान में स्थित दीपक चलाएमान नहीं होता वैसी ही उक्मा परमात्मा के ध्यान में लगे हुए योगी के जीते हुए चित्त की कही गई है योग के अभ्यास से निरुद्ध चित्त जिस सवस्था में उपराम हो जाता है और जिस सवस्था में परमात्मा के ध्यान से शुद्ध हुई सूक्ष्म बुध्धि द्वारा परमात्मा को साक्षात करता हुआ सच्चिदानंद घन परमात्मा में ही संतुष्ट रहता है इंद्रियों से अतीत केवल शुद्ध हुई सूक्ष्म बुद्धि द्वारा ग्रहन करने योग्य जो अनन्ता अनन्द है उसको जिस अवस्था में अनुभव करता है और जिस अवस्था में स्थित ये योगी परमात्मा के स्वरूप से विचलित होता ही नहीं परमात्मा की प्राप्ति रूप जिस लाब को प्राप्त होकर उससे अधिक दूसरा कुछ भी लाब नहीं मानता और परमात्म प्राप्ति रूप जिस अवस्था में स्थित योगी बड़े भारी दुख से भी चलाय मान नहीं होता जो दुख रूप संसार के संयोग से रहित है तथा जिसका नाम योग है उसको जानना चाहिए वो योग न उपताय हुए अर्थात, धैर्य और उत्साह यूप चित्त से निश्चय पूर्वक करना करतव्य है संकल्प से उत्पन होने वाली संपूर्व कामनाओं को निश्चेश रूप से त्याग कर और मन के द्वारा इंद्रियों के समुदाय को सभी ओर से भली भादी रोप कर क्रम क्रम से अभ्यास करता हुआ उपरती को प्राप्त हुँ तथा धैर्य युक्त बुद्धी के द्वारा मन को परमात्मा में स्थित करके परमात्मा के सिवा और कुछ भी चिंतन न करे ये स्थिर न रहने वाला और चंचल मन जिस जिस शब्दादी विशय के निमित्त से संसार में विचरता है उस उस विशय से रोप कर यानि हटा कर इसे बार बार परमात्मा में ही निरुद्ध करे क्योंकि जिसका मन भली प्रकार शांत है जो पाप से रहित है और जिसका रजोगुर शांत हो गया है ऐसे इस सच्चिदानंद घन ब्रह्म के साथ एकी भाव हुए योगी को उत्तम्मानंद प्राप्त होता है वो पाप्रहित योगी इस प्रकार निरंतर आत्मा को परमात्मा में लगाता हुआ सुख पूर्वत परव्रम परमात्मा की प्राप्ति रूप अनन्त आनंद का अनुभव करता है सर्वव्यापी अनन्त चेतन में एकी भाव से स्थिती रूप योग से युक्त आत्मा वाला तथा सब में संभाव से देखने वाला योगी आत्मा को संपूर्ण भूतों में स्थित और संपूर्ण भूतों को आत्मा में कल्पित देखता है जो पुरुष संपून भूतों में सब के आत्म रूप मुझवासुदेव को ही व्यापक देखता है और संपून भूतों को मुझवासुदेव के अंतरगत देखता है उसके लिए मैं अद्रिश नहीं होता और वो मेरे लिए अद्रिश नहीं होता जो पुरुष एकी भाव में स्थित होकर संपूर्ण भूतों में आत्म रूप से स्थित मुझ सच्चिदानंद घन वासुदेव को भजता है वो योगी सब प्रकार से बरत्ता हुआ भी मुझ में ही बरत्ता है हे अर्जुन जो योगी अपनी भाथी संपूर्ण भूतों में सम देखता है और सुक अथ्वा दुख को भी सब में सम देखता है वो योगी परमश्रेष्ट माना गया है अर्जुन बोले हे मदसुदन जो ये योगा आपने संभाव से कहा है मन के चंचल होने से मैं इसकी नित्य स्थिति को नहीं देखता हूँ क्योंकि हे श्री कृष्ण ये मन बड़ा चंचल प्रमथन सभावाला बड़ा द्रिल और बलवाल है इसलिए उसका वश्मे करना मैं वाई को रोकने की भाथे अत्यंत दुश्कर मांगता हूँ श्री कृष्ण बोली हे महाबाहु निसंदे मन चंचल और कठिंता से वश्मे होने वाला है परन्तु हे कुंती पुत्र अर्जुन ये अभ्यास और वैराग्य से वश्मे होता है जिसका मन वश्मे किया हुआ नहीं है ऐसे पुरुष्द्वारा योग दुश्प्राप्य है और वश्मे किये हुए मन वाले प्रैत्न शील पुरुष्द्वारा साधन से उसका प्राप्त होना सहज है ये मेरा मत है अर्जुन बोली हे श्रीक्रिश्म जो योग में शग्धा रखने वाला है किन्त सयमी नहीं है इस कारण जिसका मन अंतकाल में योग से विचलित हो गया है ऐसा साधक योग की सिध्ध को अर्थाद भगवत साक्षाकार को न प्राप्त होकर किस गति को प्राप्त होता है हे माहवाहो क्या वो भगवत प्राप्त के मार्ग में मोहित और आश्रय रहत पुरोष चिन्न भिन्न बादल की भाति दूनों और से भष्ट होकर नश्ट तो नहीं हो जाता हे श्रीक्रिश्म मेरे संशय को संपूर्ण रूप से छेदन करने के लिए आप ही योग्य है क्योंकि आपके सिवा दूसरा इस संशय का छेदन करने वाला मिलना संभब नहीं है श्रीक्रिश्न बोले हे पार्त उस पुरुष का न तो इस लोक में नाश होता है और न पर लोक में ही प्राप्ति के लिए कर्म करने वाला कोई भी मनुष्य दुर्गती को प्राप्त नहीं होता योग भ्रष्ट पुरुष पुर्णेमानों के लोकों को अर्थात स्वर्गाधी उत्तम लोकों को प्राप्त होकर उन में बहुत वर्षों तक निवास करके फिर शुद्ध आचरन वाले श्रीमान पुरुषों के घर में जन्म लेता है अत्वा वैराग्यवान पुरुष उन लोकों में न जाकर ज्यानवान योगियों के ही कुल में जन्म लेता है परंतु इस प्रकार का जो ये जन्म है सोज संसार में निस संदेह अत्यंत दुरलव है वहां उस पहले शरीर में संग्रह किये हुए बुद्धी संयोग को अर्थात सम बुद्धी रूप योग के संसकारों को अनायास ही प्राप्त हो जाता है और हे कुरुनन्दन उसके प्रभाव से वो फिर परमात्मा की प्राप्ति रूप सिद्धी के लिए पहले से भी बढ़कर प्रयत्म करता है वो श्रीमानों के घर में जन्म लेने वाला योग ध्रष्ट पराधीन हुआ भी उस पहले के अभ्यास से ही निसंदे भगवान की ओर आकरशित किया जाता है तथा संबुधि रूप योग का जिग्यासु भी वेद में कहे हुए सकाम कर्मों के फल को उलंगन कर जाता है परंतु प्रयत्म पूर्वक अभ्यास करने वाला योगी तो पिछले अनेक जन्मों के संसकार बल से इसी जन्म में संसिध्ध होकर संपूर्ण पापों से रहत हो फिर ततकाल ही परमगति को प्राप्त हो जाता है योगी तपस्वियों से श्रेष्ठ है शास्त्र ज्यानियों से भी श्रेष्ठ माना गया है और सकाम कर्म करने वालों से भी योगी श्रेष्ठ है इससे है अर्जुन तू योगी हो संपूर्ण योगियों में भी जो श्रधावान योगी मुझे में लगे हुए अंतरात्मा से मुझे को निरंतर भजता है वो योगी मुझे परमश्रेष्ट मान्य है आपने हजारों कहानिया सुनी और पढ़ी हुँगी लेकिन बेस सेलर्स मैं मन हूँ और मैं कृष्ण हूँ के लेखर दीप त्रिवेदी अपनी नई किताब 101 सदा बाहर कहानिया में सर्वकाल इन सर्वश्रिष्ट कहानियों और चिटकुनों को और भी रोचकता प्रदान करते हुए उनके गहरे साइकलोजिकल और फिलोसोफिकल पहलों को सार के रूप में अपने ही अनोखी अंदाज में समझाते हैं इस किताब में वरनित कहानिया आपको महापुर्शों, दारसुनिकों एवं वैग्यानिकों की रोमांचिक दुनिया की सैर पर ले जाती हैं जिने पढ़कर आपको ना सिर्फ मज़ा आएगा बलकि इससे आपके जीवन में आवश्चक सकारात्मत परिवर्तन भी आएगा यह किताब अंग्रेजी, हिंदी, मराची तथा गुजराती में आत्मनेस्टोर.com और सभी प्रमुख बुक्स्टोर्स तथा इकॉमर्स साइट्स पर उपलब्द है जैसे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवश्चता होती है वैसे ही मन को स्वस्थ रखने के लिए भी अच्छी मानसिक खुराकों की आवश्चता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूंगा रोज सुबह 10-20 मिनिट आँख बंद करके शानती से किता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बदल जाएगा अध्याय साथ ज्ञान विज्ञान योग श्री कृष्ण बोली हे पार्थ अनन्य प्रेम से मुझ में आसक्त चित तथा अनन्य भाव से मेरे परायन होकर योग में लगा हुआ तू जिस प्रकार से संपून विभूती बल अईश्वर्यादी गुणों से युक्त सब के आत्म रूप मुझ को संशय रहित जानेगा उसको सुन मैं तेरे लिए इस विज्ञान सहित तत्व ज्ञान को संपून तया कहूंगा जिसको जानकर संसार में फिर और कुछ भी जानने योग शेश नहीं रह जाता हजारों मनुश्यों में से कोई एक मेरी प्राप्ति के लिए यत्म करता है और उन यत्म करने वाले योगियों में भी कोई एक मेरे परायर होकर मुझ को तत्व से अर्थार्थ यथार्थ रूप से जानता है प्रित्वी, जल, अग्न, वाई, आकाश, मन, बुद्धी और अहंकार भी इस प्रकार ये आठ प्रकार से विभाजित मेरी प्रकृती है ये आठ प्रकार के भेडों वाली तो अपरा, अर्थात मेरी जड़ प्रकृती है और हे महाबाहु, इससे दूसरी को, जिससे ये संपूर जगत धारण किया जाता है मेरी जीव रूपा, परा, अर्थात, चेतन प्रकृती जान हे अर्जुन, तु ऐसा समझ, कि संपूर भूत इन दोनों प्रकृतियों से ही उत्पन्न होने वाले है और मैं संपूर जगत का प्रभाव तथा प्रलय हूँ, अर्थात, संपूर जगत का मूल कारण हूँ हे धनन्जय, मुझसे भिन्द, दूसरा कोई भी परम कारण नहीं है ये संपूर जगत सूत्र में सूत्र के मनियों के सत्रिश, मुझमें गुथा हुआ है हे अर्जुन, मैं जल में रस हूँ, चंद्रमा और सूर्य में प्रकाश हूँ, संपूर वेदों में ओमकार हूँ, आकाश में शब्द और पुरुषों में पुरुषत्व हूँ मैं प्रित्वी में पवित्र गंद और अगनी में तेज हूँ तथा संपून भूतों में उनका जीवन हूँ और तपस्वियों में तप हूँ हे अर्जुन तू संपून भूतों का सनातन बीच मुझको ही जान मैं बुद्धिमानों की बुद्धी और तेचस्वियों का तेज हूँ हे भरत्ष्रेष्ट मैं बलवानों का आसकती और कामनाओं से रहित बल अर्थात सामर्थ्य हूँ और सब भूतों में धर्म के अनुकूल अर्थात शास्त्र के अनुकूल काम हूँ और भी जो सत्व गुण से उत्पन्न होने वाले भाव है और जो रजो गुण से तथा तमो गुण से होने वाले भाव है उन सब को तू मुझसे ही होने वाले है ऐसा जाँ परन्तु वास्तम में उनमें मैं और वे मुझमें नहीं है गुणों के कार्य रूप सात्विक, राजस और तामस इन तीनों प्रकार के भावों से ये सारा संसार प्राणी समुदाय मोहित हो रहा है इसी लिए इन तीनों गुणों से परे मुझह विनाशी को नहीं जानता क्योंके ये अलौकिक अठात अतिया धुत्रिगुणमई मेरी माया बड़ी दुस्तर है परन्त जो पुरुष केवन मुझको ही निरंतर भजते हैं वे इस माया का उलंगन कर जाते हैं अठात संसार से तर जाते हैं माया के द्वारा जिनका ज्यान हरा जा चुका है ऐसे आसुर स्वभाव को धारण किये हुए मनुश्यों में लीच दूशित कर्म करने वाले मूर लोग मुझको नहीं भजते हे भरत्वन्शियों में श्रेष्ट अर्जुन उत्तम कर्म करने वाले अर्थार्थी, आर्थ, जिग्यासु और ज्यानी ऐसे चार प्रकार के भक्त जन मुझको भजते हैं। उनमें नित्य मुझ में एकी भाव से स्थित अनन्य प्रेम भक्ती वाला ज्यानी भक्त अतिउत्तम हैं। क्योंके मुझको तत्व से जानने वाले ज्यानी को मैं अत्यंत प्रिय हूँ। ये सभी उदार हैं। परंतु ज्यानी तो साक्षात मेरा स्वरू भी है। ऐसा मेरा मत है। क्योंके वो मदगत, मन बुद्धिवाला, ज्यानी भक्त, अतिउत्तम गती स्वरू मुझ में ही अच्छी प्रकार स्थित है। बहत जन्मों के अंत के जन्म में तत्व ज्यान को प्राप्त पुरुष सब कुछ वासुदेव ही है। इस प्रकार मुझ को भजता है। वो महात्मा अत्यंत दुर्लव है। उन उन धोगों की कामना द्वारा जिनका ज्यान हरा जा चुका है। वे लोग अपने स्वभाव से प्रेरित होकर उस उस नियम को धारण करके अन्य देवताओं को भजते हैं। अत्हात पूझते हैं। जो जो सकाम भगत जिस जिस देवता के स्वरूप को श्रद्धा से पूझना चाहता है। उस उस भगत की श्रद्धा को मैं उसी देवता के प्रति स्थिर करता हूँ। वो पुरुष उस श्रद्धा से युक्त होकर उस देवता का पूजन करता है और उस देवता से मेरे ध्वारा ही विधान किये हुए उन इच्छित भुगों को निस्सन्देह प्राप्त करता है परन्तु उन अल्प बुद्धिवानों का वो फल नाशवान है तथा वे देवताओं को पूजने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं और मेरे भक्त चाहे जैसे ही भजे अन्त में वे मुझको ही प्राप्त होते हैं बुद्धिहीन पुरुष मेरे अनुत्तम अविनाशी परम भाव को न जानते हुए मन इंद्रियों से परे मुझ सच्चिदानंद घन परमात्मा को मनुष्य की भाती जन्व कर व्यक्ति भाव को प्राप्त हुआ बाते हैं अपनी योग माया से चिपा हुआ मैं सबके प्रत्यक्ष नहीं होता इसलिए ये अज्ञानी जनसमुदाए मुझ जन्म रहित अविनाशी परमेश्वर को नहीं जानता अथार मुझको जन्मने मरने वाला समझता है हे अर्जुन पूर्व में व्यतीत हुए और वर्तमान में स्थित तथा आगे होने वाले सब भूतों को मैं जानता हूँ परन्तु मुझको कोई भी श्रधा भक्ति रहित पुरुष नहीं जानता हे भरत्वन्शी अर्जुन संसार में इच्छा और द्वेश से उपन अग्यता को प्राप्त हो रहे हैं परन्तु निश्काम भाव से श्रेष्ठ कर्मों का आचरण करने वाले जिन पुरुषों का पाप नश्ट हो गया है वे राग द्वेश जनित द्वन्व रूप मोह से मुक्त दिर निश्चई भक्त मुझको सब प्रकार से भजते हैं जो मेरे शरण होकर जरा और मरण से छूटने के लिए यत्म करते हैं वे पुरुष उस ब्रह्म्न को संपूर अध्यात्म को संपूर कर्म को जानते हैं जो पुरुष अधिभूत और अधिदैव के सहित तथा अधियग्य के सहित मुझे अंतकाल में भी जानते हैं वे युक्त चित वाले पुरुष मुझे जानते हैं अठात प्राप्त हो जाते हैं जिस कृष्ण को राधा से एक पल की जुदाई तक बरदाश नहीं थी उस कृष्ण को अपनी प्यारी राधा से हमेशा के लिए क्यू बिछडना पड़ा क्यू दोनों जीवन के 90 वर्ष तक एक दूसरे से नहीं मिल पाए क्या थी दोनों की मजबूरी बड़ ये बेस सेलिंग लेखक दीप्त्रिवेदी द्वारा लेखित मैं कृष्ण हूँ ये किताब अंग्रेजी हिंदी तथा गुजराती में सभी प्रमुक बुक स्टोर्स और ई-कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध हैं जैसे शरीर को स्वस्त रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवशक्ता होती है वैसे ही मन को स्वस्त रखने के लिए भी अच्छी मानसिक खुराकों की आवशक्ता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूँगा रोज सुबह दस बीस मिनिट आख बंद करके शानती से गीता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बदल जाएगा अध्याए आठ अक्षर ब्रह्म योग अर्जिन बोली हे पुरुशोत्तम वो ब्रह्म क्या है अध्यात्म क्या है कर्म क्या है अधिभूत नाम से क्या कहा गया है और अधिदैवकस को कहते है ये मदुसूदन यहां अधिय की कौन है और वो इस शरीर में कैसे है तथा युक्त चित्त वाले पुरुशों द्वारा अंत समय में आप किस प्रकार जानने में आते हैं श्रीक्रिश ने बोली परमक्षर ब्रह्म है अपना स्वरूप अर्थार जीवात्मा आध्यात्म नाम से कहा जाता है तथा भूतों के भाव को उत्पन्द करने वाला जो त्याग है वो कर्म नाम से कहा गया है उत्पत्ति विनाश धर्म वाले सब पदार्थ अधिभूत है हिरन्य मैं पुरुष अधिदैव है और हे देवधारियों में श्रेष्ट अर्जुन इस शरीर में मैं वासुदेव ही अंतर्यामी रूप से अधियग्य हूँ जो पुरुष अनंतकाल में भी मुझको ही स्मरण करता हुआ शरीर को त्याग कर जाता है वो मेरे साक्षात स्वरूप को प्राप्त होता है इसमें कुछ भी संशन नहीं है हे कुंति पुत्र अर्जुन ये मनुश्य अन्तकाल में जिस जिस भी भाव को स्मरण करता हुआ शरीर का त्याग करता है उस उसको ही प्राप्त होता है क्योंकि वो सदा उसी भाव से भावित रहा है इसलिए हे अर्जुन तू सब समय में निरंतर मेरा स्मरण कर और युद्ध भी कर इस प्रकार मुझमें अर्पन किये हुए मन बुद्धी से युक्त होकर तू निस्संदे मुझको ही प्राप्त होगा हे पार्थ ये नियम है कि परमेश्वर के ध्यान के अभ्यास रूप योग से युक्त दूसरी और न जाने वाले चित्त से निरंतर चिंतन करता हुआ मनुष्य परम प्रकाश रूप दिव्व पुरुष को अर्थाथ परमेश्वर को ही प्राप्त होता है जो पुरुष, सर्वग्य, अनादी, सबके नियंता, सूक्ष्म से भी अतिसूक्ष्म, सबके धारण पोशन करने वाले अचिंत्य स्वरूप, सूर्य के सद्रिश, नित्य चेतन, प्रकाश रूप और अविद्या से अतिपरे, शुध सच्चिदानंद घन परमेश्वर का स स्मरन करता है, वो भक्ति युक्त पुरुष, अंतकाल में भी योग बल से भिकुटी के मध्य में प्राण को अच्छी प्रकार स्थापित करके, फिर निश्चल मन से स्मरन करता हुआ, उस दिव्य स्वरूप परम पुरुष परमात्मा को ही प्राप्त होता है, वेद के जा जनने वाले विद्वान, जिस सच्चिदानंद घन रूप परमपद को अविनाशी कहते हैं, आसक्ति रहित यत्नशील सन्यासी महात्मा जन जिसमें प्रवेश करते हैं, और जिस परमपद को चाहने वाले ब्रह्मचारी लोग ब्रह्मचर्य का आचरण करते हैं, उस परमप को मैं तेरे लिए संक्षेप से कहूंगा सब इंद्रियों के द्वारों को रोक कर तथा मन को रिदेश में स्थिर करके फिर उस जीते हुए मन के द्वारा प्रान को मस्तक में स्थापित करके परमात्मा संबंधी योगधारणा में स्थित होकर जो पुरुश ओम इस एक स्थु स्वरूप मुझ निर्गुन ब्रह्म का चिंतन करता हुआ शरीर को त्याक कर जाता है वो पुरुश परमगति को प्राप्त होता है हे अर्जुन जो पुरुष मुझ में अनन्य चित्त होकर सदा ही निरंतर मुझ पुरुषोतम को स्मरण करता है उस नित्य निरंतर मुझ में युक्त हुए योगी के लिए मैं सुलव हूँ अर्थात उसे सहजी प्राप्त हो जाता हूँ परम सिध्धि को प्राप्त महात्मा जन मुझ को प्राप्त होकर दुखों के घर एवं क्षणभंगुर पुनर जन को नहीं प्राप्त होते हे अर्जुन ब्रह्म लोग परियंत सब लोग पुनरावर्ती है परन्तु हे कुंती पुत्र मुझको प्राप्त होकर पुनर्जन नहीं होता क्योंकि मैं कालातीत हूँ और ये सब ब्रह्माधी के लोग काल के द्वारा सीमित होने से अनित्य है ब्रह्मा का जो एक दिन है उसको एक हजार चतुर्यूगी तक की अवधिवाला और रात्री को भी एक हजार चतुर्यूगी तक की अवधिवाली जो पुरुष तत्व से जानते है वे योगी जन काल के तत्व को जानने वाले है संपूर्ण चराचर भूत गण ब्रह्मा के दिन के प्रवेशकाल में अव्यक्त से अर्थात ब्रह्मा के सूक्ष्म शरीर से उत्पन होते है और ब्रह्मा की रात्री के प्रवेशकाल में उस अव्यक्त नामक ब्रह्मा के सूक्ष्म शरीर में लीन हो जाते है हे पार्त वही ये भूत समुदाय उत्पन्न हो होकर प्रकृती के वश में हुआ रात्री के प्रवेशकाल में लीन होता है और दिन के प्रवेशकाल में फिर उत्पन्न होता है उस अव्यक्त से भी अतिपरे दूसरा अर्थात विलक्षन जो सनातन अव्यक्त भाव है वो परम दिव्य पुरुष सब भूतों के नश्ट होने पर भी नश्ट नहीं होता जो अव्यक्त अक्षन इस नाम से कहा गया है उसी अक्षर नामत अव्यक्त भाव को परम गती कहते हैं तथा जिस सनातन अव्यक्त भाव को प्राप्त होकर मनुष्य वापस नहीं आते वो मेरा परम धाम है हे पार्त जिस परमात्मा के अंतरगत सर्वभूत हैं और जिस सच्चिदानंद घन परमात्मा से ये समस्त जगत परिपूर है वो सनातन अव्यक्त परम गुरुष्तो अनन्य भक्ती से ही प्राप्त होने योग्य है हे अर्जुन जिस काल में शरीर त्याग कर गए हुए योगी जन तो वापस न लोटने वाली गती को और जिस काल में गए हुए वापस लोटने वाली गती को ही प्राप्त होते हैं उस काल को अर्थात दोनों मार्गों को कहूंगा जिस मार्ग में जोतिर मैं अग्मी अभिमानी देवता है दिन का अभिमानी देवता है शुक्ल पक्ष का अभिमानी देवता है और उत्तरायन के छे महीनों का अभिमानी देवता है उस मार्ग में मर कर गये हुए ब्रह्म वेत्ता योगी जन उपर युक्त देवताओं द्वारा क्रम से ले जाए जाकर ब्रह्म को प्राप्त होते हैं जिस मार्ग में धुमा भिमानी देवता है रात्री अभिमानी देवता है तथा कृष्न पक्ष का अभिमानी देवता है और दक्षनायन के छे महीनों का अभिमानी देवता है उस मार्ग में मर कर गया हुआ सकाम कर्म करने वाला योगी उपर्युक्ट देवताओं द्वारा क्रम से ले गया हुआ चंद्रमा की जोती को प्राप्त होकर स्वर्ग में अपने शुब कर्मों का फल भोग कर वापस आता है क्योंके जगत के ये दो प्रकार के शुपी और क्रिश्न अर्थात देवयान और पित्रियान मार्ग सनातन माने गये हैं इन में एक के द्वारा गया हुआ जिससे वापस नहीं लाटना पड़ता उस परमगति को प्राप्त होता है और दूसरे के द्वारा गया हुआ फिर वापस आता है अर्थात जन्म मृत्यू को प्राप्त होता है हे पार्थ इस प्रकार इन दोनों मार्गों को तत्व से जानकर कोई भी योगी मोहित नहीं होता इस कारण हे अर्जुनी तू सब काल में समबुध्धी रूप योग से युक्त हो अर्थात निरंतर मेरी प्राप्ति के लिए साधन करने वाला हो योगी पुरुष इस रहस्य को तत्व से जानकर वेदों के पढ़ने में तथा यग्य, तप और दानादी के करने में जो पुन्यफल कहा है उन सब का निस्संदेह उन्लंगन कर जाता है और सनातन परंपद को प्राप्त होता है मैं मन हूँ आपके जीवन के सुक और सफलता का मुख्य आधार माना मैं थोड़ा नटखट और कॉम्पलिकेटिड हूँ परंतु मैं आपकी बुद्धी से कई गुना शक्ति शाली भी हूँ मुझे जाना भी जा सकता है तथा मुझ पर मियंत्रन भी पाया जा सकता है एक बार मुझे जाना फेर क्या सफलता ही सफलता मेरा जादू समझने के लिए पढ़िए मैं मन हूँ आज ही खरीदें ये किताब आत्मनीस्टो डॉट कॉम पर अप्लब्ध है जैसे शरीर को स्वस्त रखने के लिए अच्छी खुराक और एकसाइस की आवशक्ता होती है वैसे ही मन को स्वस्त रखने के लिए भी अच्छी मानसिक खुराकों की आवशक्ता होती है और भगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूँगा रोज सुबह दस बीस मिनिट आख बंद करके शानती से किता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बदन जाएगा अध्याए नौ राजबिद्या राजगुह्यम योग श्री कृष्ण बोली तुझ दोश द्रिष्टी रहित भक्त के लिए इस परम गोपनिय विज्ञान सहित ज्यान को पुनह भली भाती कहूँगा जिसको जानकर तु दुख रूप संसार से मुक्त हो जाएगा ये विज्ञान सहित ज्यान सब विद्याओं का राजा सब गोपनियों का राजा अति पवित्र अति उत्तम प्रत्यक्ष फलवाला धर्म योग्त साधन करने में बड़ा सुगम और अविनाशी है हे परंतक इस उपर्युक्त धर्म में शद्धा रहित पुरुष मुझको नप्राप्त होकर मृत्ति रूप संसार चक्र में भ्रमन करते रहते हैं मुझ निराकार परमात्मा से ये सब जगत जल से बरफ के सद्रिश परिपूर है और सब भूत मेरे अंतरगत संकल्प के आधार स्थित हैं किन्तु वास्तव में मैं उनमें स्थित नहीं हूँ वे सब भूत मुझ में स्थित नहीं हैं किन्तु मेरी इश्वरिय योग शक्ति को देख कि भूतों का धारन पोशन करने वाला और भूतों को उत्पन करने वाला भी मेरा आत्मा वास्तम में भूतों में स्थित नहीं है जैसे आकाश से उत्पन सर्वत्र विचरने वाला महान वायू सदा आकाश में ही स्थित है वैसे ही मेरे संकल्प द्वारा उत्पन होने से संपूर्ण भूत मुझ में स्थित है ऐसा जान हे अर्जुन कल्पूं के अंत में संभूत मेरी प्रकृती को प्राप्त होते हैं अर्थात प्रकृती में लीन होते हैं और कल्पों के आदी में उनको मैं फिर रचता हूँ अपनी प्रकृती को अंगी कार करके स्वभाव के बल से परतंत्र हुए इस संपूर्ण भूत समुदाय को बार बार उनके कर्मों के अनुसार रचता हूँ हे अर्जुन उन कर्मों में आसकती रहित और उदासीन के सद्रिश स्थित मुझ पर मात्मा को वे कर्म नहीं बानते हे अर्जुन मुझ अधिश्ठाता के सकाश से प्रकृती चराचर सहित सर्व जगत को रचती है और इस हे तुसे ही ये संसार चक्र घूम रहा है मेरे परंभाव को नजानने वाले मूढ लोग मनुष्य का शरीर धारन करने वाले मुझ संपून भूतों के महानीश्वर को तुच्छ समझते हैं अर्थात अपनी योग माया से संसार के उध्धार के लिए मनुष्य रूप में विचरते हुए मुझ परमेश्वर को साधारन मनुष्य मानते हैं वे व्यर्थ आशा, व्यर्थ कर्म और व्यर्थ क्यान वाले विक्षिप्त चित अज्ञानी जन, राक्षसी, आसुरी और मोहिनी प्रकृती को ही धारन किये रहते हैं परंतु हे कुंती पुत्र, दैवी प्रकृती के आश्रित महात्मा जन, मुझको सब भूतों का सनातन कारण, और नाश्रहित अक्षर स्वरूप जानकर, अनन्य मन से युक्त होकर, निरंतर भजते हैं वे द्रणिष्टे वाले भक्त जन, निरंतर मेरे नाम और गुणों का कीर्टन करते हुए, तथा मेरी प्राप्ती के लिए यत्म करते हुए, और मुझको बार बार प्रणाम करते हुए, सदा मेरे ध्यान में युक्त होकर, अनन्य प्रेम से मेरी उपासना करते हैं दूसरे ज्यान योगी, मुझ निर्गुन निराकार ब्रह्म का ज्यान यग्य के द्वारा अभिन भाव से पूजन करते हुए भी, मेरी उपासना करते हैं और दूसरे मनुष्य बहुत प्रकार से स्थित मुझ विराड़ स्वरूप परमेश्वर की प्रिथक भाव से उपासना करते हैं क्रतु मैं हूँ, यग्य मैं हूँ, स्वधा मैं हूँ, अवशधी मैं हूँ, मंत्र मैं हूँ, घृत मैं हूँ, अग्नी मैं हूँ और हवन रूप क्रियाधी मैं ही हूँ इस संपूर जगत का धाता अर्था धारन करने वाला एवं कर्मों के फल को देने वाला पिता, माता, पितामः, जानने योग्य पवित्र आउंकार तथा रिगवेद, सामवेद और यजुरवेद भी मैं ही हूँ प्राप्त होने योग्य परंधाम, भरन पोशन करने वाला सबका स्वामी, शुभाशुव का देखने वाला, सबका वासस्थान, शरन लेने योग्य, प्रत्युकार न चाहकर हित करने वाला, सबकी उत्पत्ती प्रलय का हेतु, स्थितिका आधार, निधान, और अविनाशी का परण भी मैं ही हूँ, मैं ही सूर्य रूप से तपता हूँ, वर्षा का आकर्षन करता हूँ और उसे बरसाता हूँ, हे अर्जुन, मैं ही अम्रित और लित्य हूँ, और सत असत भी मैं ही हूँ. तीनों वेदों में विधान किये हुए सकाम कर्मों को करने वाले सोम रस को पीने वाले पाप रहित पुरुष मुझको यग्यों के द्वारा पूज कर स्वर्ग की प्राप्ति चाहते हैं वे पुरुष अपने पुर्णयों के फल रूप स्वर्ग लोग को प्राप्त होकर स्वर्ग में दिव्य देवताओं के भोगों को भोगते हैं वे उस विशाल स्वर्ग लोग को भोग कर पुर्णयक्षिर होने पर मृत्यु लोग को प्राप्त होते हैं इस प्रकार स्वर्ग के साधन रूप तीनों वेदों में कहे हुए सकाम कर्म का आशरय लेने वाले और भोगों की कामना वाले पुरुश बार बार आवागमन को प्राप्त होते हैं अर्थात पुर्ण के प्रभाव से स्वर्ग में जाते हैं और पुर्ण क्षीर होने पर मृत्य लोप में आते हैं जो अनन्य प्रेमी भक्त जन मुझ परमेश्वर को निरंतर चिंतन करते हुए निशकाम भाव से भजते हैं उन नित्य निरंतर मेरा चिंतन करने वाले पुरुषों का योगक्षेम मैं स्वयम प्राप्त कर देता हूँ हे अर्जुन यद्यपी श्रद्धा से युक्त जो सकाम भक्त दूसरे देवताओं को पूजते हैं वे भी मुझको ही पूजते हैं किन्तून का वो पूजन अविधी पूर्वक अर्थात अज्यान पूर्वक है क्योंके संपूर यग्यों का भोक्ता और स्वामी भी मैं ही हूँ परंतु वे मुझ परमेश्वर को तत्व से नहीं जानते इसी से गिरते हैं अर्थात पुनरजन को प्राप्त होते हैं देवताओं को पूजने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं, पितरों को पूजने वाले पितरों को प्राप्त होते हैं, भूतों को पूजने वाले भूतों को प्राप्त होते हैं, और मेरा पूजन करने वाले भक्त मुझको ही प्राप्त होते हैं, इसलिए मेरे भक्तों क पुनर्जन नहीं होता जो कोई भक्त मेरे लिए प्रेम से पत्र पुष्प फल जल्लादी अर्पन करता है उस शुद्ध बुद्धि निश्काम प्रेमी भक्त का प्रेम पूर्वक अर्पन किया हुआ वह पत्र पुष्पादी मैं सगुन रूप से प्रकट होकर प्रीती सहित खाता हूं हे अर्जुन तू जो कर्म करता है जो खाता है जो हवन करता है जो दान देता है और जो तब करता है वो सब मेरे अर्पन कर इस प्रकार जिसमें समस्त कर्म मुझ भगवान के अर्पन होते हैं ऐसे सन्यास योग से युक्त चित्त वाला तू शुभाशुब कर्म बंधन से मुक्त हो जाएगा और उनसे मुक्त होकर मुझको ही प्राप्त होगा मैं सब भूतों में समभाव से व्यापक हूँ न कोई मेरा अप्रिय है और न प्रिय है परन्त जो भग मुझको प्रेम से भजते हैं वे मुझ में हैं और मैं भी उनमें प्रत्यक्ष प्रकट हूँ। यदि कोई अतिशय दुराचारी भी अनन्य भाव से मेरा भक्त होकर मुझको भजता है, तो वो साधु ही मानने योग्य है, क्योंकि वो यथार्थ निश्चे वाला है। अर्थात उसने भली भावती निश्चे कर लिया है कि परमेश्वर के भजन के समान अन्य कुछ भी नहीं है। वो श्रीग्र ही धर्मात्मा हो जाता है और सदा रहने वाली परमशांति को प्राप्त होता है। हे अर्जुन, तु निश्चय पूर्वक सत्य जान के मेरा भक्त नश्ट नहीं होता। हे अर्जुन, स्त्री, वैश, शूत्र तथा पाप योनी चांडाल आदी जो कोई भी हों, वे भी मेरे शरण होकर परमगति को ही प्राप्त होते हैं। फिर इसमें तो कहना ही क्या है, जो पुर्णेशील ब्राहमण तथा राजरशी भक्त जन मेरी शरण होकर परमगति को प्राप्त होते हैं। इसलिए तु सुख रहिद और शनभंगुर इस मनुष्य शरीर को प्राप्त होकर निरंतर मेरा ही भजन कर। मुझमें मन वाला हू, मेरा भक्त बन, मेरा पूजन करने वाला हू, मुझको प्रणाम कर। इस प्रकार आत्मा को मुझमें नियुक्त करके, मेरे परायान होकर, तु मुझको ही प्राप्त होगा। आपने हजारों कहानिया सुनी और पढ़ी हूंगी लेकिन बेस्सलर्स मैं मन हूँ और मैं कृष्णा हूँ के लेखक धीप त्रिवेदी अपनी नई किताब 101 सदा बाहर कहानिया में सर्वकाल इन सर्वश्रिष्ट कहानियों और चिटकुनों को और भी रोचकता प्रदान करते हुए उनके गहरे साइकलोजिकल और फिलोसोफिकल पहलों को सार के रूप में अपने ही अनोखी अंदाज में समझाते हैं इस किताब में वरनित कहानियां आपको महापुर्शों, दारसुनिकों एवं वैग्यानिकों की रोमांचिक दुनिया की सैर पर ले जाती हैं जिने पढ़कर आपको ना सिर्फ मजा आएगा बलकि इससे आपके जीवन में आवश्चक सकारात्मत परिवर्तन दियाएगा यह किताब अंग्रेजी, हिंदी, मराथी तथा गुजराती में आत्मनिस्टोर.com और सभी प्रमुख बुक्स्टोर्स तथा ई-कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध है जैसे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवश्चता होती है वैसे ही मन को स्वस्थ रखने के लिए भी अच्छी मानसिक खुराकों की आवश्चता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूंगा रोज सुबह 10-20 मिनिट आख बंद करके शानती से किता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बगन जाएगा अध्याय दस विभूति योग श्री कृष्ण बोली हे महबावो फिर भी मेरे परम रहस्य और प्रभाव युक्त वचन को सुन जिसे मैं तुझ अतिशय प्रेम रखने वाले के लिए हित की इच्छा से कहूंगा मेरी उत्पत्ति को अर्थात लीला से प्रकट होने को न देवता लोग जानते हैं और न महरिशी जन ही जानते हैं क्योंकि मैं सब प्रकार से देवताओं और महरिश्यों का भी आदिकारण हूँ जो मुझको अजन्मा अर्थात वास्तव में जन्म रहित अनादी और लोकों का महा नीश्वर तत्व से जानता है वो मनुष्यों में ज्यानवान पुरुष संपून पापों से मुक्त हो जाता है निश्चय करने की शक्ति यथार्थ ज्यान असम्मूर्ता ख्रमा सत्य इंड्रियों का वश्मे करना मन का निग्रह तथा सुख दुख उत्पत्ति प्रलै और भय अभय तथा अहिंसा समता संतोश तप दान कीर्ती और अब कीर्ती ऐसे ये प्राणियों के नाना प्रकार के भाव मुझसे ही होते हैं सात महरिशी जन चार उनसे भी पूर्व में होने वाले सनकादी तथा स्वायम भुवादी चौदह मनू ये मुझ में भाव वाले सब के सब मेरे संकल्प से उत्पन्न हुए हैं जिनकी संसार में ये संपूर्ण प्रजा है जो पुरुष मेरी इस परमैश्वर्य रूप विभूती को और योग शक्ति को तत्व से जानता है वो निश्चल भक्ति योग से युक्त हो जाता है इसमें कुछ भी संशय नहीं है मैं वासुदेव ही संपूर्ण जगत की उत्पत्ति का कारण हूँ और मुझसे ही सब जगत चेश्टा करता है इस प्रकार समझकर शद्धा और भक्ति से युक्त बुद्धिमान भक्त जन मुझ पर मेश्वर को ही निरंतर भजते हैं निरंतर मुझ में मन लगाने वाले और मुझ में ही प्राणों को अरपन करने वाले भक्त जन मेरी भक्ति की चर्चा के द्वारा आपस में मेरे प्रभाव को जानते हुए तथा गुण और प्रभाव सहित मेरा कतन करते हुए ही निरंतर संतुष्ट होते है और मुझ वासु देव में ही निरंतर रमन करते हैं। उस निरंतर मेरे ध्यान आदी में लगे हुए और प्रेम पूर्वक भजने वाले भक्तों को मैं वो तत्व ज्यान रूप योग देता हूं जिससे वे मुझको ही प्राप्त होते हैं। हे अर्जुन उनके उपर अनुग्रह करने के लिए उनके अंताकरण में स्थित हुआ मैं। स्वयम ही उनके अज्यान जनित अंधकार को प्रकाश मैं तत्व ज्यान रूप दीपक के द्वारा नश्ट कर देता हूं। अर्जुन बोली। जो कुछ भी मेरे प्रतियाब कहते हैं इस सब को मैं सत्य मानता हूं। हे भगवन आपके लीला में स्वरूप को न तो दानव जानते हैं और न देवदाही। हे भूतों को उद्पन करने वाले हैं। हे देवों के देव, हे जगत के स्वामी, हे पुरुशोत्तम आप स्वैम ही अपने से अपने को जानते हैं। इसलिए आप ही उन अपनी दिव्वी विभूतियों को संपूरुता से कहने में समर्द हैं, जिन विभूतियों के द्वारा आप इन सब लोगों को व्याप्त करके स्थित हैं। हे योगेश्वर, मैं किस प्रकार निरंतर चिंतन करता हुआ आपको जानो। और हे भगवन, आप किन-किन भावों में मेरे द्वारा चिंतन करने योगे हैं। हे जिनार्दन, अपनी योग शप्ति को और विभूति को फिर भी विस्तार पूर्वग गई हैं। क्योंकि आपकी अमरित्मय वचनों को सुनते हुए, मेरी द्रिप्ति नहीं होते हैं। अर्थात सुनने की उत्कंठवनी ही रहती है। श्री कृष्ण बोली। हे कुरुष्रेश्ट, अब मैं जो मेरी दिव्य विभूतियां हैं। उनको तेरे लिए प्रधानता से कहूँगा, क्योंकि मेरे विस्तार का अंत नहीं है। हे अर्जुन, मैं सब भूतों के रिदय में स्थित सब का आत्म हूँ। तथा संपूर्ण भूतों का आदि, मत और अंत भी मैं ही हूँ। मैं अधिति के बारह पुत्रों में विश्म हूँ, और जोतियों में किरणों वाला सूर्य हूँ। तथा मैं उन्चास वायू देवताओं का और नक्षत्रों का अधिपती चंद्रमा हूँ। मैं वेदों में साम वेद हूँ। देवों में इंद्र हूँ। इंद्रियों में मन हुँ और हूथ प्राणियों की चेतना अर्थात जीवन शक्ति हुँ मैं एक आदश वुद्रों में शंकर हुँ और यक्ष तथा राक्षसों में धनका स्वामी कुबेर हु मैं आठ वसुओं में अग्मी हूँ और शिखर वाले पर्वतों में सुमेरू पर्वत हूँ पुरोहितों में मुख्या प्रिहस्पती मुझको जाँ हे पार्त मैं सेना पतियों में सकंद और चलाशयों में समुद्र हूँ मैं महर्शियों में भिगू और शब्दों में एक अक्षर अथात उंकार हूँ सब तका के यग्यों में जब यग्य और स्थिर रहने वालों में हिमाले पहाड हूँ मैं सब व्रिक्षों में पीपल का व्रिक्ष, देवर्शियों में नारद मुनी हूँ गंधर्वों में चित्रगत और सिद्धों में कपिल मुनिव। घोडों में अम्वित के साथ उत्पन होने वाला उच्चई हश्रवा नामक भुडा। श्रेश्च हाथियों में अयरावत नामक हाथी। और मनुश्यों में राजा मुझको जान। मैं शस्त्रों में वज्ज और गवों में काम धेनू हूँ शास्त्रोत रीती से संतान की उत्पत्ति का हे तू काम देव हूँ और सर्पों में सर्पराज वासुकी हूँ मैं नागों में शेशनाग और जल्चरों का अध्यपती वरुंदेवता हूँ और पितरों में अर्यमा नामक पितर तथा शासन करने वालों में यम्राज मैं हूँ मैं दैक्तियों में प्रहलार और गणना करने वालों का समय हूँ तथा पशूं में म्रिग्राज सिल और पक्षियों में मैं गरुण हूँ मैं पवित्र करने वालों में वायू और शस्त्रधारियों में श्री राम हूँ तथा मचलियों में मगर हूँ और नदियों में श्री भागी रथी गंगाजी हूँ हे अरजुन सिष्टियों का आदि और अंत तथा मध्य भी मैं ही हूँ मैं विद्याओं में अध्यात्म विद्याँ अर्थात ब्रह्म विद्याँ और परस पर विवाद करने वालों का तत्व निरणय के लिए किया जाने वाला वाद हूँ मैं अक्षरों में अकार हूँ और समासों में द्वन्व नामक समास हूँ अक्षयकार अर्थात काल का भी महाकार तथा सब और मुखवाला विरावस्वरूद सब का धारन पोशन करने वाला भी मैं ही हूँ मैं सब का लाश करने वाला मृत्यों और उत्पन्न होने वालों का उत्पत्ति हे तु हूँ तथा स्त्रियों में कीर्ति, श्रीवाक, स्मृति, मेधा, ध्रिति और शमा हूँ तथा गायन करने योग्य श्रुतियों में मैं ब्रहत्साम और छंदों में गायत्री छंद हूँ तथा महीनों में मार्ग शीर्ष और रित्मों में वसंत मैं हूँ मैं छंद करने वालों में जुआ और प्रभावशाली पुरुशों का प्रभाव हूँ मैं जीतने वालों का विजय हूँ, निश्चय करने वालों का निश्चय और सात्विक पुरुषों का सात्विक भाव हूँ व्रिश्णी वंशियों में वासुदे अर्थात मैं स्वयम तेरा सखा पांडवों में धनन्जय अर्थात तू मुनियों में वेदव्यास और कवियों में शुक्राचार्य कभी भी मैं ही हूँ मैं दमन करने वालों का दंड अर्थात दमन करने की शक्ति हूँ जीतने की इच्छा वालों की नीती हूँ गुप्त रखने योग्य भावों का रक्षक मौन हूँ आ ग्यानवानों का तत्व ग्यान मैं ही हूँ आ हे अर्चुन जो सब भूतों की उत्पत्ति का कारण है वो भी मैं ही हूँ क्योंकि ऐसा चर और अचर कोई भी भूत नहीं है जो मुझसे रहित हो हे परंतक मेरी दिव्वे विभूतियों का अंत नहीं है मैंने अपनी विभूतियों का ये विस्तार तो तेरे लिए एक देश से अर्थात संक्षेप से कहा है जो जो भी विभूतियों अर्थात अईश्वर्यययों कांतियों आशक्तियों तवस्तु है उस उसको तु मेरे देज के अंश की ही अभिव्यक्ति जान रण छोड़ने के लिए मशूर कृष्ण ने अर्जुन को महाभारत युद से भागने क्यों नहीं दिया क्या थे कृष्ण के स्वेन के रण छोड़ने के और अर्जुन को रण ना छोड़ने देने के कारण पढ़िये बेस्सेलिंग लेखाग दीप्त्रवेदी द्वारा लखेद मैं क्रिश्न हूँ ये किताब अंग्रेजी हिंदी तथा गुजराती में सभी प्रमुक बुक स्टोर्स और ई-कॉनर्स साइट्स पर उपलब है जैसे शरीर को स्वस्त रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवशक्ता होती है वैसे ही मन को स्वस्त रखने के लिए भी अच्छी मानसिक खुराकों की आवशक्ता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूँगा रोज सुबह दस बीस मिनिट आख बंद करके शानती से गीता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बदल जाएगा अध्याए 11 विश्वरूप दर्शन योग अर्जिन बोली मुझ पर अनुक्रह करने के लिए आपने जो परम गोपनिय आध्यात्म विश्यक वचन अर्थात पुद्देश कहा उससे मेरा या ज्यान नश्ट हो गया है क्योंकि हे कमा नेत्र मैंने आपसे भूतों के उत्पत्ते और प्रलें विस्तारपूरवक सुने है तथा आपकी अविनाशी महिमा भी सुनी है हे परमेश्वर आप अपने को जैसा कहते हैं ये ठीक ऐसा ही है परन्तु हे पुर्शोत्तम आपके ज्यान एश्वर्लि शक्त बल वीजि और तेज से युप्त एश्वर रूप को मैं प्रत्यक्ष देखना चाहता हूँ हे प्रभू यिद मेरे द्वारा आपका वो रूप देखा जाना शक्य है ऐसा आप मानते हैं तो हे योगेश्वर उस अविनाशी सुरूप का मुझे दर्शन कराईए श्री कृष्ण बोले हे पार्त अब तु मेरे सैक्डों हजारों नाना प्रकार के आ नाना वर्ण तथा नाना आक्रति वाले अलाखिक रूपों को देख हे भरत्वन्शी अर्जुन तु मुझमे आदित्यों को अर्थात अदिति के द्वादश पुत्रों को आठ वसुओं को एकादश रूद्रों को दोनों अश्विली कुमारों को आउ उन्चास मर्दगणों को देख तथा और भी बहुत से पहले नदेखे हुए आश्चर्य मैरूपों को देख हे अर्जुन अब इस मेरे शरीर में एक जगा स्थित चराचार सहित संपूर्ण जगत को देख तथा और भी जो कुछ देखना चाता है सो देख परन्तु मुझको तू इन अपने प्राकृत नेत्रो द्वारा देखने में निस्संदेह समर्थ नहीं है इसी से मैं तुझे दिव्य अर्थात अलावकिक चक्षु देता हूँ इस से तू मेरी इश्वरी ये योग शक्ति को देख संजे बोली हे राजन महा योगेश्वर और सब पापों के नाश करने वाले भुणवान में इस प्रकार कहकर उसके पश्चात अर्जुन को परम एश्वरी योग्त दिव्य स्वरूप दिखला रहे अनेक मुख और मेत्रों से योग्त अनेक अधवत दर्शनों वाले बहुत से दिव्य मुशनों से योग्त और बहुत से दिव्य शस्त्रों को हाथों में उठाये हुए दिव्य माला और वस्त्रों को धारन किये हुए और दिव्य गंद का सारे शरीर में लेब किये हुए सब प्रकार के आश्चरियों से योग्त सीमा रहित और सब और मुफ्त किये हुए विराट स्वरूप परम देव परमेश्वर को अर्जुन ने देखा आकाश में हजास सूर्यों के एक साथ उदै होने से उत्पन जो प्रकाश हो वो भी उस विश्वरूप परमात्मा के प्रकाश के सिद्रश्च कदाचित ही हो जगह स्थित देखा उसके अनंतर वियाश्चिर सी चकित और पुलकित शरीर अर्जुन प्रकाश में विश्वरूप परमात्मा को शद्धा भक्ति सहित सिर से प्रणान करको हाथ जोड़ कर बोले हे देव मैं आपके शरीर में संपूर देवों को तथा अनेक भूतों के समुदायों को कमल के आसन पर विराजित ब्रह्मा को महादेव को और संपूर रिश्यों को तथा दिभी संपूर को देखता ही हे संकूर्ण विश्व के स्वामिन आपको अनेक भजा पेट, मुख और नेत्रों से युख्थ तथा सब और से अनंत रूपों वाला देखता हूँ हे विश्व रूप मैं आपके न अंत को देखता हूँ न मध्ध को और न आदिको ही आपको में मुकुट युख्थ, गदा युख्थ और चक्र युख्थ तथा सब और से प्रकाश्वान तेज की पुंच, प्रज्जोलित अगने और सूरी के सद्रिश जोत युख्थ, कठिंता से देखे जाने युग की और सब और से अप्रमेयस युख्थ देखता हूँ आप ही जानने योग की परमक्षक अर्थात परग्रम परमात्मा हैं आप ही इस जगत के परमाश्रें हैं आप ही अनादी धर्म के रक्षक हैं और आप ही अगनाशी सनातन पुरुष हैं ऐसा मेरा मत है आपको आदे अंत और मध्ध से रहित अनन्त सामर्थ से युख्थ अनन्त भजावाले चंद्र सूर्य रूप नेत्रों वाले प्रज्जुलित अगनी रूप मुखवाले और अपने तेज से इस जगत को संतप्थ करते हुए देखता हूँ हे महात्मन ये स्वर्ग और प्रित्वी के बीच का संपूर्णा आगाश तथा सब दिशाय एक आपसे ही परिपून अगे तथा आपके इस अलोकिक और भिलकर रूप को देखकर तीनों लोग अतिवथा को प्राप्थ हो रहे वे ही देवताओं के समूह आप में प्रवेश करते हैं और कुछ बैभीत होकर हाथ जोड़े आपके नाम और गुणों का उच्छारण करते हैं तथा महरशिक और सिद्धों के समूदाय कन्यान हो ऐसा देखर उत्तम उत्तम स्थोत्रों द्वारा आपकी स्थुति करते हैं जो ग्यार है रुद्र और बार है आदित्ति तथा आठ वसुद, साध्यगण, विश्वेदेव, अश्वनी कुमार, तथा मरुदगण और पित्रों का समूदाय तथा गंधर्व, यक्ष, और सिद्धों के समुदाय वे सभी विश्मित होकर आपको देखते हैं। आकाश को स्पर्ष करने वाले दैदीप्यमान, अनेक वरणों से युक्त, तथा फ्हलाय हुए मुख और प्रकाशमान विशाल नेत्रों से युक्त आपको देखकर, भैवीत अंपहकरण वाला मैं, धीरच और शांति नहीं पाता हूँ। इसलिए हे देवेश, हे जगन्निवास आप प्रसन्द कोुँ। वे सवीध रतराष्ट के पुत्र, राजाओं के समुदाय सहित, आप में प्रवेश का बहे देए। और भीश्म पितामा, त्रुनाचारिय, तथा वो करण और हमारे पक्षके वी प्रधान युद्धाओं के सहित, सब के सब आपके दाओं के कारण, विकराल भैयानक मुखों में बड़े वेक से दौरते हुए प्रवेश कर रहे है। और कई एक चूरण हुए सिरों सहित, आपके दाओं के बीच में लगे हुए दीख रहे है। जैसे नदियों के बहुत से जल के प्रवाः, स्वाभाविक ही समुद्र के ही समुख दौरते हैं। अर्थात समुत्र में प्रवेश करते हैं, वैसे ही वेर नर्लोग के वीर भी आपके प्रजुलित मुखों में प्रवेश करते हैं। कर्जुलित मुखों द्वारा ग्रास करते हुए सब और से बार बार चाट रहें। हे विश्णों, आपका उग्र प्रकाश संपूर्ण जगत को तेज के द्वारा परिपूर्ण करके दपा रहें। मुझे बद्याएं कि आप उग्र रूप वाले कौन हैं। हे देवों में श्रेष्ट, आपको नमस्कार हूँ। आप प्रसन्न होईए। आदि गुरुष, आपको मैं विशेश रूप से जानना चाटता हूँ। क्योंकि मैं आपकी प्रवृत्य को नहीं जानता। मैं लोकों का नाश करने वाला बढ़ा हुआ महाकाल हूँ। इस समय इन लोकों को नश्ट करने के लिए प्रवृत्त हुआ। इसलिए जो प्रतिपक्षियों की सेना में स्धित योधा लोग हैं। वे सब तेरे बिना भी नहीं रहेंगे। अर्थात तेरे युद्ध न करने पर भी इन सब का नाश हो जाएगा। अतयव तु उठ यश्प्राप्त कर आशत्रों को जीत कर धन धाने से संपन्न रज्य को हो। ये सब शूरवीर पहले ही से मेरे ही द्वारा मारे हुए हैं। हे सब विसाचिन तू तो केवल निमित मात्र बन जा। द्रोणाचार्य और भीश्म पितामा तथा जैद्रत और कर्ण। तथा और भी बहुत से मेरे द्वारा मारे हुए शूरवीर योधाओं को तू मार। भय मत कर। निस्सन दे। तू युद्ध में वैरियों को जीतेगा। इसलिए युद्ध कर। संजे बोली। केश्व भगवान के इस वचन को सुनकर मुकुडधारी अर्जुन हाथ जोड़कर कांपता हुआ नमस्कार करके। फिर भी अत्यंत भयभीत होकर प्रणाम करके। भगवान श्री कृष्ण के प्रती कत्कतवानी से बोले। हे अंतर्यामिन ये योके ही है कि आपके नाम, गोन और प्रभाव के कीर्थन से जगत अध्य हर्षित हो रहा है और अनुराप को भी प्राप्त हो रहा है। तथा भैवीत राक्षस लोग दिशाओं में भाग रहे हैं और सब सिध्धगणों के समुदाए नमस्कार कर रहे हैं। हे माहत्मन, ब्रह्मा के भी आदिकर्ता और सबसे बड़े आपके लिए वे कैसे नमस्कार न करें। क्योंकि हे अनंत, हे देवेश, हे जगन्यवास, जो सत असत और उनसे परे अक्षर अर्थात सचिदानंद गंडम हैं। वो आप ही है। आप आदिदेव और सनातन फुरुष हैं। आप इस जगत के परमाश्रें और जानने वाले तथा जानने योग्य और परंधाम हैं। हे अनंत, रोप, आप से ये सब जगत व्याप, अर्थात, परिपूल हैं। आप बाय। यम्राज, अग्न, वरुण, चंद्रमा, प्रजा के स्वानी, ब्रह्मा और ब्रह्मा के भी पिता हैं। आपके लिए हजारों बार नमस्कार। नमस्कार हो। आपके लिए फिर भी बार बार नमस्कार। नमस्कार। हे अनंत सामर्थ्यवाले आपके लिए आगे से और पीछी से भी नमस्कार हे सरवातमन आपके लिए सब और से ही नमस्कार हो क्योंकि अनंत पराक्रम शाली आप समस्त संसार को व्यापत किये हुए है इससे आप ही सरवरूप ने आपके इस प्रभाव को न जानते हुए आप मेरे सखा है ऐसा मानकर प्रेम से अथ्वा प्रमाद सी भी मैंने हे कृष्ण, हे यादा, हे सके इस प्रकार जो कुछ बिना सोचे समझे हटात कहा है और हे अच्युत, आप जो मेरे द्वारा विनोत के लिए विहार, शय्या, आसन और भोजनाद में अकेले अत्वा उन सखाओं के सामने भी अप्मानित किये गए है वो सब अब राथ, अप्रमेय सुरूः, अर्थात, अचिंत प्रभावाले आपसे मैं ख्षमा करवाता हूँ आप इस चराचर जगत के पिधा और सबसे बड़े गुरु एबं अधि पूजनी है हे अनुपम प्रभावाले, तीनों लोकों में आपके समान भी दूसरा कोई नहीं है फिर अधिक तो कैसे हो सकता है अतेव हे प्रभो, मैं शरीर को भलिभात चरणों में निवेदित कर प्रणाम करके स्तुच करने योग्य आप इश्वर को पसंद होने के लिए डार्धना करता है हे देव, पिता जैसे पुत्र के, सखा जैसे सखा के और पति जैसे प्रियत्मा पत्नी के अपराद सहन करते हैं वैसे ही आप भी मेरे अपराद को सहन करने योग्य है मैं पहले न देके हुए आपके इस आश्यर्य मैं रूप को देखकर हर्शित हो रहा हूँ और मेरा मन भैसे अधिव्याकुल भी हो रहा है इसलिए आप उस अपने चतुर्भुज विश्व रूप को ही मुझे दिखलाईए मैं वेसे ही आपको मुकुद दारण किये हुए तथा गदा और चक्रात में लिए हुए देखना चाहता हूँ इसलिए हे विश्व सरूप हे सहस्त्रवाहू आप उसी चतुर्भुज रूप में प्रकट होई है श्री क्रेश ने बोले हे अर्जन अनुग्रह पूर्वक मैंने अपनी योग शक्ति के प्रभाव से ये मेरा परम तेजो मैं सबका आदी और सीमा रहित विराट रूप तुझको दिखलाया है जिसे तेरे अतिरिक्त दूसरे किसी ने पहले नहीं देखा था हे अर्जन मनुष्य लोग में इस प्रकार विश्वरूप वाला मैं न वेद और यग्यों के अध्ययन से न दान से न क्रियाओं से और न उग्र तपों से ही तेरे अतिरिक्त दूसरे के द्वारा देखा जा सकता हूँ मेरे इस प्रकार के इस विकराल रूप को देख कर तुझको व्याकुलता नहीं होनी चाहिए और मूल भाव भी नहीं होना चाहिए तुब भय रहे और प्रीति युक्त मन वाला होकर उसी मेरे इस शंक चक्र गदा पद्म युक्त चतुर भुज रूप को फिर देख संजे बूली वासुद्यो भगवान ने अर्जुन के प्रतीज प्रकार कहकर फिर वैसे ही अपने चतुर भुज रूप को दिख लाया और फिर महात्मा श्री कृष्ण ने सौम्य मोर्ती होकर इस भैवीत अर्जुन को धीरज दिया अर्जुन बोली हे जनार्दन आपके इस अतिशान्त मनुश्य रूप को देख कर अब मैं स्थर्चित हो गया हूँ और अपनी स्वाविक स्थिति को प्राप्त हो गया हूँ श्री कृष्ण बोले मेरा जो चतुर भुज रूप तुमने देखा है ये सुदुर दर्श है अर्थात इसके दर्शन बड़े ही दुरलब है देवता भी सधा इस रूप के दर्शन की आकांग्शा करते रहते हैं जिस प्रकार तुमने मुझको देखा है इस प्रकार चतुर भुज रूप वाला मैं न वेदों से न तप से न दान से और न यग्य से ही देखा जा सकता हूँ परंतु है परंतप अरजुन, अनन्य भक्ति के द्वारा इस प्रकार चतुर भुजरूप वाला मैं प्रत्यक्ष देखने के लिए, तत्व से जानने के लिए, तथा प्रवेश करने के लिए, अर्थात एकी भाव से प्राप्त होने के लिए भी शक्यों हूए हे अर्जुन जो पुरुष केवल मेरे ही लिए संपूर्ण करतव्य कर्मों को करने वाला है मेरे परायण है, मेरा भक्त है, आसकती रहित है और संपूर्ण भूत प्राणियों में वैरभाव से रहित है वो अनण्य भक्ति युक्त पुरुष मुझको ही प्राप्त होता है कैसे अनपड एडिसिन एक हजार से उपर पेटिंट्स रिजिस्टर करवाने वाले वे ज्यानिक हो गए कैसे पेट्रोल पंपर पेट्रोल भर रहे दीरु भाई इतने बड़े विवसाई हो गए कम पड़े लिखे वस्कूली शेतान कैसे स्टीव चॉब्स हो गए सफलता के पैमाने अनेक कारण सिर्फ एक मन की शक्तियां मन की शक्तियों को जगाने तथा एक सुखी और सफल जीवन जीने के लिए पढ़िये दीप्तिरवेदी की बैस सेलिंग किताब मैं मन हूँ जैसे शरीर को स्वस्त रखने के लिए अच्छी खुराक और एकसाईस की आवशक्ता होती है वैसे ही मन को स्वस्त रखने के लिए भी अच्छी मानसिक खुराकों की आवशक्ता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूँगा रोज सुबह दस बीस मिनिट आख बंद करके शानती से किता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बदल जाएगा अध्याए बारा भक्तियोग अर्जुन बोली जो अनन्य प्रेमी भक्त जन पूर्वोक्त प्रकार से निरंतर आपके बचन ध्यान में लगे रहकर आप सबुन रूप परमेश्वर को और दूसरे जो केवल अविनाशी सच्चिदानंद घंडराकार ब्रह्म को ही अतिश्रेष्ट भाव से भज़ते हैं उन दोनों प्रकार की उपासकों में अतिउत्तम योग वित्ता कौन है श्री कृष्ण बोले मुझ में मन को एक आग्र करके निरंतर मेरे भजन ध्यान में लगे हुए जो भक्त जन अतिशय श्रेष्ट शद्धा से युक्त होकर मुझ सगुन रूप परमेश्वर को भजते हैं वे मुझ को योगियों में अतिउत्तम योगी मान्य है उन सच्चिदानंद घन निराकार गंव में आसक्त चित वाले पुरुषों के साधन में परिश्रम विशेश है क्योंके देहा भिमानियों के द्वारा अव्यक्त विशय अगती दुख पूर्वक प्राप्त की जाती है परन्तु जो मेरे परायन रहने वाले भक्त जन संपूर्ण कर्मों को मुझ में अरपन करके मुझ सगुन रूप परमेश्वर को ही अनन्य भक्त योग से निरंतर चिंतन करते हुए भजते है हे अरजुन उन मुझ में चित्त लगाने वाले प्रेमी भक्तों का मैं शीक रही मृत्य रूप संसार समुद्र से उधार करने वाला होता हूँ मुझ में मन को लगा और मुझ में ही बुद्धि को लगा इसके उपरांग तुम मुझ में ही निवास करेगा इसमें कुछ भी सैशे नहीं है यदि तुम मन को मुझ में अचल स्थापन करने के लिए समर्थ नहीं है तो हे अर्जन अभ्यास रूप योग के द्वारा मुझको प्राप्त होने के लिए इच्छा कर यदि तु उपर्युक्त अभ्यास में भी असमर्थ है तो केवल मेरे लिए कर्म करने के ही परायन हो जा इस प्रकार मेरे निमित्त कर्मों को करता हुआ भी मेरी प्राप्ति रूप सिद्धि को ही प्राप्त होगा यदि मेरी प्राप्ति रूप योग के आश्रित होकर उपर्युक्त साधन को करने में भी तु असमर्थ है तो मन बुध्धियादी पर विजय प्राप्त करने वाला होकर सब कर्मों के फल का त्याग कर मर्म को नजान कर किये हुए अभ्यास से ज्ञान श्रेष्ट है ज्ञान से मुझ परमेश्वर के स्वरूप का ध्यान श्रेष्ट है और ध्यान से भी सब कर्मों के फल का त्याग श्रेष्ट है क्योंकि त्याग से तकाली परम शान्ती होती है जो पुरुष सब भूतों में द्वेश भाव से रहित, स्वार्थ रहित, सबका प्रेमी और हेतु रहित दयालू है तथा ममता से रहित, अहंकार से रहित, सुक दुखों की प्राक्ति में सम और शमावान है अर्थात अपरात करने वाले को भी अभय देने वाला है तथा जो योगी निरंतर संतुष्ट है, मन इंद्रियों सहित शरीर को वश में किये हुए है और मुझ में दढ़ निश्चय वाला है, वो मुझ में अरपन किये हुए मन बुध्धी वाला मेरा भक्त मुझ को प्रिय है जिससे कोई भी जीव उद्वेग को प्राप्त नहीं होता, और जो स्वयम भी किसी जीव से उद्वेग को प्राप्त नहीं होता तथा जो हर्ष, अमर्ष, भय और उद्वेगादी से रहित है, वो भक्त मुझ को प्रिय है जो पुरुष आकांचा से रहित, बाहर भीतर से शुद्ध, चतुर, पक्षपात से रहित, और दुखों से चूटा हुआ है वो सब आरंभों का त्यागी मेरा भक्त मुझ को प्रिय है जो न कभी हर्षित होता है, न द्वेश करता है, न शूप करता है, न कामना करता है तथा जो शुभ और अशुभ संपूर कर्मों का त्यागी है, वो भक्त युक्त पुरुष मुझ को प्रिय है जो शत्रु मित्र में और मान अपमान में सम है तथा सर्दी गर्मी और सुख दुख आदी द्वंद्वों में सम है और आसक्ति से रहित है जो निन्दास्तुति को समान समझने वाला मनन्शी और जिस किसी प्रकार से भी शरीर का निर्वा होने में सदा ही संतुष्ट है और रहने के स्थान में मम्ता और आसक्ति से रहित है वो स्थिर बुद्धि भक्त मान पुरुष मुझको प्रिये है परंतु जो श्रद्धा युक्त पुरुष मेरे परायन होकर इस उपर कहे हुए धर्म मैं अम्वित को निश्काम प्रेम भाव से सेवन करते हैं वे भक्त मुझको अतिशय प्रिये है और भी रोचकता प्रदान करते हुए उनके गहरे साइकलोजिकल और फिलोसोफिकल पहलों को सार के रूप में अपने ही अनोखी अंदाज में समझाते हैं इस किताब में वर्नित कहानियां आपको महापुर्शों, तारसुनिकों एवं वैग्यानिकों की रोमांचिक दुनिया की सैर पर ले जाती हैं जिने पढ़कर आपको ना सिर्फ मज़ा आएगा बलकि इससे आपके जीवन में आवश्चक सकारात्मक परिवर्तन भी आएगा यह किताब अंग्रेजी, हिंदी, मराची तथा गुजराती में आत्मनिस्टोर.com और सभी प्रमुख बुक्स्टोर्स तथा ई-कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध हैं जैसे शरीर को स्वस्त रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवशक्ता होती है वैसे ही मन को स्वस्त रखने के लिए भी अच्छी मानसिक खुराकों की आवशक्ता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूंगा रोज सुबह दस बीस मिनिट आख बंद करके शानती से गीता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बगल जाएगा अध्याय तेरा च्षेत्र च्षेत्रग्य विभाग योग श्री कृष्ण बोली हे अर्जुन ये शरीर क्षेत्र इस नाम से कहा जाता है और इसको जो जानता है उसको क्षेत्रग्य इस नाम से उनके तत्व को जानने वाले ज्यानी जन कहते है हे अर्जुन तु सब क्षेत्रों में क्षेत्रग्य अर्थात जीवात्मा भी मुझे ही जान और क्षेत्र क्षेत्रग्य को अर्थात विकार सहित प्रकृती का और पुरुष का जो तत्व से जानना है वो ज्यान है ऐसा मेरा मत है वो क्षेत्र जो और जैसा है तथा जिन विकारों वाला है और जिस कारण से जो हुआ है तथा वो क्षेत्रग्य भी जो और जिस प्रभाव वाला है वो सब संक्षेप में मुझसे सुनू ये क्षेत्र और क्षेत्रग्य का तत्व रिश्यों द्वारा बहुत प्रकार से कहा गया है और विविधवेद मंत्रों द्वारा भी विभाग पूर्वक कहा गया है तथा भली भादी निश्चे किये हुए युक्त युक्त ब्रह्म सूत्र के पदों द्वारा भी कहा गया है पाँच महाभूत, अहंकार, बुद्धि और मूल प्रकृती भी तथा दस इंद्रियां, एक मन और पाँच इंद्रियों के विशय, अर्थात, शब्द, स्पर्ष, रूप, रस और गंध तथा इच्छा, द्वेश, सुख, दुख, स्थूल देह का पिंड, चेतन और ध्रिती, इस प्रकार विकारों के सहित, ये क्षेत्र संक्षेप में कहा गया श्रेष्टता के अभिमान का अभाव, दंभाचरन का अभाव, किसी भी प्राणी को, किसी प्रकार भी न सताना, शमाभाव, मन वानियादी की सरल्ता, शद्धा भक्ती सहित गुरु की सेवा, बाहर भीतर की शुध्धी, अंतह करण की स्थिर्ता, और मन इंद्रियों सहित शरीर का निक्रह, इस लोक और परलोक के संपूर्ण भोगों में आसक्ति का अभाव और अहुकार का भी अभाव, जन, मृत्य, जरा और रोगादी में दुख और दोशों का बार-बार विचार करना, पुत्र, स्त्री, घर और धन्नादी में आसक्ति का अभाव, मम्ता का न होना, तथा प्रिय और अप्रिय की प्राप्ति में सदाही चित्त का सम रहना, मुझ परमेश्वर में अनन्य योग के द्वारा, अव्यभिचारिनी भक्ति, तथा एकांत और शुद्ध देश में रहने का स्वभाव, और विशयासक्त मनुश्यों के समुदाय में प्रेम का न होना, अध्यात्म ज्यान में निट्यस्थिति, आतत्व ज्यान के अर्थ रूप, परमात्मा को ही देखना, ये सब ज्यान है, और जो इससे विपरीथ है, वो अज्यान है, ऐसा कहा है, जो जानने योग्य है, तथा जिसको जानकर मनुश्य परमानंद को प्राप्त होता है, उसको भली भाति कहूँगा, वो अनादि वाला परब्रम्म, न सत ही कहा जाता है, न असत ही, वो सब और हाथ-पैर वाला, सब और नेत्र, सिर और मुख वाला, तथा सब और कान वाला है, क्योंकि वो संसार में सब को व्याप्त करके स्थित है, वो संपून इंद्रियों के विशयों को जानने वाला है, परंतु वास्तम में सब इंद्रियों से रहित है, तथा आसकती रहित होने पर भी सब का धारन पोशन करने वाला, और निर्गुण होने पर भी गुणों को भोगने वाला है, वो चराचर सब भूतों के बाहर भीतर परिपूर्ण है और चरअचर भी वही है और वो सुक्ष्म होने से अविग्य है तथा अतिसमीप में और दूर में भी स्थित वही है वो परमात्मा विभाग रहित एक रूप से आकाश के सद्रिश परिपूर्ण होने पर भी चराचर संपूर्ण भूतों में विभक्त सा स्थित प्रतीत होता है तथा वो जानने योग्य परमात्मा विश्नु रूपों से भूतों को धारन पोशन करने वाला और रुद्र रूप से संहार करने वाला तथा प्रह्मा रूप से सब को उत्पन करने वाला है वो परब्रम जियोतियों का भी जियोती एवं माया से अत्यंत परे कहा जाता है वो परमात्मा बोध स्वरूप जानने के योग्य एवं तत्व ज्ञान से प्राप्त करने योग्य है और सब के रिदय में विशेश रूप से स्थित है इस प्रकार खेत्र तथा ज्ञान और जानने योग्य परमात्मा का स्वरूप संक्षेप से कहा गया मेरा भक्त इसको तत्व से जानकर मेरे स्वरूप को प्राप्त होता है प्रकृती और पुरुष इन दोनों को ही तु अनादी जान और राद्वेशादी विकारों को तथा त्रिगुणात्मक संपूर्ण पदार्थों को भी प्रकृती से ही उत्पन्न जान कार्य और करण को उत्पन्न करने में हे तु प्रकृती कहीं जाती है और जीवात्मा सुख दुखों के भोगतापन में अर्थात भोगने में हेतु कहा जाता है प्रकृती में स्थित ही पुरुश, प्रकृती से उत्पन्म, त्रिगुणात्मक पदार्थों को भोगता है और इन गुणों का संग ही इस जीवात्मा के अच्छी बुरी योनियों में जन्म देने का कारण है इस देह में स्थित ये आत्मा वास्तव में परमात्मा ही है वही साक्षी होने से उपद्रिष्टा और यथार्थ सम्मती देने वाला होने से अनुमन्ता सक का धारन पोशन करने वाला होने से भर्ता जीव रूप से भोक्ता believed ब्रम्मा आधिका भी स्वामी होने से महेश्वर और शुद्ध सच्चिदानंद घन होने से परमात्मा ऐसा कहा गया है इस प्रकार पुरुष को और गुणों के सहित प्रकृती को जो मनुष्य तत्व से जानता है वो सब प्रकार से कर्तव विकर्म करता हुआ भी फिर नहीं जन्मता उस परमात्मा को कितने ही मनुष्य तो शुद्ध हुई सूक्ष्म बुद्धि से ध्यान के द्वारा रिदय में देखते हैं अन्य कितने ही ज्यान योग के द्वारा और दूसरे कितने ही कर्म योग के द्वारा देखते हैं अर्थात प्राप्त करते हैं परन्तु इन से दूसरे अर्थात जो मंद बुद्धि वाले पुरुष हैं वे इस प्रकार न जानते हुए दूसरों से अर्थात तत्व के जानने वाले पुरुषों से सुनकर ही तदनुसार उपासना करते हैं और वे श्रवन परायन पुरुष भी मृत्य रूप संसार सागर को निस्संदेह तर जाते हैं हे अर्जुन यावन मात्र जितने भी स्थावर जंगम प्राणी उत्पन्न होते हैं उन सब को तू क्षेत्र और क्षेत्रग्य के संयोग से ही उत्पन्न जान जो पुरुष नश्ट होते हुए सब चराचर भूतों में परमेश्वर को नाश रहित और संभाव से स्थित देखता है वही अथार्थ देखता है क्योंकि जो पुरुष सब में संभाव से स्थित परमेश्वर को समान देखता हुआ अपने द्वारा अपने को नश्ट नहीं करता इससे वो परमगति को प्राप्त होता है और जो पुरुष संभून कर्मों को सब प्रकार से प्रकृती के द्वारा ही किये जाते हुए देखता है और आत्मा को अकर्ता देखता है वही यतात देखता है जिस खण ये पुरुष भूतों के प्रिथक प्रिथक भाव को एक परमात्मा में हिस्थित तथा उस परमात्मा से ही संपून भूतों का विस्तार देखता है उसी ख्षण वो सच्चिदानंद घन ब्रम्म को प्राप्त हो जाता है हे अर्जुन अनादी होने से और निर्गुन होने से ये अविनाशी परमात्मा शरीर में स्थित होने पर भी वास्तव में न तो कुछ करता है और न लिप्त ही होता है जिस प्रकार सर्वत्र व्याप्त आकाश सूक्ष्म होने के कारण लिप्त नहीं होता वैसे ही देह में सर्वत्र स्थित आत्मा निर्गुन होने के कारण देह के गुणों से लिप्त नहीं होता हे अरजुन जिस प्रकार एक ही सूरिल इस संपून ब्रह्मांड को प्रकाशित करता है उसी प्रकार एक ही आत्मा संपून ख्षेत्र को प्रकाशित करता है इस प्रकार क्षेत्र और क्षेत्रग्य के भेद को तथा कारे सहित प्रक्रती से मुक्त होने को जो पुरुष ज्यान नेत्रों द्वारा तत्व से जानते हैं वे महात्मा जन्द परम ब्रह्म परमात्मा को प्राप्त होते हैं गुआलो सा जीवन गुजारने के बाद कृष्ण ने द्वार का धीश तक का सफर कैसे तै किया क्या है क्रिश्ण के द्वार का बसाने के पीछे की दास्ता पढ़िए बेस्सेलिंग लेखाग दीवत्रिवेदी द्वारा लेखित मैं कृष्ण हूँ ये किताब अंग्रेजी हिंदी तथा गुजराती में सभी प्रमुपूट स्टोर्स और ई-कॉमर्स साइट्स पर उपलब हैं जैसे शरीर को स्वस्त रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवशक्ता होती है वैसे ही मन को स्वस्त रखने के लिए भी अच्छी मानसी खुराकों की आवशक्ता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूंगा रोज सुबह 10-20 मिनिट आख बंद करके शानती से किता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बदल जाएगा अध्याय चादा गुनत्रय विभावियों श्री कृष्ण बोले ज्यानों में भी अतियुत्तम उस परम ज्यान को मैं फिर कहूंगा जिसको जानकर सब मुनिजन इस संसार से मुप्त होकर परम सिध्धी को प्राप्त हो गए है इस ज्यान को आश्रय करके अर्थात धारण करके मेरे स्वरूप को प्राप्त करते हुए पुरुष्ण स्रिष्टि के आदी में पुनह उत्पन नहीं होते और प्रलय काल में भी व्याकुल नहीं होते है हे अर्जम मेरी महत ब्रह्म रूप मून प्रक्ति संपूर्ण भूतों की योनी है अर्थात गर्भाधान का स्थान है और मैं उस योनी में चेतन समुदाय रूप गर्भ को स्थापन करता है उस जड़ चेतन के संयोग से सब धूतों की उत्पत्ति होते है हे अर्जम नाना प्रकार की सब योनियों में जितनी मूर्थियां अर्थात शरीरधारी प्राणी उत्पन्ल होते हैं प्रकृती तो उन सब की गर्भधारण करने वाली माता है और मैं बीज को स्थापन करने वाला पिता हूँ हे अर्जम सत्व गोर्ण रजो गोर्ण और तमो गोर्ण ये प्रकृती से उत्पन्ल तीनों गोर्ण अविनाशी जीवात्मा को शरीर में बांधते हैं हे निश्पाप उन तीनों गोर्णों में सत्व गोर्ण निर्मल होने के कारण प्रकाश करने वाला और विकार रहित हैं वो सुख के सम्मंद से और ज्ञान के सम्मंद से अर्थात उसके अध्मान से बांता हैं हे अर्जन राग लूप रजो गोर्ण को कामना और आसकती से उत्पन जाने वो इस जीवात्मा को करमों के और उनके खुके सम्मंद से बांता है हे अर्जन सब देहा भिमानियों को मोहित करने वाले तमोगौन को तो अज्यान से पन जाने हे अर्जन सत्व गौन सुख में लगाता है और रजोगुन कर्म में तथा तमोगुन को ज्यान को ढखकर प्रमाद में भी लगाता है हे अर्जुन रजोगुन और तमोगुन को दबाकर सत्वगुन सत्वगुन और तमोगुन को दबाकर रजोगुन वैसे ही सत्वगुन और रजोगुन को दवाप है तमोगुन होता है अथा बढ़ता है जिस समय इस देह में तथा अंतहकरण और इंद्रियों में चेतनता और विवेक शक्ति पन्न होती है उस समय ऐसा जानना चाहिए कि सत्वगुन बढ़ा है हे अरजुन रजोगुन के बढ़ने पर लोग, प्रफृत्ति, स्वार्थ भुद्धि से कर्मों का, सकाम भार से आरम, अशान्ति और विशय धोगों की लालसा ये सबुत्पन होते हैं हे अरजुन, तमों गुण के बढ़ने पर अंतहकरण और इंद्रियों में अप्रताश, कर्तज्य कर्मों में अप्रवृत्ति और कमाद, अर्थात, व्यर्थ चीश्चा और निद्रादी, अंतहकरण की मोहिनी वृत्तियां ये सब ही उपन्न होते हैं जब ये मनुष्य सत्व गुण की विद्धी में मृत्यू को प्राप्त होता है, तब तो उत्तम कर्म करने वालों के निर्मल दिव्य, स्वरगादी लोगों को प्राप्त होता है रजो गुण के बढ़ने पर मृत्यू को प्राप्त होकर कर्मों की आसकती वाले मनुष्यों में उत्पन्न होता है तथा तमो गुण के बढ़ने पर मरा हुआ मनुष्य, कीट, पश्वादी, मूर योनियों में उत्पन्न होता है श्रेष्ठ कर्म का तो सात्विक अर्थात सुख ग्यान और वैराज्यादी निर्मल फल कहा है राजस कर्म का फल दुख एवं तामस कर्म का फल अज्यान कहा है सत्व गुन से ज्यान उत्पन होता है और रजो गुन से निस्संदेः लोग तथा तमु गुन से प्रमार और मोह उत्पन होते हैं और अज्यान भी होता है सत्व गुन में स्थित पुरुष स्वरगादी उच्च लोकों को जाते हैं रजोगुन में स्थिक राजस पुरुष मध्य में अर्थात मनुष्य लोग में ही रहते हैं और तमोगुन के कारे रूप निद्राग, प्रमाद और आलस्यादी में स्थिक तामस पुरुष अधुगति को अर्थात की पशुआदी, नीच योनियों को तथा नर्खों को प्राप्त होते हैं जिस समय द्रष्टा तीनों गुणों के अतिरिक अन्य किसी को करता नहीं देखता और तीनों गुणों से अत्यंत परे सच्चिदानंद घन स्वरूप मुझ परमात्मा को तत्म से जानता है उस समय वो मेरे स्वरूप को प्राप्त होता है ये पुरुष शरीर की उत्पत्ति के कारण रूप इन तीनों गुणों को उलंगन करके जन, मृत्यू, वृध्धावस्था और सब प्रकार के दुखों से मुक्त हुआ परमानंद को प्राप्त होता है अर्जिन बोली इन तीनों गुणों से अतीद पुरुष किन-किन लक्षों से युक्त होता है और किस प्रकार के आजरों वाला होता है अर्जिन जो पुरुष तक्वगुण के कारे रूप प्रकाश को और रजोगुण के कारे रूप प्रवृत्ति को तथा तमों गुण के कारे रूप मोह को भी न तो प्रवृत्त होने पर उनसे द्वेश करता है और न निवृत्त होने पर उनकी आकांख्षा करता है जो साक्षी के सद्रिश स्थित हुआ गुणों के द्वारा विचलित नहीं किया जा सकता और गुण ही गुणों में बरतता है ऐसा समझता हुआ जो सच्चिदानंद घन परमात्मा में एकी भाव से स्थित रहता है एवं उस स्थिति से कभी विचलित नहीं होता जो निरंतर आत्म भाव में स्थित दुख सुख को समान समझने वाला मिट्टी पत्थर और स्वर्ण में समान भाव वाला ज्यानी प्रिय तथा अप्रिय को एक समानने वाला और अपनी निंदा स्थिति में भी समान भाव वाला है जो मान और अफमान में सम है मित्र और वैरी के पक्ष में भी सम है एवं संपूर आरंभों में करतापन के अभिमान से रहित है वो पुरुष गुणा दीत कहा जाता है और जो पुरुष अव्यभिचारी भक्ति योग के द्वारा मुझको निरंतर भजता है वो भी इन तीन गुणों को भली भाती लांक कर सच्चिदानंद खन ब्रह्म को फ्राप्त होने के लिए योग्य बन जाता है क्योंके उस अविनाशी पर ब्रह्म का और अम्रित का तथा नित्य धर्म का और अखन्द एक रस आनंद का आश्रे मैं हूँ मैं मन हूँ पढ़ने के बाद अब तक लाखों लोगों ने अपने भीधर सकारात्मक परिवर्दन महसूस किया है और अपने जीवन को सुख और सफलता के मार्क पर लगाया है आप भी अपने जीवन में ये परिवर्दन आसानी से ला सकते हैं पढ़िये दीवत्रिवेदी की बैस सेलिंग किताब मैं मन हूँ जैसे शरीर को स्वस्त रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवशक्ता होती है वैसे ही मन को स्वस्त रखने के लिए भी अच्छी मानसिक खुराकों की आवशक्ता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूँगा रोज सुबह दस बीस मिनिट आख बंद करके शान तीसे किता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बगल जाएगा अग्धाय पंद्रा पुरुशोत्तम योग श्री कृष्ण बोले आदि पुरुश परमेश्वर रूप मूल वाले और ब्रह्मा रूप मुख्य शाखा वाले जिस संसार रूप पीपल के व्रिक्ष को अविनाशी कहते हैं तथा वेद जिसके पत्ते कहे गए हैं उस संसार रूप व्रिक्ष को जो पुरुश मूल सहित तत्व से जानता है वो वेद के तात्पर्य को जानने वाला है उस संसार व्रिक्ष की तीनों गुणों रूप जल के द्वारा बढ़ी हुई एवं विशय भोग रूप कोपलों वाली देव मनुष्य और तिर्यकादी योनी रूप शाखाएं नीचे और उपर सर्वत्र फैली हुई है तथा मनुष्य लोप में कर्मों के अनुसार बांधने वाली अहंता ममता और वासना रूप जड़े भी नीचे और उपर सभी लोकों में व्याप्ट हो रही है इस संसार व्रिक्ष का स्वरूप जैसा कहा है वैसा यहां विचार काल में नहीं पाया जाता क्योंकि न तो इसका आदी है और न अन्त है तथा न इसकी अच्छी प्रकार से स्थिती ही है इसलिए इस अहन्ता, मम्ता और वासना रूप अति द्रढ मूलों वाले संसार रूप पीपल के व्रिक्ष को द्रढ वैराग्य रूप शस्त्रद्वारा काट कर उसके पश्चात उस परम पदरूप परमेश्वर को भली भाती खोजना चाहिए जिसमें गए पुरुष फिर लोटकर संसार में नहीं आते और जिस परमेश्वर से इस पुरातन संसार व्रिक्ष की प्रवृत्ती विस्तार को प्राप्त हुई है उसी आधी पुरुष नारायन के मैं शरण हूँ इस प्रकार दढ़ निश्चय करके उस परमेश्वर का मनन और निधिध्यासन करना चाहिए जिसका मान और मोह नश्ट हो गया है जिन्होंने आसकती रूप दोश को जीत लिया है जिनकी परमात्मा के स्वरूप में नित्यस्थिती है और जिनकी कामनाएं पूर रूप से नश्ट हो गई है वे सुख दुख नामक बंदों से विमुक्त ज्यानी जन उस अविनाशी परमपद को प्राप्त होते है जिस परमपद को प्राप्त होकर मनुष्य लोट कर संसार में नहीं आते उस स्वयम प्रकाश परमपद को न सूर्य प्रकाशित कर सकता है न चंद्रमा और न अगनी ही वही मेरा परमधाम है इस देह में ये सनातन जीवात्मा मेरा ही अन्श है और वही इन प्रक्रती में स्थित, मन और पाँचों इंद्रियों को आकरशित करता है वायों गंध के स्थान से गंध को जैसे ग्रहन करके ले जाता है वैसे ही देहादी का स्वामी जीवात्मा भी जिस शरीर का त्याग करता है उससे इन मन सहित इंद्रियों को ग्रहण करके फिर जिस शरीर को प्राप्त होता है उसमें जाता है ये जीवात्मा, क्षोत्र, चक्षु और त्वचा को तथा रसना, घ्राण और मन को आश्रय करके अर्थात इन सब के सहारे से ही विशेहों का सेवन करता है शरीर को छोड़ कर जाते हुए हो, अत्वा शरीर में स्थित हुए को, अत्वा विशेहों को भोगते हुए को इस प्रकार तीनों गुणों से युक्त हुए को भी अज्ञानी जन नहीं जानते केवल ज्ञान रूप नेत्रों वाले विवेक शील ज्ञानी ही तत्व से जानते हैं यत्न करने वाले योगी जन भी अपने रिदय में स्थित इस आत्मा को तत्व से जानते हैं किन्तु जिन्होंने अपने अंताकरण को शुद्ध नहीं किया हैं ऐसे अज्ञानी जन तों यत्न करते रहने पर भी इस आत्मा को नहीं जानते हैं सूर्य में स्थित जो तेज संपून जगत को प्रकाशित करता है तथा जो तेज चंद्रमा में है और जो अगनी में है उसको तू मेरा ही तेज जान और मैं ही प्रित्वी में प्रवेश करके अपनी शक्ति से सब भूतों को धारण करता हूँ और रस्वरूत अर्थात अम्रित्मय चंद्रमा होकर संपून आउशधियों को अर्थात वनस्पतियों को पुष्ट करता हूँ मैं ही सब प्राणियों के शरीर में स्थित रहने वाला प्राण और अपान से सयुक्त वैश्वानर अगनी रूप होकर चार प्रकार के अन्न को पचाता हूँ मैं ही सब प्राणियों के रिदय में अंतर्यामी रूप से स्थित हूँ तथा मुझ से ही स्मृति, ज्यान और अपोहन होता है और सब वेदों द्वारा मैं ही जानने के योक्य हूँ तथा वेदान्त का करता और वेदों को जानने वाला भी मैं ही हूँ इस संसार में नाशवान और अविनाशी भी ये दो प्रकार के पुरुष हैं इन में संपूर्ण भूत प्राणियों के शरीर तो नाशवान और जीवात्मा अविनाशी कहा जाता है इन दोनों से उत्तम पुरुष्टो अन्य ही है जो तीनों लोकों में प्रवेश करके सबका धारन पोशन करता है एवं अविनाशी, पर्मेश्वर और परमाक्मा इस प्रकार कहा गया है क्योंकि मैं नाशवान जड़वर्ग क्षेत्र से तो सर्वथा अतीत हूँ और अविनाशी जीवाक्मा से भी उत्तम हूँ इसलिए लोक में और वेद में भी पुरुषोतम नाम से प्रसित्ध हूँ भारत जो ज्यानी पुरुष मुझको इस प्रकार तत्व से पुरुषोतम जानता है वो सर्वग्य पुरुष सब प्रकार से निरंतर मुझ वासुदेव परमेश्वर को ही बज़ता है हे निश्पा परजुन इस प्रकार ये अतिरहस्य युक्त गोपनीय शास्त्र मेरे द्वारा कहा गया इसको तत्व से जानकर मनुष्य ज्यानवान और प्रितार्थ हो जाता है आपने हजारों कहानिया सुनी और पढ़ी होंगी लेकिन बेस सेलर्स मैं मन हूँ और मैं करिश्न हूँ के लेखर दीप त्रिवेदी अपनी नई किताब 101 सदा बाहर कहानिया में सर्वकाल इन सर्वश्रिष्ट कहानियों और चिटकुनों को और भी रोचकता प्रदान करते हुए उनके गहरे साइकलोजिकल और फिलोसोफिकल पहलों को सार के रूप में अपने ही अनोखी अंदाज में समझाते हैं इस किताब में वर्नित कहानिया आपको महापुर्शों, दार्सुनिकों एवं वैग्यानिकों की रोमांचिक दुनिया की सहर पर ले जाती हैं जिने पढ़कर आपको ना सिर्फ मज़ा आएगा बलकि इससे आपके जीवन में आवश्चक सकारात्मत परिवर्तन भी आएगा यह किताब अंग्रेजी, हिंभी, मराची तथा गुजराती में आत्मनेस्टोर.com और सभी प्रमुख बुक स्टोर्स तथा ई-कॉमर्स साइट्स पर उपलब्द हैं जैसे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवश्चक्ता होती है वैसे ही मन को स्वस्थ रखने के लिए भी अच्छी मानसिक खुराकों की आवश्चक्ता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूँगा रोज सुबह दस बीस मिनिट आख बंद करके शानती से गीता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बदल जाएगा अध्याए सोला दैवासुर संपत विभाग योग श्री कृष्न बोले भय का सर्वता अभाव अंतहकरन की पूर्ण निर्मलता तत्व ज्यान के लिए ध्यान योग में निरंतर दिर्श्थिति और सात्विक दान इंद्रियों का तमन भगवान देवता और गुरुजनों की पूजा तथा अग्निहोत्र आदी उत्तं कर्मों का आचरन एवं वेद शास्त्रों का पथन पाठन तथा भगवान के नाम और गुणों का कीर्तन स्वधर्म पालन के लिए कश्ट सहन और शरीर तथा इंद्रियों के सहित अंतहकरन की सरल्ता मन वाणी और शरीर से किसी प्रकार भी किसी को कश्ट न देना यथार्थ और प्रिय भाशन अपना अपकार करने वालों पर भी प्रोधखा न होना कर्मों में कर्तापन के अभिमान का त्याग अंताकरन की उपरती अर्थात चित्त की चंचलता का अभाव किसी की भी लिंदाधी न करना सब भूत प्राणियों में हेतु रहित दया इंद्रियों का विशयों के साथ संयोग होने पर भी उनमें आसक्ति का न होना कोमलता लोक और शास्त्र से विरुध आचरण में लज्जा और व्यर्थ चेश्टाओं का अभाव तेज, क्षमा, धैव्य, बाहर की शुद्धी एवं किसी में भी शत्रुभाव का न होना और अपने में पूज्यता के अभिमान का अभाव ये सब तो हे अर्जुन दैवी संपदा को लेकर उत्पन हुए पुरुष के लक्षण हे पार्त, दंब, घमन और अभिमान तथा क्रोध, कठोर्ता और अज्यान भी ये सब आसुरी संपदा को लेकर उत्पन हुए पुरुष के लक्षण है दैवी संपदा मुक्ति के लिए और आसुरी संपदा बांधने के लिए मानी गई है इसलिए हे अर्जुन, तु शोक मत करे, क्योंकि तु दैवी संपदा को लेकर उत्पन हुआ है हे अर्जुन, इस लोग में भूतों की स्रिष्टी यानि मनुष्य समुदाए दो ही प्रकार का है एक तो दैवी प्रकृती वाला और दूसरा आसुरी प्रकृती वाला उनमें से दैवी प्रकृती वाला तो विस्तार पूर्वक कहा गया अब तू आसुरी प्रकृती वाले मनुष्य समुदाए को भी विस्तार पूर्वक मुझसे सुगा आसुर स्वभाव वाले मनुष्य प्रवृत्ती और निवृत्ती इन दोनों को ही नहीं जाते इसलिए उन में न तो बाहर भीतर की शुद्धी है न श्रेष्ट आचरण है और न सत्य भाशन ही है वे आशुरी प्रकृती वाले मनुष्य कहा करते हैं कि जगत आश्रे रहित सर्वता असत्य और बिना ईश्वर के अपने आप केवल स्त्री पुरुष के सैयोग से उत्पन है अतायव केवल काम ही इसका कारण है इसके सिवा और क्या है इस मिध्या ज्यान को अवलंबन करके जिनका स्वभाव नश्ट हो गया है तथा जिनकी बुद्धि मन्द है वे सबका अपकार करने वाले क्रूर कर्मी मनुष्य केवल जगत के नाश के लिए ही समर्थ होते हैं वे दम, मान और मद से युक्त मनुष्य किसी प्रकार भी पूर्ण न होने वाली कामनाओं का आश्रे लेकर अज्यान से मिध्या सिध्धांतों को ग्रहन करके और भष्ट आचरणों को धारन करके संसार में विचरते हैं तथा वे मृत्यु पर्यंत रहने वाली असंख्य चिंताओं का आश्रे लेने वाले विशय भोगों के भोगने में ततपर रहने वाले और इतना ही सुख है इस प्रकार मानने वाले होते हैं वे आशा की सैक्लों फांसियों से बंधे हुए मनुष्य काम क्रोध के परायन होकर विशय भोगों के लिए अन्याय पूर्वत धनादी पदार्थों का संग्रह करने की चेश्टा करते हैं वे सूचा करते हैं कि मैंने आज ये प्राप्त कर लिया है और अब इस मनोरत को प्राप्त कर लूँगा मेरे पास ये इतना धन है और फिर भी ये हो जाएगा वो शत्रु मेरे द्वारा मारा गया और उन दूसरे शत्रुओं को भी मैं मार डालूँगा मैं इश्वर हूँ एश्वर्य को भोगने वाला हूँ मैं सब सिध्यों से युक्त हूँ और बलवान तथा सुखी हूँ मैं बड़ा धनी और बड़े कुटुम्ब वाला हूँ मेरे समान दूसरा कौन है मैं यग्य करूँगा, दान दूँगा और आमोद प्रमोद करूँगा इस प्रकार अज्यान से मोहित रहने वाले तथा अनेत प्रकार से घमित चित्त वाले मोह रूत जाल से समाप्रिक और विशय भोगों में अत्यन्त आसक्त आसुर लोग महान अपवित्र नरक में कित्ते हैं वे अपने आपको ही श्रेष्ठ मानने वाले घमंडी पुरुष धन और मान के मद से युक्त होकर केवल नाम मात्र के यग्यों द्वारा पाखंड से शास्त्र विधिरहित यजन करते हैं वे अहंकार, बल, घमं, कामना और क्रोधादी के परायन और दूसरों की निंदा करने वाले पुरुष अपने और दूसरों के शरीर में स्थित मुझ अंदर्यामी से द्वेश करने वाले होते हैं उन द्वेश करने वाले पापाचारी और क्रूर कर्मी नराधमों को मैं संसार में बार बार आसुरी योनियों में ही डालता है हे अचन वे मूव मुझको नप्राप्त होकर ही जन्म जन्म में आसुरी योनि को प्राप्त होते हैं फिर उससे भी अतिनीच गति को ही प्राप्त होते हैं अथात घोर नरकों में पढ़ते हैं काम क्रोध तथा लोग ये तीन प्रकार के नरक के द्वार आत्मा का नाश करने वाले अर्थाथ उसको अधोगति में ले जाने वाले है अतैव इन तीनों को त्याग देना चाहिए हे अर्जुन इन तीनों नरक के द्वारू से मुक्त पुरुष अपने कल्यान का आचरण करता है इससे वो परंगति को जाता है अर्थाथ मुझको प्राप्त हो जाता है जो पुरुष शास्त्रविधी को त्याग कर अपनी इच्छा से मन माना आचरण करता है वो न सिद्धी को प्राप्त होता है न परंगति को और न सुख को ही इससे तेरे लिए इस कर्तव्य और अकर्तव्य की व्यवस्था में शास्त्र ही प्रमान है। ऐसा जानकर तू शास्त्र विधिसे नियत कर्म ही करने योग्य है। कर्ष्ण स्वेंग अपने जीवन की कहानी को बतलाते हैं और अपने हर कर्म के पीछे के मुख्य कार्णों पर चर्चा करते हैं। ये किताब अंग्रेजी हिंदी तथा गुजराती में सभी प्रमुक बुक स्टोर्स और ई-कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध हैं। जैसे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवशक्ता होती है। वैसे ही मन को स्वस्थ रखने के लिए भी अच्छी मानसी खुराकों की आवशक्ता होती है। और भगवत कीता इस मामले में बेजोड है। इसलिए मैं सबसे कहूँगा रोज सुबह दस बीस मिनिट आख बंद करके शानती से कीता सुने। आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बदल जाएगा। अध्धाय सत्रा शद्धात्रय विभाग योग। अर्जुन बोली हे क्रिश्यों, जो मनुष्य शास्त्र विधी को त्याग कर, शद्धा सी युक्त हुए देवादी का पूजन करते हैं। उनकी स्थिती फिर कौन सी है? साथ्युकी है? अत्वा राजसी? किमवा तामसी? श्री क्रिश्न बोली मनुष्यों की वो शास्त्रिय संस्कारों से रहित, केवल स्वभाव से उत्पन्द श्रधा, साथ्विकी और राजसी तथा तामसी ऐसे तीनों प्रकार की ही होती है। उसको तुम मुझसे सुन। हे भारत, सभी मनुष्यों की श्रधा उनके अंताकरण के अनुरूप होती है। ये पुरुष श्रधा मैं है। इसलिए जो पुरुष जैसी श्रधा वाला है, वो स्वयम भी वही है। सात्विक पुरुष देवों को पूजते हैं, राजस पुरुष यक्ष और राक्षसों को, तथा अर्ण जो तामस मनुष्य हैं, वे प्रेत और भूत गणों को पूजते हैं। जो मनुष्य, शास्त्र विधि से रहित, केवल मना कल्पित, घोर तपको तपते हैं, तथा दम्द और अहुकार से युक्त, एवं कामना, आसक्ती और बल के अभिमान से भी युक्त हैं। जो शरीर रूप से स्थित, भूत समुदाय को और अग्दा करण में स्थित, मुझ परमात्मा को भी क्रिश करने वाले हैं। उन अज्यानियों को तु आसुर स्वभाव वाले जान। भोजन भी सबको अपनी अपनी प्रकृती के अनुसार तीन प्रकार का प्रिय होता है। और वैसे ही यग्य, तप और दान भी तीन तीन प्रकार के होते हैं। उनके इस प्रिथक प्रिथक भेद को तु मुझ से सुन। आयू, बुद्धी, बल, आरोग्य, सुख और प्रीती को बढ़ाने वाले, रस्युक्त, चिकने और स्थिर रहने वाले, तथा स्वभाव से ही मन को प्रिय, ऐसे आहार अर्थात भोजन करने के पदार्थ सात्विक पुरुष को प्रिय होते हैं। कड़वे, खटे, लवण युक्त, बहत गरम, तीखे, रूखे, दाहकारत और दुख, चिंता तथा रोगों को उत्पन करने वाले आहार अर्थात भोजन करने के पदार्थ राजस पुरुष को प्रिय होते हैं। जो भोजन अध्पका, रस्रहित, दुर्गंध युक्त, बासी और उच्छिष्ट हैं तथा जो अपवित्र भी हैं वो भोजन तामस पुरुष को प्रिय होता है। जो शास्त्र विधी से नियत यग्य करना ही करतव है, इस प्रकार मन को समाधान करके फल न चाहने वाले पुरुषों द्वारा किया जाता है, वो सात्विक है। परंतु है अर्जुन, केवल दंभाचरण के लिए अत्वा फल को भी द्रिष्टी में रखकर जो यग्य किया जाता है, उस यग्य को तु राजस जान। शास्त्र विधि से हीन, अन्दान से रहित, बिना मंत्रों के, बिना तक्षिणा के और बिना श्रधा के किये जाने वाले यग्य को तामस यग्य कहते हैं। देवता, ब्रह्मन, गुरु और ज्यानी जनू का पूजन, पवित्रता, सरल्ता, ब्रह्मचर्य और अहिंसा ये शरीर सम्मंधी तक कहा जाता है। जो उद्वेग न करने वाला, प्रिय और हितकारण, एवं यथार्थ भाशन है, तथा जो वेद शास्त्रों के पठन का, एवं परमेश्वर के नाम जब का अभ्यास है, वही वानी सम्मंधी तक कहा जाता है। मन की प्रसंदता, शांत भाव, भगवत चंतन करने का स्वभाव, मन का निग्रह और अंतहकरण के भावों की भली भाती पवित्रता, इस प्रकार ये मन सम्मंधी तब कहा जाता है। फल को नचाहने वाले योगी पुरुशो द्वारा परमशध्धा से किये हुए उस पूर्वोक्त तीन प्रकार के तब को सात्विक कहते हैं। जो तब सतकार, मान और पूजा के लिए तथा अन्य किसी स्वार्थ के लिए भी स्वभाव से या पाखंड से किया जाता है। वो अनिश्चित एवं ख्षणिक भलवाला तब यहां राजस कहा गया है। जो तब मूर्था पूर्वत हट से मन, वानी और शरीर की पीड़ा के सहित अत्वा दूसरे का अनिश्च करने के लिए किया जाता है। वो तब तामस कहा गया है। दान देना ही करतव्य है। ऐसे भाव से जो दान देश तथा काल और पात्र के प्राफ्ट होने पर उपकार न करने वाले के प्रति दिया जाता है। वो दान साथविक कहा गया है। किन्त जो दान क्लेश पूर्वक तथा प्रत्युकार के प्रयोजन से अत्वा भल को द्रिष्टी में रख कर फिर दिया जाता है वो दान राजस कहा गया है जो दान बिना सत्कार के अत्वा तिरस्कार पूर्वक अयोग्य देश काल में और कुपात्र के प्रति दिया जाता है वो दान तामस कहा गया है ओम तत सत ऐसे ये तीन प्रकार का सच्चिदानंद घन ब्रह्म का नाम कहा है उसी से स्रिष्टी के आधिकाल में ब्रह्मन और वेद तथा यग्यादी रचे गए इसलिए वेद मंत्रों का उच्चारन करने वाले श्रेष्ट पुरुषों की शास्त्र विधी से नियक यग्य दान और तपरूप क्रियाएं सदा ओम इस परमात्मा के नाम को उच्चारन करके ही आरंभू होती है तत अर्थात तत नाम से कहे जाने वाले परमात्मा का ही ये सब है इस भाव से भल को नचाहकर नाना प्रकार की यग्य तपरूप क्रियाएं तथा दान रूप क्रियाएं कल्यान की इच्चा वाले पुरुषों द्वारा की जाती है सत इस प्रकार ये परमात्मा का नाम सत्य भाव में और श्रेष्ट भाव में प्रयोग किया जाता है तथा ही पार्थ उत्तम कर्म में भी सत शब्द का प्रयोग किया जाता है तथा यग्य, तप और दान में जो स्थिती है वो भी सत इस प्रकार कही जाती है और उस पर मात्मा के लिए किया हुआ कर्म निश्चय पूर्वक सत ऐसे कहा जाता है हे अर्जुन बिना श्रद्धा के किया हुआ हवन दिया हुआ दान एवं तपा हुआ तप और जो कुछ भी किया हुआ शुब कर्म है वो समस्त असत इस प्रकार कहा जाता है इसलिए वो न तो इस लोग में लाबदायक है और न मरले के बाद ही मैं मन हूँ आपके जीवन के सुख और सफलता का मुख्य आधार माना मैं थोड़ा नटखट और कॉंप्लिकेटेड हूँ परंतु मैं आपकी बुद्धी से कई गुना शक्ति शाली भी हूँ मुझे जाना भी जा सकता है तथा मुझ पर नियंत्रन भी पाया जा सकता है एक बार मुझे जाना फेर क्या सफलता ही सफलता मेरा जादू समझने के लिए पढ़िए मैं मन हूँ आज ही खरीदें ये किताब आत्मनीस्टो डॉट कॉम पर अपलब्ध है जैसे शरीर को स्वस्त रखने के लिए अच्छी खुराक और एक्साइस की आवशक्ता होती है वैसे ही मन को स्वस्त रखने के लिए भी अच्छी मानसी खुराकों की आवशक्ता होती है और बगवत किता इस मामले में बेजोड है इसलिए मैं सबसे कहूंगा रोज सुबह दस बीस मिनिट आख बंद करके शानती से किता सुने आपका दीन और आपका जीवन सब कुछ बदल जाएगा अध्धाय ठारा मुक्ष सन्यास योग अर्जिन बोली हे महबाहों हे अंतर्यामिन हे वासुदेव मैं सन्यास और त्याक के तत्तो को पिथक पिथक जैनना चाहता हूँ कितने ही पंडित जन तो काम में कर्मों के त्याग को सन्यास समझते हैं तथा दूसरे विचार पुशल पुरुष सब कर्मों के फल के त्याग को त्याग कहते हैं कई एक विद्वान ऐसा कहते हैं कि कर्म मात्र दोश युक्त हैं इसलिए त्यागने के योग हैं और दूसरे विद्वान ये कहते हैं कि यग्य दान और तपरूप कर्म त्यागने योग के नहीं हैं हे पुरुष्णेष्ट अर्जुम सन्यास और त्याग इन दोनों में से पहले त्याग के विशे में तु मेरा निश्चे सुने क्योंके त्याग सात्विक, राजस और तामस भेट से तीन प्रकार का कहा गया है यग्य दान और तपरूप कर्म त्याग करने के योग नहीं हैं बलके वो तो अवश्य करतव्य हैं क्योंके यग्य दान और तप ये तीनों ही कर्म वुद्धिमान पुरुषों को पवित्र करने वाले हैं इसलिए है पार्त इन यग्य दान और तपरूप कर्मों को तथा और भी संपूर करतव्य कर्मों को आसकती और फलों का त्याग करके अवश्य करना चाहिए ये मेरा निश्चे किया हुआ उत्तन मत है निशिद्ध और काम्य कर्मों का तो स्वरूप से त्याग करना उचिती है परन्तों नियत कर्म का स्वरूप से त्याग उचित नहीं है इसलिए मोह के कारण उसका त्याग कर देना तामस त्याग कहाँ जो कुछ कर्म है वो सब दुख रूप ही है ऐसा समझ कर यदि कोई शारीरिक क्लेश के भैसे करतव्व कर्मों का त्याग करते वो ऐसा राजस त्याग करके त्याग के फल को किसी प्रकार भी नहीं पाता हे अर्जुन जो शास्त्र वेहत कर्म करना करतव्य है इसी भाव से आसक्ती और फल का त्याग करके किया जाता है वही सात्विक त्याग माना गया है जो मनुष्य अकुशल कर्म से तो द्वेश नहीं करता और कुशल कर्म में आसक्त नहीं होता वो शुद्ध सत्र वगुण से युक्त पुरुष, संशयरहित, बुध्धिमान और सच्चा त्यागी है क्योंकि शरीर धारी किसी भी मनुष्य के द्वारा संपूर्ता से सब कर्मों का त्याग किया जाना शक्त नहीं है इसलिए जो कर्म फल का त्यागी है बही त्यागी है ये कहा जाता है कर्म फल का त्याग न करने वाले मनुश्यों के कर्मों का तो अच्छा बुरा और मिला हुआ ऐसे तीन प्रकार का फल मरने के पश्चार अवश्य होता है किन्तु कर्म फल का त्याग कर देने वाले मनुश्यों के कर्मों का फल किसी काल में भी नहीं होता हे महाबाहु संपूर्ण कर्मों की सिध्धि के ये पाँच हे तू कर्मों का अंत करने के लिए उपाय बताने वाले संखिशास्त्र में कहे गए हैं उनको तो मुझसे भली भाती जान इस विशय में अर्थात कर्मों की सिध्धि में अधिश्ठान और करता तथा भिन भिन प्रकार के करण एवं नाना प्रकार की अलग अलग चेश्टाइन और वैसे ही पाँचवा हे तू दैव है मनुष्य मन वानी और शरीर से शास्त्रा निकूल अत्वा विपरी जो कुछ भी कर्म करता है उसके ये पाँचो कारण है परन्तु ऐसा होने पर ही जो मनुष्य अशुद्ध बुद्धी होने के कारण उस विशय में यानि कर्मों के होने में केवल शुद्ध स्वरूप आत्मा को करता समझता है वो मलिन बुद्धी वाला अज्यानी यथार्थ नहीं समझता जिस पुरुष के अंता करण में मैं करता हूँ ऐसा भाव नहीं है तथा जिसकी बुद्धी सांसारिक पदार्थों में और कर्मों में लिपाय मान नहीं होती वो पुरुष इन सब लोकों को मार कर भी वास्तव में न तो मारता है और न पाप से बंगता है ज्याता, ज्यान और गेल ये तीन प्रकार की कर्म प्रेरणा है और करता, करण तथा क्रिया ये तीन प्रकार का कर्म संग्रह है गुणों की संख्या करने वाले शास्त्र में ज्यान और कान तथा करता गुणों के भेट से तीन तीन प्रकार के ही कहे गए हैं उनको भी तु मुझसे भली भादि सुँ जिस ज्यान से मनुष्य प्रिथक प्रिथक सब भूतों में एक अविनाशी परमात्म भाव को विभाग रहित समभाव से स्थित देखता है उस ज्यान को तु सात्विक जान किन्तु जो ज्यान अर्थात जिस ज्यान के द्वारा मनुष्य संपून भूतों में भिन भिन प्रकार के नाना भावों को अलग-अलग जानता है उस ज्यान को तु राजस जान परन्तु जो ज्यान एक कारे रूप शरीर में की संपून के सद्रिश आसक है तथा जो बिना युक्तिवाला तात्विक अर्थ से रहित और तुछ है वो तामस कहा गया है जो कर्म शास्त्र विधी से लियत किया हुआ और करतापन के अभिमान से रहित हो तथा फल न चाहने वाले पुरुष द्वारा बिना राग द्वेश के किया गया हो वो सात्विक कहा जाता है परंतु जो कर्म बहुत परिश्रम से युक्त होता है तथा भोगों को चाहने वाले पुरुष द्वारा या अहंकार युक्त पुरुष द्वारा किया जाता है वो कर्म राजस कहा गया है जो कर्म परिणाम, हान, हिंसा और सामर्थ को नविचार कर केवल अज्ञान से आरंभ किया जाता है वो तामस कहा जाता है जो कर्ता संग रहित, अहंकार के वचन न भूलने वाला धैव्य और उत्साह से युक्त तथा कारे के सिद्ध होने और न होने में हर्ष शोकादी विकारों से रहित है वो साथ विक कहा जाता है जो कर्ता आसक्ति से युक्त, कर्मों के फल को चाहने वाला और नोभी है तथा दूसरों को कष्ट देने के सुभाव वाला अशुद्धाचारी और हर्ष शोक से निप्त है वो राजस कहा गया है जो कर्ता अयुक्त, शिक्षा से रहित, घमंडी, धूर और दूसरों की जीविका का नाश करने वाला तथा शोक करने वाला आलसी और दीर्ग सूत्री है वो कामस कहा जाता है हे धनन्जय, अब तू बुद्धी का और धिती का भी, गुणों के अनुसार, तीन प्रकार का भे, मेरे द्वारा संपूनता से विभात पूर्वक कहा जाने वाला सुन्द। हे पार्थ, जो बुद्धी, प्रवृत्ति मार्ग और निवृत्ति मार्ग को, कर्तव्य और अकर्तव्य को, भय और अभय को, तथा बंधन और मोक्ष को यथार्थ जान दिये, वो बुद्धी साथ्य की है हे पार्थ, मनुष्य जिस बुद्धी के द्वारा धर्म और अधर्म को, तथा कर्तव्य और अकर्तव्य को भी यथार्थ नहीं जानता, वो बुद्ध्य राजसीव है हे अर्जुन, जो तमो गुल से घिरी हुई बुद्धी, अधर्म को भी ये धर्म है, ऐसा मान लेती है, तथा इसी प्रकार अन्य संपूर्ण पदार्थों को भी विपरीत मान लेती है, वो बुद्धी तामसी है हे पार, जिस अव्यभिचारिणी धारण शक्ति से मनुष्य ध्यान योग के द्वारा मन, प्रान और इंद्रियों की क्रियाओं को धारण करता है, वो ध्रिति साप्विकी है परन्तु हे प्रिथा पुत्र अर्जुन, भलकी इच्छा वाला मनुष्य, जिस धारण शक्ति के द्वारा अत्यंत आसक्ति से धर्म, अर्थ और कामों को धारण करता है, वो धारण शक्ति राजसी है ये पार, दुष्ट बुद्धि वाला मनुष्य, जिस धारण शक्ति के द्वारा निद्रा, भय, चिंता और दुख को, तथा उन्मत्तता को भी नहीं चोड़ता, अर्थात धारण की ये रहता है, वो धारण शक्ति तामसी है हे भरत श्रेष्ट, अब तीन प्रकार के सुखों को भी तू मुझसे सुन, जिस सुख में साधक मनुष्य, भजन, ध्यान और सेवाधी के अभ्रास से रवन करता है, और जिस से दुखों के अंत को प्राप्त हो जाता है, जो ऐसा सुख है, वो आरंब काल में यद्यपी वि अमृत के तुल्य, इसलिए वो परमात्म विशयक बुद्धि के प्रसाथ से उत्पन्न होने वाला सुख सात्विक कहा गया है, जो सुख विशय और इंद्रियों के संयोग से होता है, वो पहले भोग काल में अमृत के तुल्य प्रतीत होने पर भी परिनाम में विश्के जो सुख भोग काल में तथा परिनाम में भी आत्मा को मोहित करने वाला है, वो निद्रा, आलस्य और प्रमात्य से उत्पन्न सुख तामस कहा गया है, प्रित्वी में या आकाश में अत्वा पेवताओं में तथा इनके सिवा और कहीं ही ऐसा कोई भी सत्व नहीं है, जो प परंतक्त, ब्रह्मन, क्षत्री और वैश्यों के तथा शुद्रों के कर्ण स्वभार से उत्पन्न गुणों द्वारा विभक्त किये गए हैं, अन्तह करण का निग्रह करना, इंद्रियों का दमन करना, धर्म पालं के लिए कष्ट सहना, बाहर भीतर से शुद्ध रहना, द इंद्रियों और शरीर को सरल रखना, वेद, शास्त्र, इश्वर और परलोकादी में शद्धा रखना, वेद शास्त्रों का अध्ययन अध्यापन करना, और परमात्मा के तत्व का अनुभव करना, ये सत्के सभी ब्रहमन के स्वाभाविक कर्म हैं, शूर वीवता, पेज, धैल, चतुर्ता और युद्ध में नभावना, दान देना और स्वामी भाव, ये सब के सभी शत्रीय के स्वाभाविक कर्म हैं, खेती, गवपालन और क्रै विक्रै रूप सत्यव्यवा, ये वैश्य के स्वाभाविक कर्म हैं, तथा सब वरणों की सेवा करना, शूद्र का ही स्वाभाविक कर्म है अपने अपने स्वाभाविक कर्मों में तत्पर्ता से लगा हुआ मनुष्य भगवत प्राप्ति रूप परमसिद्धि को प्राप्त हो जाता है अपने स्वाभाविक कर्म में लगा हुआ मनुष्य जिस प्रकार से कर्म करके परमसिद्धी को प्राप्त होता है उस वुद्धी को दूसर जिस परमेश्वर से संपोवन प्राणियों की उत्पत्ति हुई है और जिस से ये समस्त जगत व्याप्त है उस परमेश्वर की अपने स्वाभाविक गर्मों द्वारा पूजा करके मनुष्य परम सिद्धि को प्राप्त हो जाता है अच्छी प्रकार आचरण किये हुए दूसरे के धर्म से गुण रहित भी अपना धर्म श्रेष्ठ है क्योंकि स्वभाव से नियत किये हुए स्वधर्म रूप कर्म को करता हुआ मनुष्य पाप को नहीं क्राफ्त करता अतय वहे कुंती उत्र दोश युक्त होने पर भी सहच कर्म को नहीं त्यागना चाहिए क्योंकि धुए से अगनी की भाती, सभीकारी किसी न किसी दोश से युक्त है सरवत्र आसक्ति रहित बुद्धि बाला, स्प्रिहा रहित और जीते हुए अंतह करण बाला पुरुष सांख्य योग के द्वारा उस परम नैशकर में सिध्धि को प्राप्त होता है जो के ज्ञान योग की परानिश्ठा है, उस नैशकर में सिध्धि को जिस प्रकार से प्राप्त होकर मनुश्य ब्रह्म को प्राप्त होता है उस प्रकार को हे कुंती पुत्र तू संख्शेप में ही मुझसे समझ विशुद्ध बुद्धी से युक तथा हलका, सात्विक्ट और मियमित भोजन करने वाला शब्दादी विशेयों का त्याग करके एकांत और शुद्ध देश का सेवन करने वाला सात्विक धारन शक्ति के द्वारा अंतह करण और इंद्रियों का सैयम करके मन वानी और शरीर को वश्मे कर लेने वाला राग द्वेश को सर्वता नश्ट करके भली भाती द्रण वैराग्य का आश्रे लेने वाला तथा अहंकार, बल, घमन, कांद, क्रोध और परिग्रह का त्याग करके निरंतर ध्यान योग के परायन रहने वाला ममतारहित और शामतियुक्त पुरुष सच्चिदानंद घन ब्रह्म में अभिन भाव से स्थित होने का पात्र होता है फिर वो सच्चिदानंद घन ब्रह्म में एकी भाव से स्थित प्रसंद मन वाला योगी है न तो किसी के लिए शोग करता है और न किसी की आकांशा ही करता है ऐसा समस्त प्राणियों में संभाव वाला योगी मेरी पराभक्ति को प्राप्त हो जाता है उस पराभक्ति के द्वारा वो मुझ परमात्मा को मैं जो हूँ और जितना हूँ ठीक वैसा का वैसा तत्व से जान लेता है तथा उस भक्ति से मुझ को तत्व से जान कर तत्काल ही मुझ में प्रविष्ट हो जाता है मेरे परायन हुआ कर्म योगी तो संपोन कर्मों को सदा करता हुआ भी मेरी कृपा से सनातन अविनाशी परंपद को प्राप्त हो जाता है सब कर्मों को मन से मुझ में अरपन करके तथा संबुधि रूप योग को अवलंबन करके मेरे परायन और मिरंतन मुझ में चित्त वाला हो उपर युक्त प्रकार से मुझ में चित्त वाला होकर तु मेरी क्रिपा से समस्त संकटों को अनायास ही पार कर जाएगा और यदि अहंकार के कारण मेरे वचनों को न सुनेगा तो नश्ट हो जाएगा अर्थात परमार्थ से प्रश्ट हो जाएगा जो तू अहंकार का आश्रे लेकर ये मान रहा है कि मैं युध नहीं करूँगा तो तेरा ये निश्टे मिथ्या है क्योंकि तेरा स्वभाव तुझे जबर्दस्ती युध में लड़ा देगा हे कुंती पुत्र जिस कर्म को तुम मोह के कारण करना नहीं चाहता उसको भी अपने पूर्वकृत स्वाभाविक कर्म से बधा हुआ परवश होकर करेगा हे अर्जुन शरीर रूप यंत्र में आरून हुए संपून प्राणियों को अंतर्यामी परमेश्वर अपनी माया से उनके करनों के अनुसार धमन कराता हुआ सब प्राणियों के रिदय में स्थित हैं हे भारत तू सब प्रकार से उस परमेश्वर की ही शरण में जा उस परमात्मा की क्रिपा से ही तू परम शांति को तथा सनातन परम धान को प्राप्त होगा इस प्रकार ये गोपनिय से भी अतिगोपनिय ज्यान मैंने तुझ से कह दिया अब तु इस रहस्य युक्त ज्यान को पूर्ण तया भनी भांती विचार कर जैसे चाहता है वैसे ही कर संपूर गोपनियों से अतिगोपनिय मेरे परम रहस्य युक्त बचन को तू फिर भी सुन तू मेरा अतिशय प्रिय है इससे ये परम हितकारक बचन मैं तुझ से कहूंगा हे अर्जुम, तु मुझमे मन वाला हो, मेरा भक्त बन, मेरा पूजन करने वाला हो, और मुझको प्रणाम कर, ऐसा करने से तु मुझे ही प्राप्त होगा, ये मैं तुझ से सत्य प्रतिज्या करता हूँ, क्योंके तु मेरा अत्यन्त प्रिय है संपून धर्मों को, अर्थात संपून कर्तव्य कर्मों को मुझमे त्याग कर, तु केवल एक मुझ सर्वशक्ति मान, सर्वाधार परमेश्वर की ही शरण में आजा, मैं तुझे संपून पापों से मुक्त कर दूँगा, तु शोक मत कर तुझे ये गीता रूप रहस्यमयुक देश किसी भी काल में, न तो तप रहित मनुष्य से कहना चाहिए, न भक्ति रहित से, और न बिना सुनने की इच्छा बाले से ही कहना चाहिए, तथा जो मुझमे दोश द्रिष्टी रखता है, उससे तो कभी भी नहीं कहना चाहिए जो पुरुष मुझमे परम प्रेम करके इस परम रहस्युक गीता शास्त्र को मेरे भक्तों में कहेगा, वो मुझको ही प्राप्त होगा, इसमें कोई संदेह नहीं है उससे बढ़कर मेरा प्रिय कारे करने वाला मनुश्यों में कोई भी नहीं है तथा प्रित्वी भर में उससे बढ़कर मेरा प्रिय दूसरा कोई भविश्य में होगा भी नहीं जो कुरुष इस धर्म में हम दोनों के समबाद रूप गीता शास्त्र को पढ़ेगा उसके द्वारा भी मैं ज्ञान यग्ज से पूजित होंगा ऐसा मेरा मत है जो मनुष्य, शद्धा युक और दोश द्रिष्टि से रहित होकर इस गीता शास्त्र का शवन भी करेगा वो भी पापों से मुक्त होकर उत्तम कर्म करने वालों के श्रेष्ट लोकों को प्राप्त होगा हे पार्थ, क्या इस गीता शास्त्र को तुने एकाग्र चित्त से श्रवन किया और हे धनन जय, क्या तेरा अज्ञान जनित मोह नश्ट हो गया अर्जिन बोलिए हे अच्युत, आपकी क्रिपा से मेरा मोह नश्ट हो गया और मैंने स्मृति प्राप्त कर ली है अब मैं संशय रहत होकर स्थित हूँ अतया, आपकी आज्या का पालन करूगा संजे बोली इस प्रकार मैंने श्रीवासूदेओ के और महात्मा अर्जुन के इस अध्भुत रहस्य युक्त, रोमान चिकारक संबाद को सुना श्रीव्यास जी की क्रिपा से दिव्य द्रिष्टी पाकर मैंने इस परम गोपनी ये योग को अर्जुन के प्रती कहते हुए स्वैन योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण से तत्यक्ष सुना है ए राजन भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन के इस रहस्य युक्त, कल्यान कारक और अध्भुत संबाद को पुना-पुना स्मरण करके मैं बार-बार हर्शित हो रहा हूँ हे राजन श्री हरी के उस अत्यन्त विलक्षण रूप को भी पुना-पुना स्मरण करके मेरे चित्त में महान आश्चर्य होता है और मैं बार-बार हर्शित हो रहा हूँ हे राजन जहां योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण है और जहां गांडी उधन श्धारी अर्जुन है वही पर श्री, विजय, विभूती और अचल नीती है ऐसा मेरा मत है आपने हजारों कहानिया सुनी और पढ़ी होंगी लेकिन बेस सलर्स मैं मन हूँ और मैं कृष्ण हूँ के लेखक दीप दिर्वेदी अपनी नई किताब 101 सदा बाहर कहानिया में सर्वकाल इन सर्वश्रिष कहानियों और चिटकुनों को और भी रोचकता प्रदान करते हुए उनके गहरे साइकलोजिकल और फिलोसोफिकल पहलों को सार के रूप में अपने ही अनोखी अंदाज में समझाते हैं इस किताब में वरनित कहानिया आपको महापुर्शों, दारसुनिकों एवं बैग्यानिकों की रोमांचिक दुनिया की सैर पर ले जाती हैं जिने पढ़कर आपको ना सिर्फ मज़ा आएगा बलकि इससे आपके जीवन में आवश्चक सकारात्मत परिवर्तन भी आएगा यह किताब अंग्रेजी, हिंदी, मराची तथा गुजराती में आत्मनिस्टोर.com और सभी प्रमुख बुक्स्टोर्स तथा ई-कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध है